नमस्ते सभी को, नमस्कार, गुड इवनिंग, शुभ संध्या, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं ram kumar mishra, rahi adhyayan dhaam में आप सभी का स्वागत करता हूं। कैसे हैं सभी लोग, एक बार जल्दी से मुझे मैसेज करके बताइए, क्या मेरी आवाज आ रही है आपके पास तक? प्रशांत मिश्रा, शांडिल्य, पूजा पाल, एक बार सभी लोग मैसेज करके बताइए क्या मेरी आवाज आ रही है? सब बढ़िया, सब खैरियत ना? चलिए जल्दी से सभी लोग लाइव आ जाइए और हम लोग अपनी क्लास में जुड़ चुके हैं, है ना? हम लोग अपनी क्लास में जुड़ चुके हैं, फटाफट आप लोग लाइव आ जाइए। और बताइए कैसे हैं आप सब, क्या हाल चाल है भाई, कैसी चल रही है आपकी तैयारी? और बहुत लास्ट मोमेंट चल रहा है, अंतिम तैयारी चल रही है और बहुत अच्छे तरीके से आपको पढ़ना पड़ेगा, है ना? बहुत अच्छे तरीके से आपको पढ़ना पड़ेगा। समय आपके पास बहुत कम है, समय आपके पास बहुत कम है, है ना? समय आपके पास मात्र एक दिन का बचा हुआ है, कल का, और हम लोग एक बेहतर तैयारी करने की कोशिश करेंगे। आज मैं बहुत महत्वपूर्ण मैराथन लेने वाला हूं। आप मुझे ये बताइए, क्या आवाज क्लियर ना? सब खैरियत? गार्गी, पूजा, बताओ, आकांक्षा, टमाटर, चलिए चलो ठीक है, सब क्लियर है। चलिए दोस्तों, एक रात और, अभी अभी अंतिम रात कल है, एक रात और बची हुई है, उसके बाद आपका एग्जाम है, है ना? उसके बाद तो आपका एग्जाम होना ही होना है। तो प्रशांत मिश्रा, आप मुझे ये बताइए, पहले काव्य करेंगे या गद्य करेंगे? आज की क्लास में हम लोग कंटेंट की क्लास करेंगे, जो अंतिम समय में कंटेंट याद है। पिछली बार लास्ट में मैंने रिवीजन कराया था और वो एग्जाम में आया था, किसको किसको याद है? पिछली बार मैं एग्जाम से एक दिन पहले अनअकैडमी पर लाइव था और उसमें से दो तीन प्रश्न डायरेक्ट आए थे। कोशिश ये है कि इसमें से कम से कम ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट डायरेक्ट आपके एग्जाम में आए। इसमें मैंने केवल हिंदी साहित्य इतिहास को रखा है, इकाई दो को, है ना? इकाई दो को मैंने रखा है, जो हिंदी साहित्य इतिहास है। इसमें काव्य और गद्य दोनों पार्ट हैं, काव्य और गद्य दोनों पार्ट। ट्रिक के साथ याद कराऊंगा। काव्य में आदिकाल से शुरू से, आदिकाल से लेकर नई कविता तक है, और गद्य में आप देखोगे तो नाटक से लेकर अन्य विधा तक, नाटक से लेकर अन्य विधा तक। ये कंटेंट की क्लास है और कब तक चलेगी मुझे भी नहीं पता, जब तक आप पढ़ना चाहोगे, और मोस्टली आधी रात तक हम लोग इस क्लास को पढ़ेंगे।
ठीक है, नमस्ते स्वाति, आंचल नमस्ते, सुजीत ओझा नमस्ते। तो काव्य से शुरू करेंगे या गद्य से, आप बताइए। काव्य से शुरू करें या गद्य से शुरू करें? माधुरी सिंह, और आज सीटेट के एग्जाम था, मेरे जिन विद्यार्थियों का सीटेट हो गया उनको बहुत सारी बधाई, जिनका नहीं हुआ उनकी अगली बार और अच्छे नंबर से पास हो जाएं, ऐसी शुभकामना है। और फिर से एक बार मेहनत करें। रितु नमस्ते, कैसी हो आप? आ, संजय, संजय ठीक हो भाई? और स्वाति कंचन, स्टार्ट किया जाए फिर, शुरू करें, शुरू कर दिया जाए। चलिए पहले काव्य से शुरू करते हैं ना, पहले काव्य से शुरू किया जाए, पहले काव्य से शुरू करते हैं आदिकाल से लेके, पहले काव्य से शुरू करते हैं, फटाफट आएंगे काव्य से लेके गद्य तक, है ना। काव्य से शुरू करते हैं और गद्य पर आएंगे। और देखो मोस्टली सब तो नहीं, लेकिन जितना आ सकता है वहां से मैं कोशिश करूंगा। सबसे पहले आप देखेंगे तो मैंने गोरख बानी में संकलित गोरखनाथ, क्योंकि चाहे tgt pgt हो, नेट जेआरएफ हो, यहां से प्रश्न आता ही आता है, है ना, यहां से प्रश्न आता ही आता है। तो एक बार सभी लोग क्लास को लाइक कर देना, एक बार सभी लोग क्लास को लाइक कर देना, और हम लोग शुरुआत करते हैं एकदम जबरदस्त कंटेंट की क्लास की, है ना। हाँ, तो ये क्लास हमारी कंटेंट की क्लास है और शुरुआत करते हैं आदिकाल से। तो आदिकाल में नाम आता है गोरखनाथ का। तो गोरखनाथ की रचनाएं अक्सर आपसे एग्जाम में पूछी जाती हैं, गोरखनाथ की रचनाएं अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है। मैं आपको ट्रिक के साथ याद कराऊंगा। गोरखनाथ देखो आप, मैंने आपको बताया था कि इनकी चौदह रचनाएं हैं। कितनी रचनाएं? चौदह। मैंने पहले आपको पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया? पढ़ाया ना। इसको याद करने का तरीका देखना, बात करने का समय बिल्कुल नहीं है एग्जाम के टाइम पे, पॉइंट टू पॉइंट। मैंने आपसे कहा था गोरखनाथ, गोरखनाथ की जो प्रमाणिक रचनाएं हैं, तो मतलब इनकी एक शिष्या दर्शन करने जाती हैं, इनकी एक शिष्या क्या करने जाती है? दर्शन करने जाती हैं। यानी सबसे पहले शब्द और पद से शुरुआत होती है, इनके शब्द और पद शुरुआत करते हैं। शब्द और पद सुनकर इनकी एक शिष्या दर्शन करने जाती हैं। तो दर्शन किसी महान पुरुष का डायरेक्ट नहीं हो सकता है, यामनी। तो क्या होता है, प्राण का संकलन कर देती हैं, मतलब दर्शन करने के लिए प्राण की बाजी लगा देती हैं, कहती हैं हम अपने प्राण संकलन कर देंगे जब तक हमको दर्शन नहीं होगा। इनकी श्रद्धा को देख के नरवे बोध होता है इनको, यानी नरवे बोध होता है इनको, ज्ञान का बोध होता है, आत्मबोध होता है, नरवे बोध और आत्मबोध। फिर जब नरवे और आत्मबोध हो जाते हैं तो इनको अभय मात्रा योग मिल जाता है। अभय मात्रा योग मतलब इनको ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है और ये अजर अमर हो जाती हैं। उसके बाद इन्होंने ये साधना कैसे की, पंद्रह तिथि तक, यानी पंद्रह तिथि तक लगातार सप्तवार सातों दिन, तब मच्छिंदर गोरखनाथ जन्म लेते हैं और इनका रोम रोम पुलकित हो जाता है और अपने ज्ञान तिलक से और ज्ञान चौतीसा से इनको पंच मात्रा में मिला देते हैं। पंच मात्रा मतलब छित जल पावक गगन समीरा, श्वास जरई छन माही शरीरा। क्लियर ना?
बढ़िया, अब आप देख लेना आएगा कि नहीं आएगा। मैं आज ही बता रहा हूं, यूपी tgt pgt वाले, नेट जेआरएफ वाले, लगभग यहां से प्रश्न आना तय होता है। चलिए ट्रिक के साथ याद कराऊंगा, अपने आप भी ऐसा रिवीजन नहीं कर सकते जैसा मैं आपको कराने जा रहा हूं। अब आप आइए, यहां से भी पूछा जाता है, एक क्रम पूछा जाता है रासो साहित्य का। रासो से प्रश्न आता है, प्रमाणिक कौन माना है, अप्रमाणिक कौन, अर्ध प्रमाणिक, प्लस रासो का काव्य पूछा जाता है। और बहुत अच्छे तरीके से मैं आपको बताऊंगा। देखिए अभी अभी पिछली बार भी आया था, अभी आप देखेंगे इसमें तो शुरुआत कहां से होती है, दलपत विजय, है ना, दलपत विजय। उसके पहले खुमाड़ रासो हैं, उसके पहले क्या है, खुमाड़ रासो हैं। शायद इसमें कट गया है ना, आ, कि इसमें चलिए हाँ इधर है, हाँ ठीक है ठीक है, इधर है इधर है। देखो जब किसी राजा को खुमार चढ़ता है, पहले खुमार है, तो वह बीसल देव रासो क्या करता है, वीरता के लिए निकल पड़ता है। बीसल देव रासो, बीसल देव के बाद परमाल रासो, फिर पृथ्वीराज रासो, जय मयंक जस चंद्रिका और हम्मीर रासो, विजयपाल रासो और रणमल छंद, है ना। खुमार रासो, बीसल देव रासो, परमाल रासो, पृथ्वीराज रासो, जय मयंक जस चंद्रिका, हम्मीर रासो, और उसके बाद आप देखोगे विजयपाल रासो और रणमल छंद चौदहवीं सदी का है, पंद्रहवीं का। हाँ या ना, पूछा जाता है कि नहीं पूछा जाता है? आप बताइए पवन, पूछा जाता है या नहीं पूछा जाता है? पूछा जाता है ना। यहां से भी प्रश्न लगभग आना तय होता है, यहां से भी लगभग प्रश्न आना तय होता है, ठीक है जी। हाँ, रासो साहित्य से, ठीक है। तो खुमार रासो, विजयपाल रासो, इसमें विजयपाल छूट गया है, खुमार के बाद विजयपाल होगा। फिर ये भी देख लीजिए, ये क्रम आता है आपसे, क्या पूछा जाएगा, क्रम पूछा जाएगा। मैं यहां पे लिख देता हूं, सबसे पहले किसी राजा को क्या चढ़ता है, खुमार चढ़ता है। मैं यहां पे लिख के याद करा देता हूं, किसी राजा को सबसे पहले खुमार चढ़ता है। जैसे आपने देखा होगा कि माहिष्मती, जब देवसेना मना कर देती है शादी से, तो माहिष्मती को खुमार चढ़ता है। जब खुमार चढ़ता है तो विजय पाने के लिए, क्या पाने के लिए, विजय पाने के लिए, यानी विजयपाल रासो। जब खुमार चढ़ता है किसी राजा या रानी को, तो विजय पाने के लिए वो क्या करते हैं बताओ, बीसल देव अपनी वीर सेना लेकर, बीसल देव क्या होगा, बीसल देव यानी वीर सेना। वीर सेना में सबसे बड़ा योद्धा कौन था, पृथ्वीराज। उस समय के पृथ्वीराज से बड़ा कोई नहीं था। तो यानी खुमार जब चढ़ा तो विजय पाने के लिए अपनी वीर सेना लेके, यानी पृथ्वीराज को लेके चल पड़े। जब चल पड़े तो आगे क्या मिलते हैं बताओ, आगे फिर जब विजय हो जाती है तो जयचंद प्रकाश, यानी क्या होता है, जयचंद प्रकाश, जयचंद प्रकाश, इनके जय जयकारा लगता है। और ये कौन लगाता कौन है बताओ, जय मयंक जस चंद्रिका, जय मयंक जस चंद्रिका, जय मयंक जस चंद्रिका, है ना। तो आप देखिए जयचंद प्रकाश, जय मयंक जस चंद्रिका, फिर परमाल रासो रणमल छंद, फिर क्या होगा? परमाल रासो होगा और फिर रणमल छंद होगा। क्या होगा? रणमल छंद होगा। और उसके बाद आप लास्ट में दो रचनाएं आती हैं, वो आती हैं कीर्तिलता और कीर्ति पताका। क्या आती हैं? कीर्तिलता और कीर्ति पताका, है ना। कीर्तिलता और कीर्ति पताका आती नहीं आती हैं? पूरा काव्य और पूरा गद्य आपको पढ़ा दूंगा, तो इसे ऐसे याद करना। सबसे पहले खुमाण, खुमाण के बाद विजय पाने के लिए अपनी वीर सेना यानी पृथ्वीराज को लेकर चल पड़ते हैं। जब पृथ्वीराज जीत के आते हैं तो उनके जयचंद प्रकाश, उनके जय जयकारा लगता है, जय मयंक जस चंद्रिका। उसके बाद फिर परमाल रास और रणमल छंद, कीर्तिलता और कीर्ति पताका। बोलो याद हुआ या नहीं याद हुआ? याद हुआ या नहीं याद हुआ? याद हुआ ना? क्लियर। अब ये भी देख लो एक बार किसका किसका है। तो खुमाण दलपति विजय और परमाल ये बीसलदेव नरपतिनाल, जगनिक का बीसलदेव रासो, चंदवरदाई पृथ्वीराज रासो, भट्ट केदार का जयचंद प्रकाश, मधुकर का जय मयंक जस चंद्रिका, सारंगधर का हमीर रासो, नल सिंह का विजयपाल रासो, श्री रणमल छंद श्रीधर का है, श्रीधर पाठक नहीं श्रीधर का है। अब आप आइए आप प्रमाणिक और अप्रमाणिक, एक एक क्लास आप कल एग्जाम परसों दे के आएंगे, आप कहेंगे गुरुजी आपने कमाल कर दिया, आप कहेंगे गुरुजी आपने कमाल कर दिया। पूरी जब तक क्लास खत्म नहीं हो जाएगी तब तक पढ़ाऊंगा, बस मेरे साथ बने रहना। पानी मंगा लेता हूं। अब मम्मी सचिन, ठीक है जी, चलिए अब देखो इसकी भी ट्रिक आपको बता देता हूं, इतनी जबरदस्त क्लास लूंगा, है ना, बस जब तक मैं ना जाऊं तब तक आप जाएंगे नहीं, बस ये वादा करिए आप, है ना, क्योंकि अगर आप साथ रहेंगे तो मैं आपको करा दूंगा पूरा, और अगर आप साथ नहीं रहेंगे तो पूरा कराने का कोई मतलब नहीं है, इतनी मेहनत मेरी बेकार चली जाएगी। चलिए उसके बाद आप देखेंगे कौन प्रमाणिक मानता है, कौन अप्रमाणिक मानता है, कौन अर्ध प्रमाणिक मानता है। अब मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी साथियों, क्या ट्रिक बताई थी? प्रमाणिक, अप्रमाणिक, अर्ध प्रमाणिक। मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी, कोरोना काल है, कोरोना काल में क्या होता है, जो मास्क लगाए रहते थे उन्हें छोड़ दिया जाता था, उन्हें प्रमाणिक मान लिया जाता था, मान लिया जाता था कि नहीं। मसमक यानी प्रमाणिक मगर पूछा जाएगा प्रमाणिक, यानी मास्क का भी प्रमाणिक आया था, अगर आपको याद होगा कौन सा मास्क प्रमाणिक है यानी जो रोक रहा है और कौन सा नहीं। तो प्रमाणिक में मसमक यानी मसमक, मसमक का मतलब होता है मिश्र बंधु श्याम सुंदर दास, मोहनलाल विश्वलाल पांड्या, कर्नल टाड। और कौन अर्ध प्रमाणिक, अगर अर्ध प्रमाणित की बात की जाए, अर्ध प्रमाणित, तो अर्ध प्रमाणिक मतलब आधा, आधा मतलब हाफ डिपार्टमेंट, हाफ डिपार्टमेंट का मतलब हजारी प्रसाद द्विवेदी और डॉक्टर सुनीत कुमार चटर्जी, डॉक्टर सुनीत कुमार चटर्जी। अब दोस्तों माना जाए अप्रमाणिक, तो अप्रमाणिक की बात की जाए, किसकी बात की जाए? अप्रमाणिक। तो अगर मैं बात करूं अप्रमाणित की, तो अप्रमाणिक में होगा क्या होगा पता है? अप्रमाणिक में, अप्रमाणिक में होगा director RCG, director RCG, director RCG का मतलब डॉक्टर राम कुमार वर्मा, रामचंद्र शुक्ल और कौन? गौरी शंकर हीराचंद ओझा।
है ना? बताओ, डॉक्टर डॉक्टर डायरेक्टर आरसीजी ना, हाँ वूलर है, डॉक्टर वूलर, ठीक हो, देखो ठीक है ना। अप्रमाणिक में कौन है? प्रमाणिक में कौन है? एक बार फिर से देखिए, प्रमाणिक में कौन है? देखो मसमक, मसमक का मतलब क्या होता है? मसमक का मतलब मिश्र बंधु, एस का मतलब श्याम सुंदर, एम का मतलब मोहनलाल विश्वलाल पांड्या, के का मतलब कर्नल टाट। अप्रमाणिक में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी और डॉक्टर सुनीत कुमार चटर्जी, यानी हाफ डिपार्टमेंट। और जो अप्रमाणिक है, अप्रमाणिक में डायरेक्टर आरसीजी, डायरेक्टर आरसीजी का मतलब क्या है पता है? बताओ। डॉक्टर वूलर, डॉक्टर का मतलब राम कुमार वर्मा, मैंने गलत बता दिया, डॉक्टर वूलर हो, हो जाएंगे आपके, और आरसी मतलब रामचंद्र शुक्ल हो जाएंगे, और जी मतलब गौरी शंकर हीराचंद ओझा। क्लियर? पक्का ना हो गया? दैट्स ठीक है ना। अच्छा, और आगे बढ़िए आप, और आप आगे बढ़ेंगे तो अब हम लोग आ जाएंगे भाषा वाले में। अब देखो विद्यापति की भी आती है, मैं सिर्फ बता रहा हूं, आप मेरी ताकत देख लेना मेरे प्रिय छात्रों, आप ये देख लेना कि मेरा गेस कितना होता है, मेरा इतने दिन का अनुभव आप देख लोगे एक क्लास से। आज की क्लास मात्र एक क्लास में यूनिट दो से मैंने इतने रामबाण चीजें सिलेक्ट की हैं कि आप सोच नहीं सकते। आप एग्जाम देके आओगे तो मुझे कहोगे गुरुजी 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 आपसे प्यार हो गया है, आपने इतना बेहतरीन कंटेंट लास्ट दे दिया था। एक दिन पूरा टाइम है, पूरे विद्यार्थी यूनिट दो इसी से पढ़ेंगे, बाकी पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरा रिवीजन कर भी नहीं सकते, यही पढ़िए आप। तो अब आप देखेंगे विद्यापति द्वारा, तो विद्यापति की रचनाएं भी पूछी जाती हैं। तो विद्यापति की रचनाएं मैंने ऐसे किया था, विद्यापति शैव थे, विद्यापति क्या थे? विद्यापति शैव थे। और अगर मैं बात करूं शैव की, तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था इनकी जो संस्कृत की रचना है अवहट्ट की और मैथिली की। तो मैथिली में पदावली पूछी जाती है, गोरक्ष विजय इनका नाटक है, कई बार हम समझ नहीं पाते हैं, तो पदावली गोरक्ष विजय आप इसे याद कर लीजिए, छोड़ दीजिए। कीर्तिलता कीर्ति पताका समस्या संस्कृत वाले की है, समस्या किसकी है? संस्कृत वाले की है। हमारे यहां कोई सुन ही नहीं रहा है माता जी। चलो, तो समस्या किसकी है? पानी मंगा लेता हूं क्योंकि गला सूख रहा है। हम्म ठीक है, चलो तो संस्कृत वाले माप आइए, संस्कृत वाले माप आइए, संस्कृत वाले माप आइए। यार पानी दो बोतल रख दो, मैं बार बार चिल्लाऊंगा नहीं, मेरा गला वैसे भी खराब हो जाएगा। एक बोतल ये और एक बोतल अलग से लाओ, नॉर्मली रख दो, तुरंत रख दो दो बोतल पानी, पता नहीं रात में कब तक होगी, तुम लोग सुनते तो हो नहीं। तो शैव सर्वस्व सार पे आप आइए।
शैव सर्वसार, मैंने बताया था शैव थे, तो इन्होंने भगवान शंकर को सब कुछ निछावर कर दिया है ना। है भोलेनाथ की शादी हम तो नाचेंगे, याद रखना शैव सर्वसार। तो जो शैव है, भगवान शंकर का जो मंदिर है वो है कहां पे? काशी विश्वनाथ में, और वहां गंगा नदी है। कौन सी नदी है? गंगा नदी है। घाट पे जाइए आप, कौन सा घाट है जहां पे आरती होती है एकदम बनारस की काशी घाट पे, है ना। तो शैव थे ये, और ये रोज भगवान शंकर की पूजा करते थे, गंगा में जाके नहान स्नान करते थे, गंगा वाक्यावली। और जब शैव थे, शंकर भगवान की पूजा करते थे, गंगा में स्नान करते थे, और दुर्गा भक्ति तरंगड़ी, दुर्गा जी की भी पूजा करते थे। यानी सबसे पहले क्या, शंकर भगवान की पूजा, गंगा में स्नान करके उसके बाद दुर्गा की भक्ति करते थे। भक्ति करने के बाद आदमी परिक्रमा लगाता है, भू परिक्रमा कई बार पूछी गई है। और परिक्रमा लगाते हुए जब आप देखोगे, जब परिक्रमा लगाते हुए आप देखोगे तो उस समय क्या होता है पता है? परिक्रमा लगाते हुए एक समय होता है जब आदमी दान करता है। क्या करता है? दान करता है। जानते हैं आप ये बात की नहीं? वो दान करता है। नमस्ते सामिया। तो दान वाक्यावली, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्या है? शैव सर्वसार, उसके बाद क्या है? शैव के बाद गंगा वाक्यावली, फिर क्या है? फिर क्या है बताइए? फिर क्या है? भू परिक्रमा, भू परिक्रमा के बाद दान वाक्यावली, उसके बाद पुरुष परीक्षा, विभागसार लिखनावली, गया पत्तलक, वर्णकृत्य, खत्म। अस्सी घाट पे ना, बताओ, पानी पी लेता हूं एकदम बढ़िया मजेदार, याद कर लेना सब जो मैं बता रहा हूं। हाँ देखो, पानी वानी लेके तैयार हूं मैं भी, तुम भी तैयार हो जाना। क्लास छोड़ के कोई जाएगा नहीं। बारह बज जाए, एक बज जाए, दो बज जाए, नहीं पता, क्लास जब तक नहीं खत्म होगी तब तक कोई विद्यार्थी जाएगा नहीं। अच्छा, प्यार मुझसे बहुत पहले ही हो चुका है, ठीक है। अब आप आइए और आगे, अब हम बात करते हैं यहां से। अब आप मुझे बताइए इनका क्रम आता है कि नहीं कबीरदास का, यानी निर्गुण संतों का क्रम आता है कि नहीं आता? आप कहेंगे जी गुरुजी जरूर आता है, तो मैं कहूंगा सबसे पहले रैदास हैं, रकन लाल दमसू। मैंने क्या याद कराया था? रकन लाल दमसू, रकन लाल दमसू। अभी हम गद्य पे चलेंगे। रकन लाल दमसू का मतलब सबसे पहले रैदास हैं, रैदास के बाद कौन है? कबीर हैं, कबीर के बाद कौन है? नानक हैं, नानक के बाद कौन है? लाल हैं, लाल के बाद कौन है? दादू हैं, दादू के बाद कौन है भैया? मलूक दास हैं, और मलूक दास के बाद कौन है? सुंदर दास हैं। बोलो भैया हिंदी जेआरएफ की जय, बोलिए हिंदी जेआरएफ की जय। हैं, हुआ कि नहीं हुआ? अरे हो गए कि नहीं? आंखें बंद करके क्रम लगा देना। रकन लाल दमसू यानी रैदास, कबीर, नानक, लालदास, दादू दयाल, मलूक दास, सुंदर दास, और क्रम यहीं पर दिया गया है। रैदास तेरह सौ अट्ठासी, कबीर तेरह सौ अट्ठानवे और लालदास पंद्रह सौ चालीस, दादू पंद्रह सौ चौवालीस, मलूक पंद्रह सौ चौहत्तर और पंद्रह सौ छियानवे सुंदरदास। आया मजा कि नहीं आया?
एकदम फोड़ देना आप लोग। तबीयत तबीयत खराब हो तभी भी पढ़ो, मेरी तबीयत खराब रहती मैं फिर भी पढ़ाता हूं। आइए और आगे बढ़िए आप, और आगे बढ़िए। प्रवृत्त स्थल, प्रसिद्ध स्थल, देखो सम्राट स्थल यानी जो समाधि स्थल है ये किसकी है? जम्मनाथ की। पूछा जाता है नहीं पूछा जाता है? पूछा जाता है ना जम्मनाथ की। और अलख दरीबा किसका है? दादू का है। अलख दरीबा दादू, दादू पंथ वाले, अलख निरंजन अलख दरीबा। बाबा लाल का सैल बाबा लाल, ये तो आपको पहचान आएगा। मगहर कबीर बचपन से पढ़ते आए हो ये भी। सांगनेर मृत्यु स्थल है सुंदरदास का, और भराने दादू दयाल का है, और द्वारका मीराबाई का है। चलिए आगे बढ़िए। अब मैंने इसकी भी ट्रिक बताई थी, बताई थी कि नहीं बताई थी? बताई थी या नहीं बताई थी? बताइए, बताई थी ना। इसकी ट्रिक मैंने क्या बताई थी? इसकी ट्रिक मैंने बताई थी हचम पम चित्र ज्ञान है ये, यानी सूफी की रचनाओं का भी क्रम आता है, घुमा के आता है। नेट जेआरएफ tgt pgt सभी एग्जाम में आता है। और गाना, जैसे गाना नहीं, तारा तुम तारा तुम तारा तुम, सूफी गाना सुनो, तू जो मुझ में समाया मैं भी तुझ में समाया, है ना। तो वैसे उसी पे मैंने बता दी, बना दिया हचम पम, हचम पम चित्र ज्ञान है, हचम पम चित्र ज्ञान है, क्या हो जाएगा? चित्र ज्ञान है, यानी हंसावली। हा से क्या हो जाएगा? हंसावली। क्रम देखिए, चा से क्या हो जाएगा? चंदायन। क्रम देखिए, मां से क्या हो जाएगा? मृगावती। हचम पम का मतलब क्या? पद्मावती। चित्र का मतलब क्या? चित्रावली। चित्र का मतलब क्या? चित्रावली। ज्ञान का मतलब क्या? ज्ञानदीप। हा का मतलब क्या? हंस जवाहिर। क्या हो जाएगा? हंस जवाहिर। ई का मतलब क्या? इंद्रावती। और आ का मतलब क्या? अनुराग बांसुरी। ये क्रम न जाने कितनी बार पूछा गया है, पूछा गया कि नहीं पूछा गया? एकदम फोड़ देंगे नेट जेआरएफ को, एकदम तोड़ दिया जाएगा, टंटना दिया जाएगा, है कि नहीं? ठीक है कि नहीं? ठीक है, हाँ या ना, है ना। अब यहां पे भी आप देख लो, तो हंसावली अगर आप देखोगे क्या हो जाएगा? तेरह सौ सत्तर, चंदायन तेरह सौ उनहत्तर, है ना। हचम मृगावती, फिर क्या है? मृगावती पंद्रह सौ एक, और फिर पद्मावत पंद्रह सौ चालीस, पंद्रह सौ बीस मिलता है। पम्मा का मतलब मधुमालती पंद्रह सौ पैंतालीस, हचम पम, पम के बाद भैया चित्र ज्ञान है ये, चित्र ज्ञान है का मतलब चित्रावली, चित्रावली सोलह सौ तेरह, ज्ञान का मतलब ज्ञानदीप सोलह सौ उन्नीस, और चित्र ज्ञान है ये मतलब हंस जवाहिर, हंस जवाहिर सत्रह सौ इकतीस, ई का मतलब इंद्रावती सत्रह सौ चौवालीस, अनुराग बांसुरी सत्रह सौ चौसठ। मजा आया कि नहीं आया? आगे बढ़ू मैं?
चलिए अब बढ़ते हैं पद्मावत में प्रतीक। <clears throat> देखो प्रतीक से भी प्रश्न आता है वो, हाँ मधुमालती अब कर दिया शोभा, और ये प्रतीक से भी प्रश्न आता है, प्रतीक से भी बढ़िया प्रश्न आता है। आप देखोगे तो पद्मावत में प्रतीक रत्नसेन किसका प्रतीक है? मन के प्रतीक है। रत्नसेन मन। सिंहल क्या है? हृदय, ही सिंहल बुद्धि पद्मिनी चिन्हा। और पद्मावती श्रद्धा या सात्विक बुद्धि परमात्मा है। सुआ क्या है? तोता क्या है? तो वो गुरु है, गुरु सुआ नहीं पन दिखावा। नागमती दुनिया धंधा, नागमती यह दुनिया धंधा यानी सांसारिक बुद्धि। राघव चेतन शैतान है, अलाउद्दीन माया है। क्लियर? बताओ मैटर बढ़िया है ना? मैटर बढ़िया कि नहीं बढ़िया बताओ? एक क्लास में आपको इतना बढ़िया रिवीजन करा दूंगा, इतना बढ़िया रिवीजन करा दूंगा कि आपको लगेगा यार कुछ मैटर मिला हमको, है कि नहीं? आपको लगेगा कि क्या गजब कुछ मैटर मिला है, एकदम लल्लन टॉप, एकदम कैसा लल्लन टॉप। सुने नहीं सुन रहे आप? हम्म, चलिए आरोही, उसके बाद आप और आगे बढ़िए। महत्वपूर्ण प्रेमाख्यानक काव्य और उसके नाट्य नायिका। तो देखो ना, इसके ये भी पूछे जाते हैं कौन किसके हैं। तो चंदायन के लोर लोरिक यानी चंदा, लोर और चंदा। सत्यवती कथा की राजकुमारी सत्यवती, राजकुमार ऋतुपर्ण, ये पूछा जाएगा सत्यवती का। मृगावती में राजकुमार और मृगावती है। पद्मावत में रतन सेन, पद्मावती पत्नी नागमती है ना, हीरा मंतोता है ना, अलाउद्दीन, ये सब हैं। उसके बाद मधुमालती में देखो चार नाम आएंगे। मधुमालती और मनोहर का जोड़ा बना दो, इनका इनका प्रेम, और प्रेमा और ताराचंद, दो कथा एक साथ चलती है। और माधवन अलकाम कंदत आप जानते हो, रूप मंजरी विवाहित रूप मंजरी कृष्ण और रत्नसेन में रंभा सोमा, ये आपसे पूछा जाता है। इससे और आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब तुलसीदास के बारे में किस विद्वान ने क्या कहा, तुलसीदास के बारे में किस विद्वान ने क्या कहा, या नेट जेआरएफ tgt pgt सब में मोस्टली पूछा जाएगा। एक बार लाइक कर देना क्लास को। चश्मा लगाने से मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है ना कि मुझे चश्मा लगाने से मेरी आंख दर्द कर रही है, क्योंकि मेरे में ना पावर है नहीं, और मैंने टेस्ट करके जीरो पावर का बनवाया था स्क्रीन के लिए, लेकिन मुझे लगता है ना कि ये चश्मा लगाने से मेरी आंख में जलन हो रही है, और क्लास में ज़्यादा ले रहा हूँ तो हो सकता है इसकी वजह से, तो चश्मा इसीलिए नहीं लगा रहा हूँ, है ना। लेकिन आपने बोल दिया तो एक बार लगा देता हूँ। क्या लोग कह रहे सर चश्मा नहीं लगाने तभी आपकी शादी नहीं हो रही, चश्मा लगाएंगे शादी हो जाएगी, क्योंकि सौंदर्य बढ़ जाता है, फिर कोई पसंद कर लेगा आपको, फिर शादी तय है। तो चलिए नाभादास ने कलिकाल का वाल्मीकि कहा तुलसी बाबा को, स्मिथ ने मुगल काल का सबसे महान व्यक्ति कहा है, है ना। और ग्रियर्सन ने बुद्धदेव के बाद सबसे बड़ा लोकनायक कहा है, है ना। और मधुसूदन ने आनंद कानने मधुसूदन का देख लो, तुलसी तरु कहा है, तुलसी तरु लास्ट में। और शुक्ल जी ने इनकी वाणी की पहुंच मनुष्य के सारे भावों व्यवहारों तक है, तो सबका याद हो जाएगा। कलिकाल का वाल्मीकि कहा, सबसे महान व्यक्ति कहा स्मिथ ने मुगल काल का, है ना। और ग्रियर्सन ने बुद्धदेव के बाद, और मधुसूदन आनंद का, मैंने तुलसी तरु मधुसूदन का याद कर लिया था। और रामचंद्र शुक्ल का इनकी वाणी की पहुंच सारे भावों व्यवहारों तक है, और एक और तो वह व्यक्तिगत साधना में तो याद ही हो जाएगा, याद हो जाएगा नहीं याद हो जाएगा। अगर मैं और आगे बढ़ूं और आगे बढ़ूंगा तो शुक्ल का फिर से पढ़िए, तो शुक्ल ने दूसरा कहा यह एक कवि हिंदी को प्रौढ़ साहित्य भाषा करने के लिए काफी है, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब ये कहते हैं जूली कुलकर्णी आई हैं, जूली कहाँ थी, तो कहते हैं कि आते कर दी लाइक। अगर आपसे पूछा जाए सर लेंस कार्ट का ब्लू लेंस कंप्यूटर ग्लास लीजिए, उसी का है, लेंस कार्ट का ही है ये, है ना, ये लेंस कार्ट का ही है। हाँ जॉन, ये लेंस कार्ट से ही लिया था मैंने, महंगा चश्मा है, छः हजार रुपया ले लिया था, और आंख में अलग दर्द हुआ, बहुत दर्द हुआ। मैं कहा मास्टर का पैसा, इतना पैसा मत लो, बोला इसको लगाने से आपकी शादी तय हो जाएगी, तभी मैं ले लिया, लेकिन फायदा नहीं कर रहा है। रामचंद्र शुक्ल का क्या कहा इन्होंने, एक कवि ही हिंदी को प्रौढ़ साहित्यिक भाषा सिद्ध करने के लिए काफी है, बहुत इंपॉर्टेंट। इसके बाद रामचंद्र शुक्ल का अगला कथन कि तुलसीदास जी उत्तरी भारत की समग्र जनता के हृदय में मन मंदिर में प्रतिष्ठा के साथ विराजमान हैं। तीन चीजें, एक तो तुलसी बाबा मन मंदिर मतलब उत्तर भारत के लोगों के हृदय में मन मंदिर रूप से विद्यमान उनके मन मंदिर में। दूसरा, एक कवि प्रौढ़ साहित्यिक भाषा सिद्ध करने के लिए काफी, ये भी शुक्ल जी ने कहा। तीसरा शुक्ल जी ने क्या कहा कि इनकी वाणी की पहुंच मनुष्य के सारे भाव व्यापारों तक है। बस इनकी वाणी की पहुंच मनुष्य के सारे भाव व्यापारों तक है। एक दूसरा नंबर, यह कवि एक अकेला कवि हिंदी की प्रौढ़ साहित्यिक भाषा को सिद्ध करने के लिए काफी है। तीसरा, तुलसीदास जी उत्तर भारत की समग्र जनता के हृदय में मन मंदिर के रूप में विद्यमान है। क्लियर कुमारी पूनम, खुश रहो, जीआरएफ हो जाए सबका। और आगे बढ़ता हूं, और आगे बढ़ता हूं, एकदम तहलका मचा देंगे कंटेंट का। अभी तो गद्य पे आओ, तुमको सब याद कराऊंगा, मौलिक नाटक, अनुदित नाटक, भीष्म साहनी के नाटक, है ना, जयशंकर प्रसाद के नाटक, सबके याद करा दूंगा। उपन्यास, नाटक, कहानी, रात तक क्लास चलती रहेगी, बस आप बने रहो बस। हजारी प्रसाद ने लोकनायक की बात, लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय की विराट चेष्टा, समन्वय वाली बात हजारी प्रसाद। रामविलास शर्मा ने जाति कवि कहा है और अमृतलाल नागर ने मानस हंस कहा है, और मानस हंस उन्नीस सौ बहत्तर में आपके उपन्यास की रचना हुई है। ठीक है, बढ़िया, मजा आ रहा है ना, अच्छा लग रहा है आरती। चलिए और आगे बढ़ता हूं मैं, और आगे बढ़ता हूं। अब आइए बाबा राम, बाबा तुलसीदास की रचनाओं पर। साथियों तुलसीदास की बारह रचनाएं प्रमाणिक है जो आपको याद रखनी चाहिए, वो भी क्रम से याद रखनी चाहिए। मैंने इसका क्रम ऐसे याद किया था कि रामाज्ञा प्रश्न, सबसे पहले इनको वैराग्य होता है। क्या होता है? वैराग्य। जब वैराग्य होता है भगवान राम से प्रश्न करते हैं, भगवान मैं क्या करूं, है कि नहीं। अब लो न शानी अब न नसी हूं, राम कृपा भव निशा सिरानी आगे फिर न डसई हूं। तो यानी वैराग्य होता है तो राम से प्रश्न करते हैं, है ना। फिर राम के पास जाते हैं, राम लला के पास चले जाते हैं यानी अयोध्या, वहां जाके जानकी मंगल लिखते हैं। जानकी मंगल लिखने के लिए उसका नाम क्या रखते हैं? रामचरितमानस। अब उन्होंने सोचा जानकी जी का लिख दिया, राम जी का लिख दिया, अगर पार्वती जी का नहीं लिखूंगा तो भगवान शंकर नाराज हो जाएंगे। इसको याद कैसे करोगे? सबसे पहले वैराग्य होता है, तो जब वैराग्य होता है तो राम से प्रश्न करते हैं, रामाज्ञा प्रश्न। जब राम से प्रश्न करते हैं तो रामलला नहछू रामलला के पास चले जाते हैं, और जब रामलला के पास चले जाते हैं वहां जानकी मंगल लिखते हैं। और जानकी मंगल लिखते हैं तो जानकी मंगल किसमें लिखते हैं? रामचरितमानस में। अब रामचरितमानस में जानकी मंगल लिख दिया, अगर पार्वती जी का ना गुणगान करें तो पार्वती जी नाराज हो जाएंगी, क्योंकि भगवान शंकर कह रहे हैं हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहीं सुनहि बहु विधि सब संता। है कि नहीं? याद हो गया कि नहीं? वैराग संदीपनी, रामाज्ञा प्रश्न, रामलला नहचु, जानकी मंगल, रामचरितमानस, पार्वती मंगल, एक दो तीन चार पांच छह, बचा आगे का छह, उसको कैसे याद करोगे मैं आपको बताता हूं। एक अब देखो, इनको एक बार क्या हुआ था, ये भगवान कृष्ण के मंदिर में जो पूजा पुजारी बनते हैं उनको हम लोग गोसाई कहते हैं। क्या कहते हैं? गोसाई कहते हैं। क्या कहते हैं? गोसाई कहते हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं जब गोसाई कहते हैं तो अब इन्होंने क्या किया, कृष्ण जी के ऊपर चले और राम जी वाला काम खत्म कर दिया। अब कृष्ण के गीत गाते हैं, कृष्ण के गीत, सखी वृंदावन जाऊंगी कभी ना लौट के आऊंगी, है सखी वृंदावन जाऊंगी कभी ना लौट के आऊंगी। कृष्ण गीतावली, क्या भैया कृष्ण गीतावली। तो जो कृष्ण जी का गीत लिखा जाता है वो गीत में लिखा जाता है, गीतावली, है ना। राधे राधे गाने को जी चाहता है, वृंदावन जाने को जी चाहता है, वृंदावन में राधा महारानी, राधे राधे गाने को जी चाहता है, है कि नहीं। तो कृष्ण गीतावली में गीतावली आ जाएगी, तो कृष्ण गीतावली, गीतावली, और उसके बाद फिर क्या लिखते हैं, विनय पत्रिका।
है ना, विनय। तो विनय पत्रिका किसमें लिखते हैं? दोहा में लिखते हैं, दोहावली याद रखना चारों, कृष्ण गीतावली, गीतावली। फिर विनय पत्रिका लिखते हैं किसमें? दोहावली में। उसके बाद क्या है? बरवे रामायण। और बरवे रामायण किसमें लिखते हैं? कवितावली में लिखते हैं। किसमें लिखते हैं? कवितावली में। तो आइए एक बार मेरे साथ बताइए सारी रचनाएं। मैंने कहा सबसे पहले वैराग्य होता है, वैराग्य होता है तो राम से प्रश्न करते हैं, रामाज्ञा प्रश्न, तो राम के शरण में चले जाते हैं, रामलला नहछो। राम के जब शरण में चले जाते हैं तो इनको क्या होता है भैया? जानकी मंगल लिखते हैं। जानकी मंगल किसमें लिखते हैं? रामचरित मानस में लिखते हैं। रामचरित मानस में और क्या लिखते हैं? पार्वती जी का मंगल लिखते हैं, क्योंकि शंकर भगवान नाराज न हो जाए। फिर क्या लिखते हैं? कृष्ण गीतावली लिखते हैं। और अगर कृष्ण गीतावली के बाद क्या लिखते हैं? गीतावली गीत में लिखते हैं। उसके बाद क्या लिखते हैं? विनय पत्रिका। तो विनय पत्रिका किसमें लिखते हैं? दोहावली में लिखते हैं। फिर क्या लिखते हैं? बरवै रामायण। और बरवै रामायण किसमें लिखते हैं बताइए? कवितावली में। बोलो हिंदी जेआरएफ की जय, बोलिए जय। <laughs> है बोलो यार, मजा नहीं आ रहा तुमको क्या है? जितना फास्ट करा रहा हूं मशीन से भी फास्ट करा रहा हूं। अब बात ये आती है कि कौन ब्रज में है और कौन अवधि में है। तो ब्रज में वली वली आप याद कर लेना। क्या याद कर लोगे? वली वली, यानी विनय, विनय पत्रिका। और जब विनय होता है तो आदमी क्या? वैराग्य, है ना। वैराग्य संदीपनी किसमें है बताओ? देखो वैराग्य संदीपनी जो है ब्रज में, यानी वैराग्य। जब किसी के अंदर वैराग्य आता है, जब भी किसी के अंदर वैराग्य आ जाएगा तो वह विनय हो जाएगा, उसके अंदर विनय आ जाती है, है ना। तो वैराग्य विनय के साथ कृष्ण गीतावली, कृष्ण गीतावली, है ना, कृष्ण गीतावली, गीतावली, कवितावली, दोहावली, क्या हो जाएगा? दोहावली। ये किसमें है? ये ब्रज में है। ये किसमें है? क्या याद करोगे तुम आज की क्लास को? याद करोगे आज की क्लास को? ये किसमें है? ब्रज में है। क्लियर? पानी पी लो, दो बोतल पानी मंगा कर रखो, तुम्हारा रिजल्ट जब आएगा तुरंत मैसेज करना आप। रिजल्ट आने के बाद तुरंत मैसेज करना आप, है कि नहीं? हाँ बहुत बढ़िया। यूपी टीजीटी नेट जेआरएफ सबके लिए वरदान है क्लास ये। आगे बढ़िए आप। <clears throat> अब देखो सोपान से भी प्रश्न आने का प्रचलन हो गया है। इसके सप्त सोपान में चार घाट हैं। चार घाट का मतलब एक एक पंक्ति और सुना देता हूं।
कि चित्रकूट के घाट पर भई संतन की भीड़, तुलसीदास चंदन घिसे तिलक देत रघुबीर। राम नगरिया राम की बस सरयू के तीर, अचल राज महाराज की चौकी हनुमत वीर। अपने अपने घरन की सब काहू को पीर, तुम ही पीर हर घरन की धन्य धन्य रघुबीर। कित मुरली कित चंद्रिका कित गोपियन के संग, अपने जन के कार्य में श्री कृष्ण भय बहुरंग। चित्रकूट के घाट पे भई संतन की भीड़, तुलसीदास चंदन घिसे तिलक देत रघुवीर। राम नगरिया राम की बस सरयू के तीर, अचल राज महाराज की चौकी हनुमत वीर। हैं, मजा है, आनंद है, आनंद लो आनंद। अच्छा देखो, काग भुसुंडी और गरुड़ संवाद, कौन कौन सा संवाद है? काग भुसुंडी और गरुड़ संवाद पूछा जाता है किसका संवाद नहीं, तो राम सीता का संवाद इसमें नहीं है। और दूसरा अगर आपसे पूछा जाए तो शिव और पार्वती संवाद है, है ना। और उसके बाद क्या है, तुलसी और संत संवाद है, और याज्ञवल्क्य और भरद्वाज संवाद है। चार संवाद है और एक बार आ चुका है, किसका नहीं है इसमें, तो आपको क्या बताना था, राम और सीता का नहीं था उसमें, है ना, यही तो था। हम्म, आगे बढ़ता हूं, अब ले चलता हूं मानस रूपक। तुलसी साहित्य का सबसे बड़ा रूपक है मानस रूपक, यानी जो रूपक का मतलब क्या होता है, रूपायित करना, किसी को रूपायित करना। तो रूपायित का मतलब जो मानस रूपक है ना, मानस रूपक है, आज इसको एक हजार तक ले जाना, शेयर कर दो एक बार। हाँ, तो कहते हैं मानस रूपक जो है वो तुलसी साहित्य का सबसे बड़ा रूपक है। अलंकार योजना के संबंध में तुलसी को प्राप्त उपाधियां, यह भी प्रश्न पूछा जाएगा। लाला भगवान दीन और बच्चन ने रूपकों का बादशाह कहा, कैसे करोगे? भगवान और बच्चन, बच्चन सिंह भी रूप रखते थे और भगवान के तो अनेक रूप हैं, तो रूपकों का बादशाह भगवान और बच्चन को याद कर लेना। बच्चन को कैसे? इस पार प्रिय तुम हो मधु है, उस पार न जाने क्या होगा, है वहां जाने से वो करते हैं, दे मुझको कंधा वो जिसके पगमग, मतलब रूपक देखो इन्हों, इनका भी कई रूप था, रूप था कि नहीं रूप था, एक अलग रूप था, हालावादी थे। तो लाला भगवान और बच्चन सिंह रूपकों का बादशाह, आचार्य शुक्ल ने अनुप्रास का बादशाह कहा है, और उदय भान ने उत्प्रेक्षा का। देखो उदय भान है, उत्प्रेक्षा है, है ना, और रामचंद्र शुक्ल ने अनुप्रास का कहा है। भैया आचार्य रामचंद्र शुक्ल अनुप्रास का, लाला और बच्चन रूपकों का बादशाह का है। ठीक है, और आगे बढ़ू मैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब आ जाइए तुलसी उन पे, अब बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है उनका क्या बोलते हैं, आम, ठीक है, हम्म तो केशवदास का देखो, केशवदास का ऐसे याद करना है, ये केशवदास का है। तो जो किसी को याद करो ना, उनका थोड़ा सा रिलेट कर लोगे तो बहुत मजा आएगा। तो ये रसिक थे, रसिक क्यों थे? र, इनकी खोपड़ी के बाल झड़ गए थे, तो इन्होंने कहा था केशव केसन अस्करिन जस रिप्यू ना कराएं, चंद्र बदन मृगलोचनी बाबा कहीं कही जाएं। तो यानी आप देखोगे रसिक आदमी थे, और इन्होंने रामचंद्रिका लिखी है ना, रामचंद्रिका लिख के अपने कवि होने का प्रमाण दिए, लेकिन फिर भी ये बावला ही हो गए, क्योंकि इनको कठिन काव्य का प्रेत कहा है, है ना। तो आप देखो रसिक प्रिया रामचंद्रिका और कवि प्रिया रतन बावनी, वीरदेव सिंह चरित्र, विज्ञान गीता, जहांगीर जसचंद्रिका, और ये सब पूछी जाएंगी, क्रम से भी पूछी जाती हैं। तो रसिक रामचंद्रिका, रसिक आदमी थे, लेकिन रामचंद्रिका भी लिखते हैं, कवि होने का प्रमाण देते हैं, लेकिन बावला हो जाते हैं, एक ही रात में लिख डालते हैं। फिर वीरदेव सिंह चरित्र और विज्ञान गीता लिखते हैं, और उसके बाद जहांगीर जसचंद्रिका। ये सारी रचना इंपॉर्टेंट, या तो अलग आएंगे या तो एक साथ आएंगे। और आप आगे बढ़िए, और जब आप आगे बढ़ेंगे तो आप कहां पहुंचेंगे जी? वल्लभाचार्य वाले पे बहुत आता ही आता है, चाहे वो नहीं वो मिक्स है, है ना। देखो चाहे गोविंद पांडे हो चाहे शुक्ल जी हो, वो तथ्य जो निकालोगे संकलन वो वही होता है, है ना। चाहे वो किसी में किताब में पढ़ोगे, जो हिंदी साहित्य है वो एक ही होता है, केवल भाषा अलग होती है, तथ्य कभी नहीं बदलते। आप जब किताब लिखोगे ना तो भी ये तथ्य चेंज नहीं कर पाओगे, तथ्य वही होगा। इसलिए तथ्य जो होता है वो सेम होता है, लैंग्वेज केवल बदलती है किताब की। उसके बाद आप और आगे बढ़िए तो वल्लभाचार्य के कुल चौरासी तथा विट्ठलनाथ के दो सौ बावन शिष्य थे कालक्रम अनुसार। मैंने आपको बताया है कस पी के, है ना, एक ट्रिक बताई थी कस पी के और गोछीचन। क्या बताई थी? कस पी के और गोछीचन। कस पी के ये वल्लभाचार्य के शिष्य हैं और गोछीचन ये विट्ठलनाथ। कस पी के का मतलब कुंभन दास, कस का मतलब कुंभन दास, कस पी के, कस पी के, है ना। कस पी के मतलब कुंभन दास, स का मतलब सूरदास, पी का मतलब परमानंद दास, के का मतलब कृष्णदास। ये चारों किसके हैं? वल्लभाचार्य के शिष्य हैं। गोछीचन का मतलब गोविंद स्वामी, छीत स्वामी, चतुर्भुजदास, नंददास, है ना। ये चार किसके हैं? विट्ठलनाथ के। ठीक है, कस पी के गोछीचन। ठीक है जी, ये याद कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत अच्छा है।
एक बार लैपटॉप का चार्जर लगा देता हूँ। मजा आ रहा है कि नहीं मजा आ रही है बताओ? आनंद आ रहा है ना पढ़ने में? अभी कल भी आपकी क्लास लूंगा, सुबह से ही आपकी क्लास लूंगा, है ना। हाँ, एकदम जान लगा देंगे, जाने नहीं देंगे। कहावत है जान लगा देंगे लेकिन जाने नहीं देंगे। मात्र एक क्लास से आपको बहुत सारे प्रश्न मिल जाएंगे और वो भी याद भी रहेंगे। आप क्या कहोगे कि सर क्या गजब। अभी तो काव्य पे हैं, अभी गद्य पे आएंगे हम लोग, अभी हम लोग गद्य पे आएंगे, है ना। तो अगर अगर सन याद रखना हो तो चौदह सौ अड़सठ, अड़सठ के बाद देखो चौदह सौ अठहत्तर, चौदह सौ तिरानवे, चौदह सौ छियानवे, पंद्रह सौ पाँच, पंद्रह सौ पंद्रह, पंद्रह सौ तीस, पंद्रह सौ तैंतीस। क्रम याद कर लोगे ना तो अपने आप याद होने लगता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। सूर सागर वाले में भी प्रश्न आपसे बनता है, हर एग्जाम में बनता है, है ना, वो हर एग्जाम में बनता है। कहते हैं सूर सागर के काव्य रूपक संबंधित विद्वानों के मत, यानी चंद्रबली पांडे ने लीला प्रबंध काव्य या भाव प्रबंध काव्य कहा सूर सागर के काव्य रूप के संबंध में। सूर सागर इनकी रचना, उसमें हजारी प्रसाद ने गीत काव्य या मनोरोगों पर आधारित, है ना। देखो मनोरोगों पर आधारित, मनोरोग का मतलब निगेटिव नहीं होता जी, है ना। मनोरोगों पर आधारित विशाल महाकाव्य का है, यहां से भी प्रश्न आ सकता है, विशाल महाकाव्य। तो ये आप देखना कि चंद्रबली ने लीला प्रबंध काव्य, चंद्रबली यानी चंद्रबली भगवान लीला करते ही करते हैं। हजारी ने गीत काव्यात्मक मनोरोगों पर आधारित कहा है। और उसके बाद ब्रजेश्वर ने कृष्ण चरित्र, देखो ब्रज में कौन रहते हैं, कृष्ण रहते हैं। और सर्वसम्मत से गेय मुक्तक काव्य कहा जाता है किसको, सूर सागर को। हाँ पांच कोई पेपर है, पेपर पांच कोई है, है ना। पेपर कब है, पेपर पांच कोई है। तो क्या बताओगे अगर आपसे पूछा जाए लीला प्रबंध काव्य, तो लीला चंद्रबली, और गीत काव्य का मनोरोगों पर आधारित हजारी प्रसाद द्विवेदी, कृष्ण चरित्र का महाकाव्य कृष्ण चरित्र ब्रज, ब्रजनंदन ब्रजेश्वर वर्मा, और अगर पूछा जाए गेय मुक्तक काव्य तो क्या बताओगे, सर्वसम्मत से। आप आगे आइए, देखो ये भी इंपॉर्टेंट है। भ्रमर गीत में कुल सात सौ पद है। प्रोफेसर मैनेजर पांडे ने भ्रमर के तीन रूप बताए हैं। एक कृष्ण का प्रतीक भ्रमर को, दूसरा उद्धव का प्रतीक, तीसरा स्वतंत्र रूप में। देखो भ्रमर का मतलब एक प्रसंग है, जब सीता जी बैठी थी वहां पे अशोक वाटिका के नीचे, तो रावण आया था। उस समय एक दोहा है कि तृण धरि ओट कहत वैदेही, सुनहु अवध पति परम स्नेही, सुन दसमुख खगोत प्रकाशा, कबहू की नलनी करे विकासा, असमन समुझ कहत जान की, खल सुध नहीं रघुवीर वान की, सठ सुने हरियाणे मोहि अदम ने।
तो वही तिनके का सहारा लेके, भ्रमर का सहारा लेके, जो भारतीय परंपरागत नारियां हैं पहले की, वो देखो किसी से आंख नहीं मिलाती, वो किसी तिनके का सहारा लेके, अगर किसी को बोलना भी होता था, जैसे मान लीजिए अभी भी आप गांव में देखते होंगे जो परंपरागत बहुएं हैं वो डायरेक्ट बाबूजी को न बुला के वही कहेंगे, दूसरे से कहेंगे कि बाबूजी को भेज दीजिए, है ना। तो वैसे वहां पे भी तब भ्रमर मतलब उद्धव से डायरेक्ट न करके, तो वही भ्रमर में इनका जो तात्पर्य था किस लिए, तो कृष्ण का प्रतीक उद्धव और स्वतंत्र रूप से। खैर यहां पर आप देखिए भ्रमर गीत को उपालंब, उपालंब का मतलब उलाहना वाला। आचार्य शुक्ल ने इसे ध्वनि काव्य, ये प्रश्न पूछा जा सकता है, ध्वनि काव्य किसने कहा? शुक्ल जी ने कहा। और सूर सारावली में 1107 छंद हैं, इसमें 700 इनकी संसार की होली का रूपक मानकर गाई गई है। इनकी रचना संसार को होली का रूपक मानकर गाई गई है। और अगर हम साहित्य लहरी की बात करें तो साहित्य लहरी आप अलंकार और नायिका भेद का उदाहरण है। तो अलंकार और नायिका भेद का उदाहरण साहित्य लहरी है। और शुक्ल जी ने लिखा है वात्सल और श्रृंगार के क्षेत्र का जितना अधिक उद्घाटन सूरदास ने बंद आंखों से किया उतना किसी कवि ने नहीं किया। अब मैं यही कराया था, फिर तुलसीदास एक रचना लिख दिया था और आप लोग कंफ्यूज हो गए थे, वो यहीं से था। और ये सही है कि वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्र में जितना अधिक उद्घाटन सूर ने किया, अब देखो वात्सल्य का उद्घाटन तुलसीदास ने भी किया है, लेकिन वो वात्सल्य नहीं है, उनका थोड़ा सा ज्यादा वो है, मतलब क्या बोलते हैं, पढ़ा लिखा वाला। वरदंत की पंगति कुंद कली अधराधर कपल्लव खोलन की चपला, अब वो देखो वो अलग है, लेकिन यहाँ घुटुरन कान किलकत कान घुटुरन आवत मणिमय मणिमय कनक नंद की आंगन बिंब पकड़िबो धावत, है ना। तो यहाँ का काग के भाग बड़े सजनी हरि हाथ सुलेगी ओ माखन रोटी, यहाँ का वात्सल्य उसकी तुलना कोई कर ही नहीं सकता। तुलसी बाबा ने भी लिखा है, लेकिन उनकी रचना सुदृढ़ है और इनकी रचना कैसी है, वात्सल्य वाली है। तो इस इधर आप देखोगे तो वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्र में जितना अधिक उद्घाटन सूर्य ने बंद आंखों से किया उतना किसी कवि ने नहीं किया। और इन क्षेत्रों का कोना कोना वे झांक आए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा ना, बढ़िया, मजा आ रहा है कि नहीं मजा आ रहा है, एक बार बताइए। एक घंटे होने वाले हैं, लेकिन देखो हमको पता नहीं चल रहा है, पता चल रहा है नहीं चल रहा है ना, पता चल रहा है नहीं ना, हम्म ठीक है, चलिए और आगे बढ़ता हूं। अच्छा, आचार्य शुक्ल ने लिखा है, ये भी शुक्ल का कथन है, सूर की बड़ी भारी विशेषता नवीन प्रसंगों की उद्भावना है और प्रसंगोद्भावना करने वाली ऐसी प्रतिभा हम तुलसी में नहीं पाते। देखो सीधा सीधा लिखा यही कथन, सीधा सीधा लिखा ही नहीं लिखा है, हम तुलसी में नहीं पाते। यही प्रश्न दोनों था और दोनों सत्य था। लोग एक सत्य लगाए थे, दूसरा असत्य लगाते थे। प्रतीक्षा याद है?
हाँ ठीक है, लाइक कर देना सभी लोग। अच्छा, शुक्ल जी ने लिखा है, आचार्यों की छाप लगी हुई आठ बीड़ाएं श्री कृष्ण प्रेम लीला कीर्तन करने में उठी, जिनमें सबसे ऊंची सुरीली मधुर झंकार करने अंधे कवि सूरदास की बीड़ा थी। अब कई लोग पूछते हैं कि सबसे बीड़ा किसका। अब यहाँ पे दो प्रश्न आते हैं, कुछ लोग कुंभन दास कहते हैं, कुछ लोग सूरदास कहते हैं। यहाँ पे सबसे ऊंची बीड़ा, सबसे ऊंची सुरीली और मधुर झंकार वाली सूरदास की बीड़ा थी। और अच्छा, द्विवेदी जी ने क्या लिखा कि सूरदास जब अपने विषय का वर्णन शुरू करते हैं तो अलंकार शास्त्र हाथ जोड़कर उनके पीछे दौड़ा करता है, उपालंब की बाढ़ आ जाती है उपमाओं की, और रूपकों की वर्षा होने लगती है, संगीत के प्रवाह में कवि स्वयं बह जाता है, है ना। तो ये किसका है जी, ये आप बताइए। हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। और सूरदास की मृत्यु पे किसने कहा था? विट्ठल नाथ ने कहा था। विट्ठल दास पुष्टि मार्ग का जहाज जात है, हाँ कछु लेना है तो ले। आइए अब देखो नंददास की, तो नंददास की क्या क्या पूछी जाती है। मंजरी मंजरी सब नंददास की याद कर लो। अगर आपसे पूछा जाएगा अनेकार्थ मंजरी नंददास, मान मंजरी नंददास, रस मंजरी नंददास, रूप मंजरी मन, नंददास, विरह मंजरी नंददास, श्याम सगाई रुक्मिणी मंगल और भंवर गीत, श्याम रुक्मिणी और भंवर गीत, क्योंकि नंददास की भी रचनाएं बहुत पूछी जाती हैं। प्रेमदास जी राधे राधे, कैसे हैं आप? आप आए, बाहर आई, अच्छा लगा। एक मैं जब मतलब घर लूंगा, नया भी बड़ा घर लेना है जिसमें हमारा ऑफिस वगैरह रहेगा, उसमें मैं आप सबकी फोटो लगाऊंगा। तो जब मैं पार्टी करता हूं आप सभी लोग जरूर आना, वो मेरी गैलरी बनेगी, है ना, वो मेरी गैलरी बनेगी। अभी जो मैं जिस मकान में चेंज करूंगा, क्योंकि शादी के बाद बड़ा मकान चाहिए होगा, ऑफिस वगैरह भी है, ये थोड़ा छोटा पड़ रहा है। तो जब मैं बड़ा मकान लूंगा तो एक मेरा जो होगा स्टूडियो वो बड़ा होगा, और एक उसमें क्या होगा, एक लाइब्रेरी होगी, मतलब जिसमें अभी तक जितने लोग हैं सबकी बड़ी बड़ी फोटो लगाऊंगा, तो सबकी यादें रहेंगी। बाद में आप लोग कभी आओगे, बड़े बड़े प्रोफेसर बनोगे तो आपको देख के अच्छा लगेगा, आपको देख के अच्छा लगेगा। मैं उसको दीवार में, मैं सब उसको बहुत सिस्टमेटिक करा रहा हूँ, तो मैं पार्टी करता हूँ, आना जरूर आप लोग सब आना, ठीक हो आप? अच्छा, उसके बाद आप और आगे बढ़िए, और आप आगे बढ़ेंगे तो चिंतामणि त्रिपाठी, ये भी क्रम पूछा जाता है, पूछा जाता है कि नहीं पूछा जाता, ये भी आपको याद करा देता हूं। एक तो यहां से रीतिबद्ध के पूछे जाते हैं, किसके पूछे जाते हैं? रीतिबद्ध, इसको याद कर लेना, रीतिबद्ध। तो रीतिबद्ध में लिखो आप केशव चिंतामणि मतिराम देव रसलीन, यानी केशव चिंता मत करो, मतिराम अपनी मतिराम में लगा दो, मतिराम देव रसलीन, वो देव हैं तुमको मग्न कर देंगे। केशव चिंतामणि मतिराम देव रसलीन, मुबारक बिलग्रामी, जान नियामत खां, तोष कवि यशवंत सिंह, भूषण कुलपत मिश्र और या, उसके बाद याकूब खां पद्माकर, सूरत मिश्र सोमनाथ और भिखारी दास दूल्हा ग्वाल कवि, ये आपके क्या हो जाएंगे? रीतिबद्ध। रीति सिद्ध में कौन कवि आएंगे बताओ? बिहारी सेनापति आएंगे नहीं आएंगे? बिहारी सेनापति, कृष्ण कवि, बेनी प्रवीण, ये सब किस में आएंगे? और रीति मुक्त में आएंगे आपके बोधा, आलम, ठाकुर, ये सब आ जाएंगे, है ना। तो यहाँ पे आप इनका क्रम भी देख लो, है ना। तो चिंतामणि 1609 के हैं, भूषण 1613, मतिराम 1617 और जसवंत सिंह 1626, है ना। और उसके बाद आप देखोगे तो ये गुलाम नबी आपके 1673 और रसलीन आपके 1699, पद्माकर सिंह 1753। ये क्रम आप एक बार देख लेना, ये प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। अमन नमस्ते, आकांक्षा मौर्य नमस्ते, ठीक है जी। अगर मैं और आगे बढ़ूं तो देव की प्रमुख रचनाएं, अब देखो देव भी ऐसे कवि हैं, इनकी भी रचनाएं पूछी जाती हैं। नमस्ते प्रतीक्षा, जल्दी से यार वो पीएचडी करो, जल्दी से पीएचडी करो, पैसा वैसा पाओगी तभी तो मुझे मिठाई खिलाओगी, अभी तुम्हारी मिठाई मिली नहीं है। तो देखो इनका विलास वाला है, ये इनके बारे में एक प्रश्न पूछा जाता है, कौन सा ऐसा कवि था रीत काल का जो अपने जीविकोपार्जन हेतु तो बहुत सारे राजाओं के यहाँ रहा। सबसे ज्यादा राजा के यहाँ जो राजाश्रित थे वो कौन थे? वो देव ही थे। तो अगर देव की बात मैं करूं तो देव को ऐसे याद कर लो, देव भाव विलास। देव का क्या है? भाव विलास, है ना। देव भाव में डूबे रहते थे आठों याम, है ना, भवानी विलास। यानी देखो भाव विलास, भवानी विलास, कुशल विलास, है ना, जात विलास, रस विलास, ठीक है ना। अब हो गया। अब दूसरा आप आइए उस पर, किस पर आएंगे, है ना, देव चरित्र, देव वाले पाइए, देव चरित्र, देव चरित्र के बाद देव माया प्रपंच, देव शतक, विलास के बाद देव पाइए आप, ठीक है, देव पाइए। फिर आ, आगे रचना याद हो जाएंगी। प्रेम चंद्रिका, देखो प्रेम चंद्रिका रामचंद्रिका में अंतर है, है ना। जो रामचंद्रिका है ये केशवदास की, कई बार हम गलती में इसे प्रेम चंद्रिका पढ़े थे, नहीं, प्रेम चंद्रिका उनकी है और रामचंद्रिका केशवदास की है। आगे बढ़ता हूं, अरे तुम पहले सिलेक्शन तो लो, शादी होती रहेगी मेरी, है ना। और आगे बढ़ता हूं मैं, हम्म, बहुत बेहतरीन क्लास है। और आगे बढ़ता हूं, हिंदी में रीत का अर्थ ये भी पूछा जाता है और मैंने आपको याद कराया, tgt pgt नेट जेआरएफ सब में पूछा जाएगा और मैंने आपको याद कराया है। कैसे याद कराया है? केशव, केशव अपने को बड़ा बुद्धिमान समझते थे और इतना बुद्धिमान समझते थे इसीलिए इनको कठिन काव्य का प्रेत कहा गया है। तो केशव ने रीत की परिभाषा बताई कि समुझे वाला बालकन वर्णन पंथगात, जो बहुत ज्यादा बुद्धिमान होते हैं अगले को बालक समझते हैं, कोई कुछ पूछता है तो हंस देते हैं, कहते हैं अच्छा है तुम्हारे लेवल का नहीं है। तो मैंने केशवदास से ऐसे याद कर लिया था, रीत की परिभाषा बताया कि समुझे वाला बालकन वर्णन पंथगात, केशव हो गए। चिंता, चिंतन, जो, जो चिंता होते हैं यानी चिंता जो है वो चिंतन बहुत करते हैं, यानी सोचते विचारते बहुत हैं, और चिंता अपनी बुद्धि के अनुसार करेगा आदमी। तो चिंतामण का क्या है कि रीत सुभाषा कवित की वर्णत बुद्धि अनुसार। मैंने इसको ऐसे रिलेट कर लिया था कि जो चिंतामणि है वो चिंता अपनी बुद्धि के अनुसार करते हैं, जिसकी जैसी बुद्धि होगी उतना वो सोचेगा।
तीसरा मतिराम, मतिराम अपनी राम कहाँ लगा देते हैं, अपनी बुद्धि को कहाँ लगा देते हैं, सो विश्रम नौड़े वर्णत कब रस रीति, और ये अपनी कवित्व को रस रीति में लगा देते हैं मति अपनी राम में। भूषण, भूषण तो आप तो जानते हो कैसे सुकवि हैं ये, सुकबिन को कच कृपा। देव, देव का मतलब कई देव होते हैं, कोई राम को मानते है, कोई कृष्ण को मानता है, कोई हनुमान जी को मानता है, है ना, कोई शिव जी को मानता है। तो देव की पंक्तियां ऐसे याद कर लो, अपनी अपनी रीति के काव्य और कवि रीति, यानी अपनी अपनी रीत के काव्य और कवि रीति, सबके अपने अपने देवता होते हैं। और उसके बाद आप देखो सोमनाथ, सोमनाथ से सोमरस याद कर लो। सोमरस आप जानते हो, सोमरस आप समझते हैं नहीं समझते हैं, है ना, कि कभी नहीं लग सकता यारों मैं खाने में ताला, एक दो चार नहीं है सारा शहर है पीने वाला, एक दो चार नहीं है सारा शहर है पीने वाला। यानी सोमनाथ का मतलब अगर कभी पियक्कड़ तुमको मिल जाएंगे, तुम कहोगे नहीं, अगर कहेंगे सुनो मैं निकालता हूं, कहेंगे अरे नहीं मैं नहीं पीता, अरे पी के देख बावले, सब दुख भूल जाएगा। जिनको पहली बार गम होता है, जिनका दिल टूटता है, जो शराबी होते हैं, पियक्कड़ होते हैं, उनको मधु का पान करा देते हैं। उसके बाद वो क्या कहता है कि मुझे पीने का शौक नहीं, पीता हूं गम भुलाने को, तेरी यादें मिटाने को, पीता हूं गम भुलाने को। ऐसे याद करो यार, यही याद होगा। तो सोमनाथ का क्या है कि छंद रीति समझे नहीं बिन पिंगल के ज्ञान, यानी बिना पिए छंद की रीति तुमको समझ नहीं आएगी, सोमनाथ की है। और आगे बढ़िए, देखो मैं याद करा दूंगा तो कभी भूलोगे नहीं तुम। एक दो चार नहीं है सारा शहर है पी, पीना मतलब पढ़ना। भिखारी, अच्छा देखो नाम इनका भिखारी दास है, लेकिन काम इनका काव्य की रीत सुखी सुखबीन सु देखी सुनी बहुलोक की बात है। जो भिखारी होते हैं उनको सबके यहाँ का पता होता है, क्योंकि हर जगह वो भिक्षा मांग के आए रहते हैं। तो मैंने भिखारी कैसे याद कर लिया था कि काव्य की रीत सुखी सुखबीन देखी सुनी बहुलोक की बातें, जहां बहुलोक की बातें आएंगी भिखारी। अच्छा, अरु कछ मुक्तक रीत लखी कहत एक उल्लास, और बंदों सुखबिन के चरण और सुखबिन के ग्रंथ, जाते कछलो कविताई को पंथ। दूल्हा, अरे भाई साहब दूल्हा वाला तो कभी भूल ही नहीं सकते हो, क्योंकि जब दूल्हा बनता है तो दूल्हे के पीछे दुल्हन रहती है, और ऐसे चुन्नी में पीछे उसकी चुन्नी बंधी रहती है, और दूल्हा बहुत धीरे धीरे चलता है, ऐसे एकदम धीरे धीरे। यानी मैंने भी ऐसे याद कर लिया, थोड़े थोड़े क्रम ते कही, यानी देखो थोड़े क्रम क्रम ते कही अलंकार की रीत, तो धीरे धीरे थोड़े थोड़े मतलब कम कम, तो मैंने ऐसे याद कर लिया। पद्माकर का क्या है, ताही को रति कहते हैं रस ग्रंथन की रीति। क्लियर।
हाँ या ना? पानी पी लेता हूं। लड़कियां धीरे धीरे चलती हैं, और जब शादी हो जाती तब बावन गज का दामन पहन मटक चलूंगी, फिल्म तू कैसे देखेगी, तेरा जेठा जो पावेगा, हैं जेठा से घूंघट न्यू कर लूंगी, फिल्म चंद्रावल देखूंगी, हैं। देखो पढ़ाई में मनोरंजन बहुत जरूरी है। पढ़ाई और मनोरंजन का कॉम्बिनेशन होता है, पढ़ाई और मनोरंजन का कॉम्बिनेशन होता है, वरना तुम्हारा दिमाग ना बोल जाएगा, एक, एक लेवल पे जाते जाते बोल जाएगा। अच्छा बेनी प्रवीण का आप देखिए, बेनी प्रवीण है तो या रस और नौ तरंग में नौरस, यानी नौ तरंग नौरस बेनी प्रवीण। प्रताप शाही कवि रीत कहते हैं व्यंग अर्थ चितलाय प्रताप व्यंग। अच्छा डॉक्टर बच्चन सिंह ने लिखा है, ये आपको ध्यान देना चाहिए। डॉक्टर बच्चन सिंह ने लिखा है रीतकालीन कवि कविता के सौदागर थे। ये पूछा जाता है ना, कविता के सौदागर, कविता के सौदागर, है ना। नमस्ते सुमली। कविता के सौदागर बच्चन सिंह ने कहा, देव सुकवि को कविता का सौदागर कहा है। देव ने किसको कहा है? सुकवि को। तो बच्चन सिंह ने क्या कहा है? रीतकालीन कवियों को कविता का सौदागर, यानी कविता बेचने वाला, कविता का सौदा करने वाला। क्योंकि कविता कहाँ लिखी जाती? दरबार में लिखी जाती थी, दरबार वाले। हाँ। <clears throat> आ, उसके बाद अगर मैं बात करूं, रीत काव्य को यौवन की रमणीयता का काव्य भी कहा जाता है। किसकी? यौवन की रमणीयता का काव्य भी कहा जाता है। यौवन की रमणीयता का काव्य भी कहा जाता है, है ना। तो नलिन विलोचन शर्मा ने रीतकालीन काव्य की आलोचना पद्धति को भी भारतीय मनीषा का रासकालीन वर्गीकरण कहा, ये भी पूछा जाएगा। नहीं, ये सब पुराना गाना है। नमस्ते मनी, नमस्ते। देखो नलिन विलोचन शर्मा ने रीतकालीन काव्य की आलोचना पद्धति को भारतीय मनीषा का रासकालीन, नलिन विलोचन ने कहा कि जो रीतकाल है वो भारतीय काव्य की आलोचना पद्धति का रासकाल है, मतलब पतन का काल है, बहुत निम्न कोटि का काल था। और बाकी यौवन की रमणीयता का काव्य रीत काव्य को कहा गया है, और कविता का सौदागर बच्चन सिंह ने लिखा ही है। और आप आगे बढ़िए, शुक्ल जी ने बिहारी के संदर्भ में क्या कहा, ये आपको देखना चाहिए। मैंने कितना समेट दिया पॉइंट को, देखो आप, है ना। मैंने वो चले गए एग्जाम देने, मैंने टॉपिक को कितना समेट दिया जिससे आपको दिक्कत ना हो। और अगर मैं बात करूं रामचंद्र शुक्ल ने बिहारी के संदर्भ में क्या क्या बातें कही हैं, है ना, और ये लगभग वही चीजें समाहित की गई हैं जो आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वही चीजें समाहित की गई हैं जिससे आपको दिक्कत ना हो।
लाइक कर देना एक बार क्लास को सभी लोग, एक बार क्लास को सभी लोग लाइक कर देंगे। हम्म, क्या टूटा पड़ा है? अब देखो, अब अगर बात करें, अभी अभी गद्य पे चलता हूं, इसके बाद इसके बाद काव्य के बाद गद्य पे। तो श्रृंगार रस के ग्रंथों में जितनी ख्याति और जितना मान बिहारी ससई हुआ उतना किसी का नहीं हुआ। एक एक दोहा एक एक रत्न माना जाता है, शुक्ल जी ने कहा ये। यदि प्रबंध का विस्तृत वनस्थली ये भी कहा है, जिस कवि में कल्पना की समाहार शक्ति ये भी कहा है, और बिहारी की रस व्यंजना का पूर्ण वैभव उनके अनुभव में दिखाई पड़ता है। ये चारों कथन शुक्ल जी का है और इसकी पीडीएफ ग्रुप में भेज देता हूं। अभी क्लास खत्म होते rahi adhyayan dhaam टेलीग्राम चैनल के ग्रुप में भेज दूंगा जैसे क्लास खत्म होगी, क्योंकि ये रिवीजन जरूर कर लेना आप लोग। अच्छा, पांचवी बात इन्होंने क्या कही है कि बिहारी की कृत का मूल्य जो बहुत अधिक आंका गया उसे अधिकतर रचना की बारीकी या काव्यांगों के सूक्ष्म विन्यास की निपुणता की ओर ही मुख्यतः दृष्टि रखने वाले पारखियों के पक्ष में समझना चाहिए। उनके पक्षों को समझना चाहिए जो किसी हाथी दांत के टुकड़े पर महीन बेलबूट का देख घंटों वाह वाह किया करते हैं, पर जो व्यक्ति अंतस्थल पर मार्मिक प्रभाव चाहते हैं, किसी भाव की स्वच्छ निर्मल धारा कुछ देर अपना मन मग्न रखना चाहते हैं, उनका संतोष बिहारी से नहीं हो सकता। मतलब इन्होंने एक तुलना की, उन्होंने ये बताया कि जैसे हाथी बैठने वाला है उस पर मखमल का वो देख के कहना है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, लेकिन जब बैठोगे तब पता चलेगा। पतला वाले पे कभी आप घोड़े पर बैठे हो क्या? आ, आ, मैं मैं गया था वहां पे, कहाँ गया था जी? वैष्णो देवी गया था, तो घोड़े पे मैंने बैठ लिया। अब जब मैं घोड़े पे बैठ लिया तो मैं कहीं बैठने लायक नहीं रहा, क्योंकि घोड़ा ऐसे नीचे उतरता है। अब घोड़े पे क्या होता है कि जो घोड़े पे रखा जाता है उसे क्या हाथी पर रखा जाता है, हौदा कहते हैं। अब दिखने में चमकीला था, अब मैं इतनी भैया मोटी गद्दी बैठता हूं, अब वो मुझे काठ जैसा लग रहा था। फिर मैं जब आया ना तो मैं कहीं बैठ नहीं पा रहा था दो दिन। समझ गए आप क्या कहना चाह रहे हैं? तो दो दिन में कहीं, इसलिए मैं लकड़ी वगैरह पर नहीं बैठता। जैसे होता नहीं विद्यालय वगैरह में लकड़ी होती है, लकड़ी की बेंच होती है, अब उस पर हैबिट नहीं बैठने की। अब देखो ये जो कुर्सी है, चेयर है, इसमें दो लेयर लगा हुआ है, ये स्पेशल बॉर्डर बनवाई गई है, आप देख रहे हो इसमें, इसमें क्या है, इसके ऊपर भी एक लेयर लगा हुआ है, आप देख रहे हो नहीं देख रहे हो? और ये बहुत कंफर्टेबल है और ये एकदम पूरा मतलब बैठोगे ना एकदम नीचे तक मूव कर जाएगी, बहुत ही सॉफ्ट है। हाँ, तो इसीलिए उन्होंने कहा इसको याद रखना, भूलना मत आप। समझ गए कि नहीं समझ गए? हाँ, तो भाव का बहुत उत्कृष्ट और उदात्त स्वरूप बिहारी में नहीं मिलता। आप सोचोगे कैसे शुक्ल जी ने कह दिया, बिल्कुल कह दिया कि बहुत उत्कृष्ट और उदात्त रूप नहीं मिलता, कविता उनकी श्रृंगारी है, प्रेम की उच्च भूमि पर नहीं पहुंच पाती। ठीक है, समझे कि नहीं समझे? आरती हाँ समझ गए नहीं समझ गए, कहीं बैठने लायक नहीं रहा मैं, <laughs> एक दिन तक तो बैठे ही नहीं कहीं। अब आप आइए, हम लोग चलते हैं उस पर, किस पर चलते हैं, आगे चलते हैं आधुनिक काल पर। कहाँ चलते हैं, आधुनिक काल पर चलते हैं। कहाँ चलते हैं, आधुनिक काल पर। हाँ मनु कैसे हो भाई? तो आधुनिक काल पे देखोगे तो हरिऔध ने तीन प्रबंध काव्य लिखे हैं, एक प्रिय प्रवास, एक परिजात, एक वैदेही वनवास। तो आप देखो एक बात बताओ, प्रिय है कि नहीं? हाँ, इसको ऐसे कर लो आप, पंद्रह साल में इनको परिजात मिला है ना, नहीं ऐसे करो कि सत्रह साल में इनको प्रिय मिल गई, परिजात पंद्रह साल और वैदेही वनवास अट्ठारह। ऐसे करना, जब वैदेही का वनवास हुआ था तो अट्ठारह साल की थी, अठारह साल की थी ना जब उनकी शादी हुई थी, और प्रिय प्रवास सत्रह, यानी प्रिय प्रिय से मिलन सत्रह साल में हुआ था, परिजात पंद्रह साल और वैदेही वनवास अट्ठारह, है ना, प्रिय परिजात वैदेही वनवास, है ना। या ऐसे देख लो, परिजात पंद्रह साल में परिजात कर दिए, छोड़ दिए, सत्रह साल में प्रिय मिल जाती है, अट्ठारह साल में वनवास हो जाता है। यानी परिजात पंद्रह साल में परिजात यानी त्याग कर दिए, सत्रह साल में इनको प्रिय मिल जाती है और अट्ठारह साल में वैदेही वनवास हो जाता है। क्योंकि सर्ग याद रखना, सर्ग पूछा जाता है, सर्ग पूछा जाता है आपसे, है ना, उन्नीस सौ चौदह, सैंतीस और इकतालीस। और प्रिय प्रवास को खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। प्रिय प्रवास का सर्वप्रथम नाम जो था वो ब्रजांगना विलाप था, और यह संपूर्ण काव्य संस्कृत के वर्ण वृत्तों पर आधारित है, यह भी आपको याद रखना चाहिए। अब आइए मैथिली शरण गुप्त पे। प्रतीक्षा, हाँ मनु, एकादशी आज, आज सुबह से एकादशी की बधाई दे रहे हो भैया, आज सुबह से एकादशी की एकादशी की बधाई दिए जा रहे हो। एकादशी और द्वादशी हमारे लिए क्या है पता है? हमारा वही एग्जाम हमारे लिए एकादशी, हमारा द्वादशी है। मैं पहले पूजा करता था, अब मैं पूजा नहीं करता हूँ क्योंकि समय ही नहीं मिलता। यही हमारी पूजा हो गई है, का, काम ही पूजा है, है कि नहीं? हम्म अगर आप पंद्रह घंटा पढ़ते हैं और पूजा नहीं करते तो वही पूजा है। अगर आपके पास पूजा का समय निकलता है पूजा करिए, लेकिन आप इतना पढ़ने में डूब गए हैं और आपको पूजा करने या काम करने का समय नहीं, तो वही तुम्हारी सच्ची पूजा है। एक विद्यार्थी के लिए उससे बड़ी पूजा कुछ हो ही नहीं सकती, है ना। चलिए, तो अब मैं आपको समझाता हूं इसमें कैसे मैथिली शरण गुप्त की रचना को याद करना है। मैथिली शरण गुप्त की रचना को ऐसे याद करना है, कैसे याद करना है, ऐसे ऐसे याद करना है। ऐसे मतलब सबसे पहले रंग में भंग पड़ता है। आप बताइए आपके रंग में भंग पड़ जाए, अगर रंग में भंग उन्नीस सौ नौ है ना, उन्नीस सौ नौ, अगर आपके रंग में भंग पड़ जाए तो आप क्या करेंगे? किसी न किसी कूट देंगे, तो ये भी कूट देते हैं, जयद्रथ वध कर देते हैं। जयद्रथ वध करने के बाद भारत भारती लिखते हैं। भारत भारती में भारत के किसानों का चित्रण करते हैं, किसान, है ना। ये चार रचना लिख के संन्यास ले लेते हैं, चले जाते हैं पंचवटी में, और पंचवटी में बैठ के झंकार सुनते हैं। झंकार मतलब हाँ भगवान का संगीत सुनते हैं, झंकार, पंचवटी झंकार। झंकार के बाद क्या है?
झंकार के बाद साकेत ना, साकेत। झंकार में क्या साकेतवासी राम को सुनते हैं, तो पंचवटी, झंकार, साकेत। साकेत के बाद आप देखोगे यशोधरा, है ना, यशोधरा के बाद आप देखोगे द्वापर, द्वापर के बाद आप देखोगे विष्णुप्रिया, विष्णुप्रिया, और फिर आप देखोगे जय भारत, फिर आप क्या देखोगे जय भारत। यानी रंग में भंग 1909 में, जयद्रथ वध 1910 में, भारत भारती 12 में, किसान 17 में, पंचवटी 25 में, झंकार 29 में, साकेत 31 में, यशोधरा 32 में, द्वापर 36 में, विष्णुप्रिया 52 में, जय भारत 57 में। यही ना? अरे बोलो हाँ या ना, अरे बोलो हाँ या ना। ये देखिए, तो सबसे पहले रंग में भंग, रंग में भंग के बाद जय जयद्रथ वध, जयद्रथ वध के बाद भारत भारती 3 नंबर पे, भारत भारती के बाद आप देखोगे तो किसान 1917 में, किसान के बाद आप देखो पंचवटी, पंचवटी कहाँ है जी? इसमें उल्टा सीधा लिखा है ना, पंचवटी कहाँ है जी? पंचवटी यहाँ है। फिर पंचवटी, पंचवटी के बाद फिर झंकार, मैं यहाँ लिख देता हूँ क्रम से। देखो रंग में भंग, रंग में भंग के बाद जयद्रथ वध, रंग में भंग के बाद जयद्रथ वध, जयद्रथ वध, जयद्रथ वध के बाद भारत भारती, भारत भारती के बाद किसान, किसान के बाद क्या है पंचवटी, पंचवटी के बाद क्या है झंकार, झंकार के बाद क्या है साकेत, साकेत के बाद क्या है द्वापर, द्वापर यशोधरा, यशोधरा के बाद द्वापर, द्वापर के बाद जय भारत बावन और विष्णुप्रिय सत्तावन, विष्णुप्रिय सत्तावन के जय भारत बावन की, शायद मैंने वहां उल्टा लिख दिया था। कुछ नहीं आ रहा है, क्यों नहीं याद आ रहा है? तो बहुत बढ़िया रिवीजन है। क्या धीरे पढ़ाऊं क्या? अब आप और आगे बढ़िए, अब आप और आगे बढ़ेंगे तो रामचरित मानस के बाद इसके बारे में पूछा जाएगा कि रामचरित मानस के बाद राम काव्य का दूसरा स्तंभ मैथिली शरण गुप्त का साकेत है, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। देखो एग्जाम के समय में थोड़ा फास्ट तो कराना पड़ेगा ना, अगर आप मेरे साथ नहीं कर पा रहे तो मेरे बाद उसे करने की कोशिश करिए, क्योंकि समय कम है। शिवलता, अच्छा, साकेत की रचना की प्रेरणा कब? सरस्वती पत्रिका, महावीर प्रसाद द्विवेदी, कवियों की उर्मिला विषय उपेक्षता, और महावीर प्रसाद द्विवेदी ने छद्मनाम भुजंग भूषण भट्टाचार्य नाम से प्रकाशित कराया था। साकेत शब्द के बारे में आप जानते हैं, इसमें कितने सर्ग हैं? बारह सर्ग हैं। इसमें कितने सर्ग हैं? बारह। बारह सर्ग डॉक्टर नगेंद्र जनवादी काव्य का है। तो साकेत को डॉक्टर जन, इन्होंने क्या कहा है? नगेंद्र जनवादी का है। और आप आगे बढ़िए, शुक्ल जी ने गुप्त जी को सामंजस्यवादी कवि कहा है। क्या कहा है? सामंजस्यवादी। और भारत भारती की रचना मुसद्दसे हाली तथा ब्रजमोहन दत्तात्रेय कैफीकृत भारत दर्पण। मैथिली शरण गुप्त ने स्वयं को कौटुंबिक कवि मात्र कहा है। भारत भारती पर महात्मा गांधी ने राष्ट्र कवि की उपाधि दी।
हम्म, है ना। और एक एक आप इसे नोट करते चले जाओ, मैं आपको बता दूंगा। और आगे आप बढ़िए। अब आप आइए जयशंकर प्रसाद, याद करना है जयशंकर प्रसाद को। कैसे याद करेंगे? जैसे जैसे मैं आपको बताता जाऊंगा वैसे वैसे आप याद करते चले जाना, याद कर लोगे ना। अब मैं आपको जयशंकर प्रसाद की रचना याद कराऊंगा, किसकी जो मेन मेन है ना वही याद कराऊंगा। देखो <clears throat> मैंने ऐसे याद किया था कि उर्वशी से मिलते हैं, कहाँ मिलते हैं? वन में। उर्वशी से कहाँ मिलते हैं? वन में। और वन में मिलने के बाद प्रेम राज्य फैला देते हैं। मैंने ऐसे याद किया था। अगर आप भी किसी से वन में मिलेंगे तो प्रेम राज्य ही फैलेगा, क्योंकि बाहर से कोई अंदर ना आ सके, अंदर से कोई बाहर ना आ सके, सोचो कभी ऐसा हो तो क्या हो। फिर पढ़ाई होगी, फ्रायड वाली पढ़ाई होगी, कामू वाली पढ़ाई होगी, है ना, शास्त्र वाली पढ़ाई होगी। तो जंगल में मंगल का चित्र आपने सुना ही होगा, मैंने ऐसे याद करा लिया है। उर्वशी लड़की वन में मिलती है अकेले अकेले, अरे भाई साहब गुटुरगू गुटुरगू, यानी प्रेम राज्य प्रेम की बातें होंगी। उसके बाद चौथा अयोध्या का उद्धार है, शोकोच्छ्वास 2010 में है। फिर क्या करते हैं, फिर वापस कहाँ चले जाते हैं, वापस कहाँ आते हैं बताओ? मतलब अयोध्या का उद्धार शोकोच्छ्वास, अयोध्या में आते हैं उसका उद्धार करने, शोक मना रहता, राजा दशरथ मर गए रहते हैं। फिर वापस चले जाते हैं कानन कुसुम में, फूलों कुसुम में, वहां फिर प्रेम पति की तरह घूमने लगते हैं, है ना। तब इनको महाराणा का महत्व समझ आता है, तब ये चित्राधार लिखते हैं अट्ठारह में। उसके बाद इनका कार्य समाप्त होने लगता है। फिर लास्ट में जब प्रेम प्रेम करके निमुख जाते हैं, कंप्लीट हो जाते हैं, तो गाना गाते हैं कि दिल के अरमा आंसुओं में बह गए, हम वफा करके भी तन्हा रह गए, दिल के अरमा आंसुओं में बह गए, शायद उनका आखिरी हो ये सितम, हर सितम ये सोच कर हम सह गए, शायद उनका आखिरी हो ये सितम, हर सितम ये सोच कर हम सह गए। यानी झरल, झरल मैंने याद किया था, झरल का मतलब झरना, झरल का मतलब झरना अट्ठारह में, आ का मतलब आंसू, आंसू ऐसे लहर की तरह आती, लहर तैंतीस और कामायनी पैंतीस। अब अगर मैं इसे हटा दूं तो भी आप याद कर लोगे, उर्वशी वन मिलन प्रेम राज्य, अयोध्या का उद्धार शोकोच्छ्वास, फिर कानन कुसुम प्रेम पथिक, फिर क्या है महाराणा का महत्व चित्राधार, फिर झरना आंसू लहर और कामायनी झरल, झरना अट्ठारह में, लहर पच्चीस में, कामायनी तैंतीस, झरना अट्ठारह में, आंसू पच्चीस में, झरना आंसू और लहर कब कहे तैंतीस में, कामायनी पैंतीस में।
बताओ। अरे बताओ यार, इतना बढ़िया पढ़ा रहा हूं तुमको, तुम नहीं जा रहे हो पेपर देने। हम्म, नालिम भर गए। <clears throat> PDF दोनों सेंड कर देता हूं। शोभा, अरे नहीं यार, देखो एग्जाम का समय है, आपको टेंशन में पढ़ाना ठीक नहीं लग रहा है ना, आप टेंशन में रहेंगे तो मजा नहीं आएगा। बात आप समझ गए कि नहीं समझ गए? समझ गए ना? चलिए आगे बढ़ूं हम। हम्म, अच्छा, दिल के अरमान नाली में भर गए। चलिए, तो जो जयशंकर प्रसाद की रचनाएं हैं वो मैं आपको बताया भी। जयशंकर प्रसाद की रचना याद कर लिए ना। जयशंकर प्रसाद के बारे में देखो, जयशंकर प्रसाद की प्रथम कविता सावन पंचक है, पूछी जाएगी आपसे, और कलाधर उपनाम से प्रकाशित हुई थी। कहां प्रकाशित? भारतेंदु पत्रिका में। जयशंकर प्रसाद की प्रथम छायावादी आपसे पूछी जाएगी तो प्रथम प्रभात है, ठीक है, जो कहां संकलित हुई थी? झरना में। प्रथम छायावादी कविता। और जयशंकर प्रसाद की प्रथम पुस्तकाकार रचना तो उर्वशी उन्नीस सौ नौ वाली चंपू काव्य है। चंपू मतलब गद्य पद्य दोनों। और खड़ी बोली जयशंकर प्रसाद का प्रथम काव्य संग्रह कानन कुसुम है। कानन कुसुम क्या है? खड़ी बोली का काव्य संग्रह। ठीक है जी, पक्का। तो अगर आपसे पूछी जाए पहली कविता तो आप क्या बताओगे? सावन पंचक। प्रथम छायावादी कविता तो प्रथम प्रभात, संकलन झरना में, और प्रथम पुस्तकाकार उर्वशी है। और उसके बाद जयशंकर प्रसाद का प्रथम काव्य संग्रह कानन कुसुम है, जो कि खड़ी बोली में है, है ना। और जयशंकर प्रसाद ने कामायनी महाकाव्य का संक्षिप्त विवरण जो दिया है। अब देखो पिछली बार मैं रात में ये कराया था और सुबह एग्जाम आया था, याद आ रहा है कि नहीं याद आ रहा है? कामायनी वाला आपको याद कराया था ना, ये क्रम, ये क्रम तो आया था, कराया था कि नहीं कराया था बताओ? कराया था ना, तो इसे अभी भी करा देता हूं। ठीक है जी, चलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना सभी लोग। देखो मैंने कितने कम समय में आपको कितना ज्यादा पढ़ा रहा हूं। हाँ ठीक है। <clears throat> तो अब आप देखिए, मैं इसकी ट्रिक आपको बताता हूं। एक लड़का अकेला हो तो उसे चिंता होती है, लेकिन अगर लड़का अकेला हो और लड़की आ जाए तो सारी चिंता शून्य हो जाती है। हाँ या ना? एक लड़का अगर अकेला हो तो उसे चिंता होती है। तो मनु सबसे पहले एकदम अकेले पड़ गए हैं और बैठे चारों तरफ पानी पानी दिखता है। जयशंकर प्रसाद जी लिख रहे हैं, हिमगिरि के उत्तुंग शिखर पर बैठ शिला की शीतल छां, एक व्यक्ति भीगे नैनों से देख रहा था प्रलय प्रवाह, यानी अकेले बैठे हैं तभी किसने पायल छनकाई आधी रात को, बेला महका रे महका आधी। अब देखो मैं गाना गा रहा हूं लेकिन आपको याद कराऊंगा। हुआ क्या भाई साहब, यहां आप देखिए, सबसे पहले इनको चिंता हुई थी। क्या हुई थी इनको, साहब को चिंता हुई थी। क्या हुई थी? चिंता। तभी उधर से छम छम करता आया बादल प्यार के मौसम का। आशा होती है, क्योंकि आशा क्यों होती है, उधर से श्रद्धा आती है, है ना। तो सबसे पहले क्या है भाई साहब, चिंता। चिंता होती है, लेकिन फिर आशा होती है कि छम छम करता आया बादल, श्रद्धा। अश्रद्धा को देखते ही आप सोचो, देखो एकदम मनोविश्लेषण है, इन्हीं के अंदर काम जागता है। काम यानी वासना, ठीक है ना। तो काम वासना, अब भाई साहब सारा क्रियाकलाप हो गया, ठीक है, एकदम आत्मा परमात्मा का मिलन हो गया, काम समाप्त हो गया। फिर क्या होगी, फिर होगी लज्जा। <laughs> लज्जा एक पहले ही मिलन में, मतलब एकदम रोज डे था और समापन डे हो गया, लज्जा आई। लज्जा आने के बाद फिर चलो ठीक है सब काम हो गया, अब ये अपना कर्म करना चालू करेंगे। क्या करना, कर्म। अब दोनों एक हो गए भाई, कर्म तो करना पड़ेगा, रोटी खानी है, दो हो गए, एक से भले दो। तो कर्म करने पर ईर्ष्या होती है। ईर्ष्या क्या होती है, है ना, पत्नी कहेगी हम पूरे दिन खटते रहते हैं, तुम दिन भर बैठे रहते हो, तुम कोई काम नहीं करते, ईर्ष्या होती है। ईर्ष्या किससे हो रही, ईड़ा से हो रही, क्योंकि ईड़ा भी का भी पदार्पण हो चुका है। तो यानी लज्जा के बाद कर्म, कर्म के बाद ईर्ष्या, ईर्ष्या के बाद ईड़ा, और जब ईड़ा के बाद क्या होती भैया, फिर क्या है, ईर्ष्या ईड़ा के बाद स्वप्न देखते हैं। क्या देखते हैं, स्वप्न देखते हैं। स्वप्न देखते हैं कि हम एकदम निर्वेद को प्राप्त कर चुके हैं। किसको प्राप्त कर चुके हैं, हम निर्वेद को प्राप्त कर चुके हैं, है ना। ईर्ष्या के बाद ईड़ा, स्वप्न देखते हैं हम एकदम निर्वेद को प्राप्त हो चुके हैं। इनको दर्शन होता है किसी का, मतलब ईश्वरीय शक्ति का दर्शन होता है, और उसमें ये बहुत सारे रहस्य देखते हैं जीवन का, और फिर आनंद में खो जाते हैं, सबको छोड़कर चले जाते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नहीं पाँच चार नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, एक भूल गया कोई क्या, ईड़ा स्वप्न संघर्ष, स्वप्न के बाद संघर्ष भूल गया, है ना, स्वप्न के बाद संघर्ष भूल गया, स्वप्न के बाद संघर्ष, स्वप्न के बाद क्या होगा, संघर्ष। याद कराऊं क्या, क्या मतलब क्रियाकलाप तुम लोग क्या समझ रहे हो यार, मतलब हद हो गई, कैसे बालक हो यार, मतलब गुरु गुरु ही रह गया, तुम और आगे निकल गए। एक कहावत है, गुरु गुरु रह गए, चेला शक्कर हो गया। हम्म, गुरु क्या रह गए, गुरु गुरु ही रह गए और चेला शक्कर हो गया।
हाँ ठीक है, तो एक बार फिर से बताता हूं, तीन तीन का क्रम बना लो आप, तीन का क्रम बना लिए ना, चिंता आशा, चिंता आशा श्रद्धा, तीन, काम वासना लज्जा, छह, है ना। सबसे पहले देखो चिंता आशा श्रद्धा, चिंता होती आशा श्रद्धा, श्रद्धा देते काम वासना लज्जा, छह, फिर कर्म ईर्ष्या और ईड़ा, नौ, स्वप्न संघर्ष निर्वेद, बारह, दर्शन रहस्य आनंद, पंद्रह। हो गया, मजा आ जाएगा। और आगे बढ़िए। तुम लोग यार ना मतलब प्रैक्टिकली सोचने लगते हो, अंदर तक चले जाते हो, डीप पॉइंट चले जाते हो, कैसे श्रद्धा आई होंगी, तब मनु ने सबसे पहले कैसे हाथ को टच किया होगा, तो श्रद्धा ने ऐसे किया होगा कि उन्होंने हाथ के ऊपर हाथ रख दिया होगा, तो दोनों की आंखें कब, इतना सोचने की क्या जरूरत है, तुम बस याद कर लो, बस इसे मेरा याद कराएं तुम एकदम डूब जाते हो। मैं अभी आगे बढ़ जाऊंगा, तुम वहीं रहोगे। हमारे विद्यार्थी कहते हैं गुरुजी लूकी लगा के चले जाते हैं, और मैं पढ़ाने लगता हूं, हमारे विद्यार्थी वहीं टिके रहते हैं। हमारी क्लास में एक अर्चना त्रिपाठी, एक पॉइंट अगर आप उनको दे दो, है ना। अब जैसे मैंने क्लास में उर्फी जावेद का नाम ले लिया, उनका कोई, वो मैं आगे बढ़ गया, पूरी क्लास में वो उर्फी का अपना पूरा डिटेल्स देती रहेंगी, देती रहेंगी, क्लास समाप्त हो जाएगी लेकिन उर्फी की चर्चा समाप्त नहीं होगी, और अगले दिन क्लास में भी बता देंगे उर्फी के बारे में। भाई साहब <clears throat> चलिए आगे बढ़ाइए। प्रतीक, तो मन मनु का प्रतीक है, हृदय श्रद्धा है, बुद्धि इड़ा है, और मानव कुमार। मानव कौन है? मेरी कोई गलती नहीं है, तुम लोग दुष्ट हो, आप खुद दुष्ट हैं। <laughs> हाँ। <laughs> आचार्य शांतिप्रिय द्विवेदी ने कामायनी को क्या कहा? छायावाद का उपनिषद कहा। तो शांति, शांति पाने के लिए आपने क्या पढ़ता है? वेद धर्म उपनिषद पढ़ता है। जयशंकर प्रसाद को प्रेम और सौंदर्य का कवि माना जाता है, प्रेम और सौंदर्य का कवि माना जाता है। बताओ पिंकी, ठीक है। अब आप और आगे बढ़िए, निराला की महत्वपूर्ण काव्य निराला की रचनाएं भी क्रम से आपसे, अरे भाई साहब सारे मेरे ऊपर ही तुम लोग थोप दो यार, कैसे बच्चे हो। हम्म बताओ। <clears throat> चलिए अब देखो, मैंने आपको बताया इनकी रचना कैसे याद करोगे। अनामिका, चार चार का पेड़ बना लो, अनामिका लिखते हैं। अब ऐसे याद करो इनकी अनामिका क्या है, अनामिका, अनामिका के बाद क्या लिखते हैं उसमें परिमल, अनामिका परिमल, मैं आपको याद कराता हूं। अनामिका रचना लिखते हैं, अनामिका में रचना में परिमल लिखते हैं, ये परिमल, परिमल के बाद गीतिका लिखते हैं, गीतिका के बाद तुलसीदास, चार हो गई, चार हो गई ना। फिर ये कुकुरमुत्ता लिखते हैं, चलो याद करके बता देता हूं, अनामिका परिमल लिख के बता देता हूं, चार। सबसे पहले ये अनामिका लिखते हैं, तो अनामिका के बाद परिमल लिखते हैं, अनामिका के बाद परिमल लिखते हैं, परिमल के बाद गीतिका लिखते हैं, परिमल के बाद क्या लिखते हैं, गीतिका लिखते हैं, फिर क्या लिखते हैं, तुलसीदास, फिर क्या लिखते हैं, तुलसीदास। उसके बाद कुकुरमुत्ता लिखते हैं। अब आप ये बताइए, अगर कुकुरमुत्ता लिखेंगे, कुकुरमुत्ता क्या होता है, कुकुरमुत्ता कहाँ जन्म लेता है, कुकुरमुत्ता अणिमा, अणिमा में, अणिमा मतलब बेला, बेला में क्या, नए पत्ते, यही तो है, नए पत्ते। फिर क्या है, अर्चना, फिर क्या है, आराधना, अर्चना आराधना, फिर क्या है, गीत गुंज, फिर क्या है, सांध्यकांकली। सांध्यकांकली याद हुआ कि नहीं याद हुआ? तो यही तो मैंने आपको याद करा दिया। चार चार का पेयर बना लो कि अनामिका, परिमल, गीतिका, तुलसीदास 1923, 1930, 1936, 1938। फिर कुकुरमुत्ता, अणिमा, बेला, नए पत्ते, यानी 1942, 1943, 1900 कितना है, हाँ 42, अणिमा 43, बेला 46, और क्या है, नए पत्ते 46। उसके बाद अर्चना 50, आराधना 53, और फिर गीत गुंज आपकी कब है, 54, और सांध्यकांकली उन्नीस सौ उनहत्तर। बताओ हाँ या ना? एक बार और शेयर कर दीजिए, एक बार जल्दी से और शेयर कर दीजिए आप लोग, है ना। चलिए और आगे बढ़ता हूं, 700 पार कराइए फटाफट, इसे बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा ये भी पूछा जाता है आपसे, चिंता क्यों हो रही राधे श्याम? देखो मेहनत तो करनी ही करनी है, आपको एग्जाम तो देना ही देना है, या चिंता करके दो, या चिंता होगी कोई बात नहीं। और उसके बाद आप देखो, हम मृत्यु के बाद आरुषि। अब हम बात करते हैं इनके उसमें क्या बोलते हैं, जो आ, इनका वो है संग्रह है, तो परिमल और अनामिका, है ना, अनामिका और परिमल। देखो ये अनामिका का है, अनामिका का मैंने क्या बताया था आप बताइए, अनामिका का क्या मैंने बताया था, अनामिका का, अनामिका क्या बताया था, हम्म बताओ अनामिका का मैंने क्या बताया था? एक तो देखो इसमें सरोज स्मृत है, राम की शक्ति पूजा है, तोड़ती पत्थर, ये तीन सबसे ज्यादा पूछी जाती हैं। और मैंने इसको कैसे बताया था, हाँ या ना बताइए, मैंने इसको कैसे बताया था अनामिका का मतलब मैंने बताया था अनामिका, है ना, हाँ अनामिका का क्या बताया था, अनामिका का तोहार ससुरा रंगरेज, अनामिका तोहार सैया रंगरेज, तोहार सैया रंगरेज, सैया रंगरेज का मतलब अनामिका तोहार मतलब तोड़ती पत्थर, सैया मतलब सरोज स्मिथ और सम्राट एडवर्ड्स के प्रति, है ना, और रंगरेज मतलब राम की शक्ति पूजा। तो सरोज स्मिथ राम का दूसरा ये भी लिख सकते हो, है ना, यही है। अनामिका का मैंने क्या बताया था, तोहार सैया रंगरेज, तोहार सैया रंगरेज, सैया तोहार का मतलब तोड़ती पत्थर, सैया का मतलब सरोज स्मिथ सम्राट एडवर्ड्स के प्रति, और और सैया रंगरेज का मतलब राम की शक्ति पूजा, यही तो बताया था। हाँ तेरा सजना रंगरेज यही बताया था। दूसरा अधिवास, इसमें क्या बोलते हैं, परिमल था ना, कौन सा था भैया? परिमल। तो परिमल में आप देखेंगे परिमल, परिमल में अगर आप परिमल संग्रह देखेंगे तो जूही की कली, बादल लाग और भिक्षुक पंचवटी प्रसंग। तो जब ये याद हो जाएगा तो यार सजना रंगरेज है ना, सजना क्या है? रंगरेज है। सजना क्या है भैया? रंगरेज है। सजना रंगरेज का मतलब क्या होता है? सरोज स्मृति, है ना। और उसके बाद रंगरेज राम की शक्ति पूजा, तोड़ दी पत्थर सचे, याद हो जाएगा आपको। बाकी बचा वो रिकॉर्डेड देखो, साक्षी मिश्रा, हाँ thank you so much, thank you so much. आप लोग मेरे मेहनत की कद्र करते हैं, समझते हैं, अच्छा लगता है, है ना, बहुत अच्छा लगता है। और अच्छा लगता है जब आप बताते हैं सर, हमको बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, बस आपका एग्जाम आएगा, रिजल्ट आएगा तो आप लोग मिलने जरूर आना, रिजल्ट जरूर भेजना, वही हमारी कमाई होती है, है ना। वही क्या होती है? वही हमारी कमाई होती भाई। टीचर की कमाई क्या होती है? आपकी सफलता। और आगे बढ़ूं मैं, और आगे बढ़ता हूं। अच्छा, सुमित्रा नंदन पंत, तो पंत का ना चार भाग में आपको याद करना पड़ेगा। कितने भाग में? चार भाग में आपको याद करना पड़ेगा। तो अगर छायावादी रचना देखें तो सबसे पहले उच्छ्वास है, उच्छ्वास के बाद ग्रंथि है, बीड़ा है, पल्लव है, गुंजन है। मैंने ऐसे याद किया था, छायावादी कवि हैं तो यानी प्रकृतिवादी हैं, प्रकृति में ज्यादा रहते हैं, जिनके घर बाग बगीचा होगा आगे, या जो उत्तरा उत्तराखंड में रहते हैं, आप देखना, आप अपने घर से निकलिए उछलते कूदते बढ़िया एकदम, है ना, और कहाँ पहुंच जाइए, कहाँ पहुंच जाइए? उच्छ्वास ग्रंथ। ग्रंथ का मतलब होता है जो झाड़ी वगैरह होती है एकदम ग्रंथ की तरह होती है, आपस में ऐसे चिपटी रहती है, उसको ऐसे ऐसे हटा के आगे जाना पड़ता है। तो उछलते कूदते निकले, ग्रंथ में पहुंचे, ग्रंथ मतलब झाड़ी पहुंचे, प्रकृति के बीच पहुंचे, तो वहां अपनी बीड़ा खोलते हैं, बीड़ा। और बीड़ा होती कैसे? पल्लव की तरह, जैसे पौधों की पल्लव ऐसी होती आगे की तरफ फैली होती, वैसे बीड़ा भी होती है। और फिर पल्लव को वहां पे बजाते हैं गुंजन, यानी उच्छ्वास ग्रंथि बीड़ा पल्लव गुंजन, उच्छ्वास ग्रंथ बीड़ा पल्लव गुंजन, ये तो छायावादी रचना हो गई। अब आप देखेंगे प्रगतिवादी, तो युगांत लिखकर प्रगति छायावाद का अंत करते हैं, तो युगांत एक युग का अंत करते हैं, और जब युग का अंत करेंगे तो नई युगवाणी आएगी और उसमें गांव की बात करते हैं, ग्राम्य, है ना। फिर अंतश्चेतनावादी जिसको कहते हैं अरविंद दर्शन से प्रभावित, तो अरविंद दर्शन से स्वर्ण किरण। सोचिए आपको दर्शन दे रहे हैं कि किरणें, सोने की किरणें धरती पर आ रही है, तो स्वर्ण किरण। तो जब सोने की किरणें धरती पर आएंगी, धरती भी स्वर्ण धूल बन जाएगी, धूल भी स्वर्ण बन जाएगी, यानी स्वर्ण धूल। और उस समय नए युग पथ का क्या होगा? संचार होगा, होगा कि नहीं होगा? और नव मानवतावादी में उत्तरा कला और बूढ़ा चांद अतिमा लोकायतन चिदम्बरा, चिदम्बरा पर इनको पुरस्कार ही मिला है। सुमित्रानंद पंत की प्रथम छायावादी रचना उच्छ्वास है और अंतिम गुंजन है। कई बार हम गलती कर देते हैं, अंतिम छायावादी गुंजन ही है, युगांत लिखकर छायावाद का अंत कर देते हैं।
हम्म ठीक है, समझ पा रहे हैं आप? मुझे नहीं समझ पा रहे, हाँ या ना? हाँ या ना बताइए जल्दी। सुबह फिर, अब देखिए ऐसे याद किया जाता है। उच्छ्वास, ग्रंथ, बीड़ा, पल्लव, कुंजन, युगांत, युगवाणी, ग्राम्य, स्वर्ण किरण, स्वर्ण धूलि, युगपथ, युगांतर। फिर अंतर्चेतनावादी आ गई, आपको याद ही हो गया है ना। अब आइए पंत को लोकायतन महाकाव्य गांधी के जीवन पर लिखा है। किसके जीवन पर? गांधी के जीवन पर। पंत की महत्वपूर्ण कविताओं का संकलन चिदम्बरा शीर्षक से प्रकाशित है। इस पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मिला है अड़सठ पर, है ना। अच्छा, ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मैंने आपको बताया था अड़सठ, यानी आठ दो आठ दो दो, आठ दो दो मतलब उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस नहीं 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 उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ अठहत्तर और उन्नीस सौ नहीं जी, उन्नीस सौ अड़सठ के बाद उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ बानवे। उन्नीस सौ बानवे का मतलब सुरामन, ये ज्ञानपीठ का सुरामन। सुरामन का मतलब सुमित्रानंदन पंत, रामधारी सिंह दिनकर, अज्ञेय और सुरामन। मन का मतलब, माँ का मतलब क्या है? सुरामन। महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा, नरेश मेहता, ठीक है, ये था आपका। तो लोकायतन वाला हो गया। और आगे बढ़िए आप। महादेवी वर्मा को हिंदी की विशाल मंदिर की बीड़ा पाणी भी कहा जाता है, ये बात तो आप जानते हैं, जानते हैं नहीं जानते हैं? ये बात तो आप सभी लोग जानते हैं। अगर मैं और आगे बढ़ूं <clears throat> अगर मैं और आगे बढ़ूं महादेवी की कृतियां, तो महादेवी की कृतियां मैंने ऐसे याद करी थी कि जैसे आप सुबह सुबह उठते हो तो सबसे पहले आप ऐसी आंखें खोलते हो और ये देखते हो सुबह हुआ कि नहीं हुआ। अब तो मोबाइल देखते हो, घड़ी देखते हो। पहले हम लोग गांव में जैसे द्वार पे सोते थे, आगे सोते थे, ऐसे ऐसे करके आंख खोलती नहीं थी, देखते थे सुबह हुई कि नहीं हुई। तो मतलब मैं सबसे पहले निहारता है आदमी, सुबह उठ के निहारता है सुबह हुई कि नहीं। सुबह होने का मतलब रश्मि यानी किरणें आई कि नहीं आई, यानी कि नीरजा यानी रात गई या नहीं गई। तो सारा कंप्लीट हो गया, निहार रश्मि नीरजा। फिर वो अपना दिन भर खेलेगा, सांध गीत शाम को सांध गीत गाएगा और फिर दीपशिखा जलाएगा। यामा इन्हीं चारों का संकलन है। फिर दीपशिखा, सप्तपड़ा उन्नीस सौ साठ, निहार, रश्मि, नीरजा, सांध गीत, इन चारों का संकलन यामा, फिर दीपशिखा। बताओ, यही तो है यार। आधुनिक युग की मीरा भी कहा जाता है।
देखो मैं एक बात आपको बताता हूं, आ, कुछ लोग मेरी आलोचना करते हैं मेरे व्यक्तित्व का। देखो मैं बहुत गहरा हूं, आप मेरा अनुमान यूं ही नहीं लगा सकते। लेकिन बात क्या होती है कि आप अपने काम में डूब जाओ। जैसे आप देखो कई लोग, जैसे मीरा जी, मीरा जी भक्ति में डूब गई थी तो वो वो डांस कर रही थी, देखने वाले क्या होगा, अरे देखो बौरा गई है ना, रजवाड़े घर की थी बौरा गई है, होता कि नहीं होता सेम। तो दोस्तों मैं अपने काम में डूब गया हूं तो मुझे इसमें मजा आता है, अच्छा लगता है। जैसे आपको गाते पढ़ाता हूँ, मस्त करता हूँ, क्योंकि टेंशन मैंने भी लिया है। मुझे बीपी की प्रॉब्लम हो गई इसी एज में, आप बताइए। तो उससे क्या होता है ना कि उससे कुछ होने वाला नहीं है। जब आप प्रेशर लेके पढ़ते हो तो आपका जो लर्निंग पॉइंट होता है ना, लर्न करने का तरीका होता है, वो ना मतलब कम हो जाता है, स्लो हो जाता है। लेकिन आप अगर एंजॉय करके पढ़ते हो, आप अगर दस घंटे बैठ के पढ़ रहे हैं ना और ग्रहण नहीं कर रहे हो, बेकार है। अगर आप सात घंटे खेल लीजिए, मौज कर लीजिए, मूवी देख लीजिए, लेकिन तीन घंटे अगर जम के पढ़ते हैं तो वो बहुत वैल्यूएबल क्लास होती है। तो इसलिए जो है ना, मतलब अब मेरा नेचर, कुछ लोग आलोचना तो करते हैं लेकिन मैं उनकी परवाह नहीं करता। मैं इसलिए नहीं परवाह करता कि मुझे हैबिट है, मुझे मजा आता है। मैं जब तुम्हारे बीच आता हूँ तो मैं खुद को भूल जाता हूँ, मुझे आनंद का अनुभव होता है और मस्त एकदम लाइफ होके पढ़ाता हूँ, क्योंकि मैं भेद ही नहीं समझता। अब मैं बनावटी तो हो नहीं सकता, बनावटी का मतलब आऊं एक घंटे आराम से एकदम बढ़िया, हाँ पढ़ा के चल, मेरे मुझसे होगा ही नहीं भाई, है कि नहीं, मुझसे वो होगा ही नहीं। मुझे आप अपने जैसे ही दिखते हो तो मैं आपके साथ, है ना, मतलब खेल भी लेता हूँ, मजाक भी कर लेता हूँ, गाना भी सुना देता हूँ, मजा आता है, क्या किया जाए, यही तो जिंदगी है। अच्छा, तो यामा उनके निहार रस निर्जा सांद गीत महत्वपूर्ण गीतों का संकलन किया गया है। यामा पर महादेवी को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला, यह भी आप जानते हैं। सप्तपर्णा पर ऋग्वेद मंत्रों का हिंदी अनुवाद, यह भी पूछा जाएगा। अयोध्या से उपाध्याय हरिओम ने महादेवी के प्रथम काव्य संग्रह निहार की भूमिका लिखी। निहार की क्या लिखी? भूमिका लिखी। हम्म बताओ, तो उन्होंने निहार की क्या लिखी? भूमिका लिखी। महादेवी वर्मा की जो ब्रज भाषा और आरंभिक खड़ी बोली की कविताओं का संकलन उन्नीस सौ चौरासी में प्रथम आयाम शीर्षक से। कुछ लोग कहते हैं नौटंकी करते हैं, पहले कहते थे क्लास में नौटंकी करते हैं, अब आपके सामने हूं, आप बता दीजिए, डेढ़ घंटे हो गया, नौ से साढ़े दस हम लोग साथ हैं, आप बताइए डेढ़ घंटे में जितना मैंने पढ़ा दिया उतना बहुत बड़े बड़े ज्ञानी पढ़ा देंगे तो बताना, है कि नहीं। डेढ़ घंटे में जितनी चीजें मैंने याद कराई, बड़े बड़े ज्ञानी होंगे पढ़ा देंगे बताना। चार घंटे का मैटर दिया तुमको, हंसाया भी, मजाक भी किया, भजन भी सुना दिया और पढ़ा भी दिया। इसे कहते हैं टैलेंट, इसे कहते हैं यूनिक टैलेंट, है कि नहीं। इसे नौटंकी नहीं कहते, इसे यूनिक टैलेंट कहते हैं। उसे पागल लोग क्या समझेंगे, समझ गए कि नहीं? उसे पागल लोग नहीं समझ सकते उसे।
तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने महादेवी वर्मा के काव्य संकलन निहार की भूमिका लिखी। महादेवी वर्मा की ब्रज भाषा यानी आरंभिक खड़ी बोली की कविताओं का संकलन प्रथम आयाम शीर्षक से, यह भी पूछा जाएगा, आप सोचोगे हमने सुना ही नहीं कभी। महादेवी वर्मा के बौद्ध दर्शन से प्रभावित रहस्यवादी कवित्रियों में स्वीकार किया जाता है। और एक चीज ये भी याद रखना, हाँ एक चीज ये भी याद रखना कि कौन किस दर्शन से प्रभावित था, कौन किस दर्शन से प्रभावित था। अगर आपसे पूछा जाएगा जयशंकर प्रसाद, तो जो जयशंकर प्रसाद हैं ये शैव दर्शन से प्रभावित हैं। किससे? शैव से, मिलान में भी आ सकता है। महादेवी जो हैं, ये महादेवी ये बौद्ध दर्शन से हैं। किससे हैं? बौद्ध दर्शन से। और अगर पंत की बात करूं तो पंत अरविंद दर्शन से प्रभावित हैं। और अगर निराला की बात करूं तो निराला अद्वैतवादी हैं। लेकिन बाद में ये कैसे होते चले गए, बाद में ये किधर झुकते चले गए, बताइए। हाँ हाँ या ना, बताओ जी बताओ। आगे बढ़े, आगे बढ़े या ना बढ़े, जल्दी बताओ। मजा आ रहा है कि नहीं मजा आ रहा है? तो इतना सारी चीजें आपको याद करा दी और आगे बढ़िए। आप छायावादी कवि चतुष्टय, तो चतुष्टय में चार लोग हैं, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा और निराला और पंत। और लघुत्रयी में तीन लोग हैं, वर्मा वर्मा, महादेवी वर्मा, रामकुमार वर्मा और और कौन वर्मा, भगवती चरण वर्मा। और बृहत्रयी में तीन लोग हैं, महादेवी को निकाल दो, जयशंकर, निराला और पंत, ठीक है ना। अब देखो ये शैव दर्शन, ये अद्वैतवाद, ये अरविंद दर्शन, ये बौद्ध दर्शन, दुखवाद से, शैव यानी आनंदवाद से। हाँ या ना, मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? चलिए अब बात करते हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने प्रगतिवादी चेतना से अनुप्राणित रचनाएं लिखी हैं। अब प्रगतिवादी कुकुरमुत्ता, गर्म पकौड़ी, ये प्रगतिवादी रचनाएं हैं, है ना। कुकुरमुत्ता, गर्म पकौड़ी, मास्को डायलॉग, नए पत्ते, रानी और कानी, है ना। और निराला को छायावाद का शलाका पुरुष कहा जाता है। शलाका एक पुरुष थे किसमें? जैन में, जैसे होता नहीं आज के गांधी कहा जाए वैसे, तो वैसे शलाका पुरुष कहा जाता था। क्या कहा जाता था भाई साहब? शलाका पुरुष कहा जाता था, है ना। हाँ अच्छा, प्रसिद्ध जीत गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा, इसकी श्यामल पार्षद ने, मैंने एक प्रश्न पूछा था इसमें, पूछा था कि नहीं पूछा था? आगे बताइए। केदारनाथ अग्रवाल, बहुत अच्छी रचना है और मैं आपको बताता हूं, और मेरा नया बैच आ रहा है, है ना, तो आप सभी लोग मेरा नंबर लिख लीजिए। मैंने दो किताबें लॉन्च की है, ई बुक घर घर नोट्स। अभी तो आप एग्जाम दे लीजिए, आगे के लिए आप मुझसे जरूर जुड़ना। और फ्री क्लासेज में देता हूँ, पेड भी क्लास, पेड एंड अकेडमी चलती है। ये नंबर सभी लोग नोट कर लीजिए, seven nine eight two eight triple six four zero, है ना। हाँ, मेरा व्हाट्सअप ग्रुप भी है, उसमें भी ऐड हो जाना, प्लस का अलग है और स्पेशल का अलग है। अब आप आइए केदारनाथ अग्रवाल की रचनाओं का कालक्रम अनुसार सूची बताइए आप। तो केदारनाथ अग्रवाल केन के कवि कहा जाता है, और ये कैसे कवि थे? प्रकृतिवादी। तो प्रकृतिवादी मतलब जैसे ऐसे कैसे कवि थे, क्या बोल रहे हैं बताओ, अच्छा देख लेता हूँ।
<laughs> अरे भाई साहब, <laughs> अरे भाई साहब, श्लेष अलंकार समझ लिया आप लोग। चलिए, हाँ, नए पत्ते अलग भी है। अच्छा वापस वापस आइए आप वापस। तो केदारनाथ अग्रवाल की रचनाओं में आप देखेंगे तो कैसे करना है आपको, युग की गंगा, मैंने इसको ऐसे याद कराया था, युग की गंगा, युग की गंगा है ना। तो गंगा जो होती है, गंगा में पानी कहाँ आता है, बादल से आता है। यानी जो युग की गंगा है उसका पानी, नीत का पानी, यानी उसका पानी बादल में जाता है। बादल से पानी जब नीचे आता है तो लोक और आलोक हो जाता है, तो सारे फूल उसके रंग बोलने लगते हैं, हरियाली छा जाती है, सब आग की आईने की तरह चमकने लगते हैं, है ना। मौसम एकदम गुलमेहदी वाला बन जाता है, पंख और पतवार खिल जाती है, ठीक है। उसके बाद इनको प्यार वाली रचना लिखते हैं, कहते हैं हे मेरी तुम मार पार की थ्यापें, कहें केदार खरी खरी अपूर्वा, जमुन जल तुम बोल बोल अबोल, जो सिलाएं तोड़ते हैं आत्मगंध, अनहरी हरियाली खुली आंखें, पुष्पदीप बसंत में प्रसन्न हुई पृथ्वी। बहुत पूछा जाता है, बसंत में प्रसन्न हुई पृथ्वी, है कि नहीं? हाँ मैंने खाना खा लिया। क्लियर? आगे बढ़ूं? हाँ आगे बढ़ो ना, चाय पीने का मन कर रहा है, चाय पियोगे आप लोग? नागार्जुन का पहला साहित्यिक उपनाम यात्री था और संस्कृत और मैथिली में यात्री नाम से लिखते थे। नागार्जुन की खड़ी बोली में सर्वप्रथम प्रकाशित रचना राम के प्रति है, जो 1935 ईस्वी में लाहौर से निकलने वाली पत्रिका विश्वबंधु में छपी थी। अब नागार्जुन की रचना याद करने का तरीका देखिए। <laughs> हाँ अब देखो मैं आपको बताता हूं नागार्जुन। देखो जो बाबा नागार्जुन आए ना, तो बाबा नागार्जुन बहुत देर से लिखना चालू किए। कब से लिखना चालू किए? बहुत देर से लिखना चालू किए। तो सबसे पहले जब आते हैं तो युगधारा लिखते हैं। क्या लिखते हैं? युगधारा। 1953 में युगधारा। आप एक बात बताइए, आजादी हो चुकी, मिल चुकी, युगधारा लिखते हैं तिरपन में। तो युगधारा में क्या लिखते हैं कि सतरंगे पंखों वाली। मतलब सबसे पहले जब आजादी मिलती है, युगधारा चालू होती, सतरंगे, सब लोग एकदम मस्त हैं, सतरंगे पंखों वाली। लेकिन थोड़े ही दिन बाद युद्ध होने लगता है, तो फिर क्या लिखते हैं? प्यासी पथराई आंखें। बासठ में युद्ध हुआ था ना, इकहत्तर में युद्ध हुआ था, तो प्यासी पथराई आंखें। तो प्यासी पथराई आंखें सब इंतजार कर रही थी किसकी? सब लोग मरे जा रहे थे भस्मांकुर, और उनके परिजन तालाब की मछलियों की तरह तड़फड़ा रहे थे, है ना। और फिर खिचड़ी विप्लव देखा हमने। फिर प्यार वाली लिखते हैं, तुमने कहा था हजार हजार बाहों वाली पुरानी ज्योतियों के कोरस। देखिए मैं आपको बताता हूं कैसे याद किया जाता है। याद ऐसे किया जाता है, कि इन्होंने बताया, इन्होंने बताया सबसे पहले क्या लिखते हैं, युगधारा। और कोई भी युगधारा उस समय उन्नीस सौ तिरपन में युगधारा लिखते हैं, तो युगधारा बहुत अच्छी थी, सतरंगे पंखों वाली थी। सतरंगे पंखों वाली मतलब विविध भांति की अच्छी खुशी सब थी, सतरंगे पंखों वाली। तभी क्या होता है भैया, <clears throat> तभी युद्ध होने लगता है। युद्ध होने का मतलब क्या होता है बताइए? युद्ध होने का मतलब उन्नीस सौ बासठ ना, तो उसमें क्या लिखते हैं बताओ? प्यासी पथराई आंखें, प्यासी पथराई आंखें, प्यासी पथराई आंखें, प्यासी पथराई आंखें क्यों लिखते हैं? भस्मांकुर, सब लोग भस्म हुए जा रहे थे, भस्मांकुर, है ना। और तालाब की मछलियों की तरह तड़प रहे थे, तालाब की मछलियां, तालाब की मछलियां। और खिचड़ी विप्लव देखा हमने, क्या देखा? खिचड़ी विप्लव देखा हमने। फिर तुमने कहा था, फिर तुमने कहा था हजार हजार बाहों वाली पुरानी ज्योतियों के कोरस। फिर से देखिए आप, सबसे पहले युगधारा लिखते हैं, सतरंगे पंखों वाली। फिर बासठ में प्यासी पथराई आंखें युद्ध पर लिखते हैं, सब भस्म हो रहे थे। इकहत्तर में तालाब की मछलियों की तरह सब तड़फड़ा रहे थे मर मर के, कहते हैं यार ये तो खिचड़ी विप्लव देखा हमने। फिर उसके बाद तीन रचनाएं प्यार की, तुमने कहा था हजार हजार बाहों वाले पुरानी ज्योतियों के कोरस। अच्छा, अभी उसी पर बात हो रही, कौन निगेटिव सोच रहा है कौन पॉजिटिव सोच रहा है, हाँ या ना? तो कैसे युगधा युगधारा, सतरंगी पंखों वाली, और सतरंगी पंखों वाले के बाद प्यासी पथराई आंखें, भस्मांकुर, है ना, खिचड़ी विप्लव देखा हमने, और खिचड़ी विप्लव देखा हमने, तालाब की मछलियाँ, और तुमने कहा था हजार हजार बाहों वाली पुरानी जूतियों के कोरस, हो गया याद, बढ़ो आगे, पूछा जाएगा, ठीक है। <clears throat> आगे सब याद करा दूंगा आपको। नागार्जुन का जो भस्मांकुर है ना, भस्मांकुर, भस्मांकुर एक खंडकाव्य है जो बरवे छंद पर है। किस पर है? बरवे छंद पर है। याद हुआ कि नहीं याद हुआ? बरवे छंद पर है। किस पर है? बरवे छंद पर। हाँ या ना? हाँ या ना? हाँ या ना? जितनी मेहनत मैं आपके लिए करता हूं ना, शायद ही कोई करेगा, है ना। हेमंती ठीक हो आप? अच्छा, और आगे <clears throat> भस्मांकुर एक खंड काव्य है। चाय पियोगे आप लोग? भस्मांकुर एक खंड काव्य है जो बरवे छंद पर है। मैथिली भाषा में पत्रहीन नग्नगास शीर्षक से काव्य लिखा। अभी पूरा गद्य पड़ा हुआ है और इसमें बावन कविताएं संकलित हैं। इस पर उन्नीस सौ अड़सठ में साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला इनको। नागार्जुन की एक कविता है प्रतिहिंसा ही अस्थायी भाव, जिसके संदर्भ में लिखा है नागार्जुन साहित्य का मैनिफेस्टो। मैनिफेस्टो मतलब मूल एजेंडा, मूल तथ्य जिसको कहा जाता है उसे कहते हैं। अच्छा लग रहा है आपको ना? चलिए अली, हम्म। <clears throat> अच्छा, और आप आगे बढ़िए। तो तार सप्तक के कवियों का क्रम हम याद करते हैं। देखो कितना फिल्टर, कितना अच्छा लग रहा है। आप बताइए कितना बढ़िया मैटर है। मैटर अच्छा कि नहीं मैटर अच्छा, आप खुद बताइए। क्या इसमें से कोई एग्जाम दो, आप मुझे ये बताइए। अभी हम लोग काव्य पे चल रहे हैं, अभी मैं गद्य पे आऊंगा। काव्य और गद्य पे ऐसा एग्जाम बता दीजिए जिसमें मोस्टली प्रश्न आ जाए। सोचो, आप याद करते तो आपको समय भी लगता, वो भी होता। तो ये बहुत अच्छी क्लास है। ये यूट्यूब इतिहास की ना, जो मैंने बारह बारह घंटे दो मैराथन ली ना, ये यूट्यूब इतिहास की सबसे यूनिक क्लासेज हैं, कोई नहीं लिया अभी तक। <clears throat> चाय पीना है? अभी मंगाता हूँ चाय, मैं फोन करता हूँ, चाय मंगवाता हूँ। सचिन से बोलूँगा, देखो कैसे बोलता है वो, बोलना मत तुम लोग, है ना। अभी देखो, चलिए तार सप्तक के कवियों का क्रम आपको बताता हूँ। तार सप्तक कवियों का क्रम, एक मिनट रुकना, देखना भी। मतलब यहीं आ रहा होगा वो, फोन नहीं उठाया, यहीं आ रहा होगा। चलिए चलो, तो तार सप्तक में चार सप्तक हैं, है ना, चार सप्तक हैं, चार सप्तक हैं। कितने सप्तक हैं? चार सप्तक हैं, है ना। कितने सप्तक हैं? चार। एक है तार सप्तक, एक का नाम है तार सप्तक। ये क्रम भी पूछा जाता है। तार सप्तक 1943, 1943। फिर तार सप्तक बाद दूसरा सप्तक, फिर क्या है दूसरा सप्तक। दूसरा सप्तक आप देखोगे तो उन्नीस सौ इक्यावन, आठ साल बाद। फिर उसके बाद तीसरा सप्तक है, तीसरा के बाद तार सप्तक नहीं, तीसरा सप्तक है। और जो तीसरा सप्तक है ये है उन्नीस सौ उनसठ, आठ साल बाद। फिर चौथा सप्तक, और ये जो चौथा सप्तक है, ये जो चौथा सप्तक है ये आपका है उन्नीस सौ उन्यासी, सेवन नाइन, उन्नीस सौ उन्यासी। ठीक है नहीं? ठीक है, फोन में नहीं उठाया हो। हम्म तो दूसरी बात अगर मैं देखूं आपसे बताऊं तो तार सप्तक में मैंने ट्रिक बनाई थी। पहली ट्रिक थी गजा नेमी भारत प्रभा गिरिजा। पहली ट्रिक क्या थी? गजा नेमी भारत, गजा नेमी भारत, भारत का नाम गज की तरह विशाल है। गजा नेमी भारत प्रभा और गिरिजा, प्रभा और गिरिजा। फिर अज्ञेय और रामविलास शर्मा, अज्ञेय और रामविलास शर्मा।
दूसरा सप्तक अगर मैं बात करूं, किसकी बात करूं, दूसरे सप्तक की बात करूं, तो दूसरा सप्तक जानते हैं क्या होगा बताओ। अगर दूसरे सप्तक की बात करें, गजानन भारत प्रभा गिरिजा अज्ञेय रामविलास शर्मा। अगर मैं दूसरे सप्तक की बात करूं तो दूसरा सप्तक जो होगा वो क्या होगा? मैंने दूसरा सप्तक बताया, शेर पर सवार होकर, शेर पर सवार होकर भवानी शकुंतला आती हैं। भवानी शकुंतला आती हैं किससे मिलने? हरि से मिलने। और वो हरि कौन है? वो धर्म के नरेश हैं। अरे भाई साहब नाम क्या है? तो रघुवीर नाम है। तीसरा सप्तक मैंने आपको बताया था कि एक नाम है कुंवर नारायण। तो कुंवर नारायण जो है कीर्ति पाने के लिए और क्या पाने के लिए? विजय पाने के लिए। कीर्ति और विजय पाने के लिए अपने मित्र मदन के साथ कहाँ जाते हैं? प्रयाग जाते हैं। और कहाँ जाते हैं? केदार जाते हैं। वहां उनको सब कुछ मिल जाता है, यानी सरस्वती दयाल सक्सेना। और ये है अरासन ससुरा। चौथा मैंने बताया था अरासन ससुरा। अब आप ठीक देखिए, मैं आपको बताता हूं। गजानन माधव मुक्तिबोध, नेमीचंद्र जैन, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे, गिरिजा कुमार माथुर, अज्ञेय रामविलास शर्मा, शमशेर बहादुर सिंह, भवानी प्रसाद, शकुंतला माथुर, हरिनारायण व्यास, धर्मवीर भारती, नरेश मेहता, रघुवीर सहाय। तीसरे में कुंवर नारायण, कीर्ति चौधरी, विजय देवनारायण शाही, मदन वात्स्यायन, प्रयाग शुक्ल, केदारनाथ सिंह और सरस्वती दयाल सक्सेना। चौथे में अवधेश। ये देखो, याद हुआ कि नहीं याद हुआ? याद हुआ या नहीं याद हुआ? हम्म अब देखो यहाँ पे, यहाँ देखो सबसे पहले में तो गजानन भारत में क्या देखोगे? अज्ञेय राम विलास शर्मा, गजानन भारत, गजानन माधव मुक्तिबोध, नेमीचंद्र जैन है, गजानन भारत भूषण अग्रवाल, प्रभा कर्माचवे, गिरिजा कुमार माथुर। ये आपका क्लियर हो गया। और आप वापस आएंगे और आगे बढ़ेंगे तो शेर पर सवार होकर भवानी शकुंतला, शमशेर भवानी शकुंतला माथुर हरि से मिलने आती हैं, जो कौन है? नरेश हैं, धर्म के नरेश हैं, रघुवीर सहाय। और अगर तीसरा तीसरे नंबर की बात करूं, तीसरा सप्तक, तो मैंने कुंवर नारायण की बात की। कुंवर क्या चाहते हैं? कुंवर क्या चाहते हैं बताइए? कीर्ति चाहते हैं, और क्या चाहते हैं? विजय चाहते हैं। इसके लिए अपने दोस्त मदन के साथ प्रयाग जाते हैं और केदार जाते हैं, उन्हें सब कुछ मिल जाता, सरस्वती दयाल सक्सेना। बताओ कितना बढ़िया याद कराया आपको, है ना? और ना आए तो बताना प्रश्न है कि नहीं। <clears throat> अब आप और आगे बढ़िए, चौथा सप्तक अरासन ससुरा। अरासन मतलब अवधेश कुमार, राजकुमार, स्वदेश भारती, अरासन नंद किशोर। अरासन ससुरा का मतलब सुमन राजे, श्रीराम वर्मा, राजेंद्र किशोर। और प्रयोगवाद का प्रवर्तन करने का श्रेय सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को जाता है। रामविलास शर्मा ने क्या लिखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरनेट खत्म होने लगा है। रामविलास शर्मा ने क्या लिखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। <clears throat> रामविलास शर्मा ने क्या लिखा है, बहुत इंपॉर्टेंट, आपको देखना चाहिए। कहते हैं प्रयोगवादी कविता, प्रयोगवादी कविता युग से उत्पन्न अनास्था, शंका, घुटन, कुंठा, भगनासा, इनमें से नए पथ के अन्वेषण, अन्वेषण मतलब खोज, इसकी व्याकुल भावना दिखाई पड़ती है। ये कवि नए मार्ग के अनुसंधान करने के लिए व्याकुल है। रामविलास शर्मा का कथन है, पूछा जाएगा प्रयोगवादी कविता के बारे में। तो प्रयोगवादी कविता युग से उत्पन्न अनास्था, शंका, घुटन, कुंठा। तो एक काम करता हूँ, काव्य आज, आज कराता हूँ, सुबह कराऊंगा उसको गद्य को, है ना, सुबह गद्य को करा जाए, क्या कहते हो आप? सुबह गद्य ना। चलिए आगे बढ़िए, आगे आप बढ़ेंगे। प्रयोगवादी प्रमुख प्रवृत्तियां क्या हैं, तो ये भी पूछा जाएगा। प्रयोगवाद जो है ना, प्रगतिवाद के बाद प्रयोगवाद, तो इसमें अहंग प्रवृत्ति का प्राधान्य है, मतलब अहंगवादी प्रवृत्तियां आ जाती हैं काफी ज्यादा मात्रा में। यथार्थवाद का आग्रह, यथार्थवाद तो है ही, और निराशावाद भी आ जाता है प्रगति प्रयोगवाद प्रगतिवाद में। किसमें हम लोग पढ़े? प्रयोगवाद में। और बौद्धिकता का प्राधान्यता है। उपमानों की नवीनता, कहते हैं ये उपमान मैले हो गए, देवता कर गए, इससे कुछ साधारण विषयों का निरूपण और भाषा का प्रयोग। प्रयोगवाद फ्रायड के दर्शन से प्रभावित, ये प्रयोगवाद के। जबकि प्रगतिवाद की अगर मैं बात करूं तो प्रगतिवाद किसकी बात करता है? जनसाधारण की बात करता है, लोगों की बात करता है, और वो कहता है जो कार्य सर्वहारा वर्ग में नहीं, जो कविता वो हमारे हित की नहीं है। यहाँ पे अहंवादी की तरफ बढ़ती चली जाती है, शब्दों में जटिलता बढ़ती चली जाती है, इसीलिए इसका पतन हो गया। <clears throat> अच्छा, प्रयोगवाद में किसने किसने कहा है? प्रयोगवाद शैलीगत विद्रोह है, डॉक्टर नगेंद्र ने कहा है। प्रयोगवाद दृष्टिकोण दृष्टिकोण का अनुसंधान है, केसरी कुमार ने कहा है। प्रयोग कलात्मक अनुभव का क्षण है, रघुवीर सहाय ने कहा है। समाज के हित में जैसी क्रांति का सतत प्रक्रिया काम है, वैसे ही रचना के हित में प्रयोग के राम स्वरूप चतुर्वेदी। कैसे याद करोगे? शैलीगत विद्रोह डॉक्टर नगेंद्र, दृष्टिकोण का अनुसंधान केसरी कुमार, प्रयोग कलात्मक अनुभव रघुवीर सहाय। अब याद कैसे करोगे? देखो, विद्रोह नागेंद्र, शैलीगत विद्रोह नगेंद्र, इसको ऐसे याद करोगे, मतलब कालिया नाग बड़ा विद्रोह कर दिया था नाग, है ना, तो बड़ा विद्रोह कर दिया था, नाग ने विद्रोह किया था तभी तो कालिया नाग को मारे थे, मतलब सबको परेशान कर रहा था। और अनुसंधान केसरी कुमार, केसरी कुमार यानी हनुमान जी अनुसंधान कर रहे थे, सूर्य भगवान को लील लिए, अनुसंधान केसरी कुमार। कलात्मक अनुभव रघुवीर, रघुवीर यानी भगवान राम के पास सारी कलाएं थी, युद्ध कला, तो कलात्मक अनुभव रघुवीर सहाय। और राम स्वरूप क्या, समाज के हित में जैसी क्रांति का सतत प्रक्रिया काम में, वैसे रचना के हित में, यानी समाज हित और रचना हित दोनों राम स्वरूप भगवान राम समाज के हित और रचना के हित करते ही करते हैं। पीडीएफ भेज दूंगा, बिल्कुल भेज दूंगा, अभी टेलीग्राम पे तुरंत भेज दूंगा, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हमारा चैनल एक लाख होने वाला है, आप लोग थोड़ा सा परिश्रम कर दोगे तो हो जाएगा, नहीं करोगे तो नहीं होगा, करते ही नहीं हो। अब आइए अज्ञेय की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? अज्ञेय की बात करते हैं। छुट्टी कर दूं क्या? सोना है आपको? सोना है? सोना है?
हम्म तो अब आप आइए देखो, मैंने अज्ञेय की रचना को इतने बेहतरीन तरीके से याद करा दूंगा। तो अज्ञेय लिखते हैं, सबसे पहले दूत आते हैं। दूत आने का मतलब क्या होता है? कोई न कोई समाचार आया है, दूत को रोका नहीं जाता, दूत को डायरेक्ट भेज दिया जाता है। तो जब दूत आते हैं तो क्या होती है? चिंता होती है। दूत आकर इत्तला करता है, दूत आते हैं चिंता होती, इत्तला करता है वह यार मामला गंभीर है। तो ये बेचारे घास पर निकल के जाकर क्षण भर सोचते हैं क्या किया जाए। थोड़ी देर बाद ऊर्जा आती है, कहते हैं बावरा अहेरी, ओ बावरा अहेरी, निकाल इंद्रधनुष, आओ करुणा प्रभाव में, करुणा प्रभाव बाहर निकलो। तो बाहर वो आंगन के पार द्वार आता है, है ना। फिर उसे क्या करते हैं, उसे नाव में बैठा के लेके चले जाते हैं, कितनी नाव में कितनी बार ना। यहां तक लिखने के बाद प्रेम वाले चले आओ, फिर बाहर चले जाते हैं, जाते हैं घूमने, तो नाव पकड़ते हैं, कितनी नाव में कितनी बार, यानी नाव में कितनी बार उसे लेके गए हैं, क्योंकि ये उसे जानते हैं, है ना। और सागर घुमाते हैं, सागर मुद्रा में कहते हैं पहले मैं सन्नाटा बुनता था, कम बोलते थे, लेकिन अब ज्यादा ही हो गया अपनों से प्यार। नदी की बांक छाया के नीचे बैठकर बातें करते हैं, कहते हैं ऐसा कोई घर देखा आपने, हो गया। बताओ, दूत आते हैं, चिंता बढ़ती है, इतने लम हरी घास पर छड़ भर बावरा हेरी इंद्रधनुष रौदे हुए आंगन के पार, अरे वो करो याद हो गया। देखो हाँ, पीडीएफ सेंड कर दूंगा क्लास खत्म होते हैं। अब आप आइए अस्तित्ववाद में आस्था रखने वाले। अज्ञेय को प्रयोगवाद तथा नई कविता का शलाका पुरुष कहा जाता है, और निराला को किसका कहा जाता है? छायावाद का। अज्ञेय की चर्चित कविताएं असाध्य बीड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है, कलगी बाजरे की बहुत इंपॉर्टेंट है, सांप भी इंपॉर्टेंट है, सांप तुम सब तो हुए नहीं, नदी के दीप भी, हरी घास पर क्षण भर, जितना तुम्हारा सच है उतना ही कहो, मौन भी अभिव्यंजना है, पूछा जाता है, यह दीप अकेला, शब्द और सत्य। सड़सठ बार ले गए थे, अरे भाई साहब। असाध्य बीड़ा लंबी कविता है, अहंग का विसर्जन इसका भाव है। मुक्तिबोध का नाम गजानन माधव मुक्तिबोध है, इन्हें गहन अनुभूति और तीव्र इंद्रियबोध का कवि कहा जाता है। और मुक्तिबोध की कविताएं चांद का मुँह टेढ़ा उन्नीस सौ चौसठ और भूरी भूरी खाक धूल इंपॉर्टेंट है। मुक्तिबोध की चर्चित कविताएं कौन सी हैं? अंधेरे में ब्रह्मराक्षस और भूल गलती बहुत पूछी जाती है। अंधेरे का प्रकाशन कल्पना उन्नीस सौ चौसठ में आशंका के द्वीप अंधेरे में नाम से हुआ था। रामस्वरूप चतुर्वेदी ने क्या क्या लिखा है इसको आपको देखना चाहिए, ना तो हमको कोई पानी देने वाला है, ना तो हमको कोई चाय देने वाला है। दो मिनट बैठ जाता हूँ, क्या कहते हो, बैठ जाऊँ कि नहीं बैठ? अरे भाई साहब, हम्म? अरे पीडीएफ अभी सेंड कर देता हूँ, एक पीडीएफ तो अभी सेंड कर देता हूँ, पता नहीं पंकज मुझे भेजे कि नहीं, अभी सेंड कर दूंगा यार, क्लास खत्म होते सेंड कर दूंगा। बताओ दो पंक्तियां सुना दूं। शलाका एक प्रतीक है गायत्री, मतलब एक जैसे होता नहीं वो, वो जैन में एक साधु थे, महान व्यक्ति थे, उन उन्हीं को शायद कहा जाता है शलाका। जैसे जो प्रसिद्ध होते हैं जिनका वो हो जाता है ना, तो मतलब अपने युग के प्रवर्तक होते हैं वैसे। तो दो पंक्तियां सुना दूं? हम्म, दो पंक्तियां सुनोगे आप लोग? हम्म, इतना ही रखूं, बाकी सुबह कराऊं? सुबह साढ़े बारह बजे करा दूं इसको? साढ़े बारह बजे और भी तो क्लासेज हैं, एक ही दिन बचा हुआ है। चलो अभी और लपेट देते हैं, अभी जाना मत आप लोग, है ना, अभी जाना नहीं। दो पंक्तियां सुना देता हूँ भजन। यही सब वेद कहते हैं, यही सब ग्रंथ गाते हैं, न जाने कौन से गुण पर दया निधि रीझ जाते हैं। न रोए बन गमन में वे पिता की वेदनाओं में, वहीं पक्षी को लेकर के गोद में आंसू बहाते हैं। न जाने कौन से गुण पर दया निधि रीझ जाते हैं। नहीं स्वीकार करते हैं निमंत्रण नृप दुर्योधन का, विदुर के घर पे जा कर के भोग छिलके का लगाते हैं। न जाने कौन से गुण पर दया निधि रीझ जाते हैं। Thank you so much. आइए फिर शुरुआत करता हूँ। कोई मेरा फोन ही नहीं उठा रहे, बताओ। चलो पढ़ लेते हैं, भी क्या याद करोगे हैं। हम्म, तो बात करते हैं यहाँ से। आदिल चाचू भी आए हैं। पूजा कोहली कैसी हो? चलिए तो बात करते हैं मुक्तिबोध की चर्चित कविताएं हो गई। अच्छा, राम स्वरूप चतुर्वेदी ने जो लिखा उसको ध्यान से देखिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि राम स्वरूप चतुर्वेदी ने लिखा मुक्तिबोध का काव्य संकलन चाँद का मुंह टेढ़ा है, एक बड़े कलाकार की स्केच बुक है। एक बड़े कलाकार की क्या है? स्केच बुक है।
है ना। उसके बाद अंधेरे में एक लंबी कविता है। अंधेरे में क्या है? एक लंबी कविता है। विभिन्न आलोचकों ने इसे विभिन्न दृष्टिकोण से शमशेर बहादुर सिंह, यह है ना, अंधेरे में एक लंबी कविता, विभिन्न आलोचकों ने इसे विभिन्न दृष्टिकोण से कहा है। शमशेर बहादुर सिंह, यह कविता देश के आधुनिक जन इतिहास का स्वतंत्रता का दहकता दस्तावेज है। शमशेर ने दहकता इस्पाती दस्तावेज कहा है, है ना। देखो दोनों चीजें देखो, रामस्वरूप चतुर्वेदी ने काव्य संकलन चांद का मुँह टेढ़ा को बड़े कलाकार की स्केच बुक कहा है, और अंधेरे में कविता आलोचकों के विभिन्न दृष्टिकोण से शमशेर बहादुर सिंह ने क्या कहा है? दहकता इस्पाती दस्तावेज कहा है, है ना। ये देखो ये है, मतलब इस्पाती दस्तावेज किसने कहा है? शमशेर बहादुर ने। रामविलास शर्मा ने अपराध भावना का अनुसंधान कहा है। नामवर ने नाम अपने अस्मिता की खोज चाहता है, कहते हैं हमारा नाम हो जाए, नामवर अस्मिता की खोज। रामविलास अपराध भावना का अनुसंधान, इंद्रनाथ मदान आत्म संशोधन का अनुसंधान, निर्मला जैन अंतस्थल का विप्लव, प्रभाकर माचवे लावा, रामविलास शर्मा आरक्षित जीवन की कविता, आरक्षित जीवन की कविता। रामस्वरूप चतुर्वेदी और क्या कहते हैं? रामस्वरूप चतुर्वेदी कहते हैं कि अंधेरे में के लंबे खंडों में कवि की समस्या है समाज के उत्थान पतन और आंदोलन के बीच अपनी रचना प्रेरक तत्वों का विज्ञान। यानी अंधेरे में के जो लंबे खंड हैं, कवि की समस्या है समाज के उत्थान पतन और आंदोलन। तो राम जो है समाज के उत्थान पतन और आंदोलन के लिए ही जन्म लिए थे। हो गया। मुक्तिबोध अंधेरे में कविता रचना फैंटेसी की है। मुक्तिबोध फैंटेसी ने, मुक्तिबोध ने क्या कहा है? मुक्तिबोध ने अंधेरे में कविता की रचना फैंटेसी की है। मुक्तिबोध ने फैंटेसी के निम्न ढंग से परिभाषित किया। फैंटेसी की बात क्या क्या कहा? हम्म, एक बार मैं फोन कर लेता हूँ, चाय पीने का मन कर रहा है एक बार, तो फिर पढ़ाता हूँ, फोन में नहीं उठा रहा है। तो हमारा भांजा जो है वो भी, रुक जाओ फोन कर लेता हूँ। देखो फोन उठा रहा है,
आपके द्वारा डायल किया
डायल किया गया नंबर तो बस बेस्ट फोन। माता जी के पास फोन करता हूँ, रुको माता जी के पास देखता हूँ पहचानते हैं। अरे रुको तो थोड़ी देर,
आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है।
कोई सुन ही नहीं रहा। तुम्हारा फोन कहाँ है? फोन तो किया था।
दोनों पर कहाँ लगा?
मम्मी कहाँ है?
बच्चे बोल रहे हैं सचिन बहुत बढ़िया चाय बनाता है। आ, सुनो सुनो, इधर आओ इधर आओ। नहीं उनको रहने दो, उनको लेटे रहने दो। बच्चे बोल रहे हैं स्टूडेंट सचिन, अब दूध भी नहीं पिया मैं आज, दूध कहाँ है मेरा? अच्छा चाय मत बनाओ, दूध ही लाओ। दूध दे सकते हो कि नहीं? और कल तुम चले जाना हमारा घर छोड़ के। चाय नहीं बना सकता, बताओ कैसा भांजा है, तुम्हारा घर है। अच्छा लाओ दूध पिलाओ भाई। <laughs> बताओ, मुक्तिबोध ने अंधेरे में कविता की रचना फैंटेसी में की है। मुक्तिबोध ने फैंटेसी को निम्न ढंग से परिभाषित किया है। ज्ञान गर्भ फैंटेसी द्वारा सार रूप में जीवन की पुनर्रचना करता है। पहला इन्होंने क्या, ज्ञान गर्भ जो फैंटेसी, फैंटेसी मतलब एक जादुई टाइप में है ना, काल्पनिक। तो फैंटेसी के अंतर्गत भाव पक्ष प्रधान और विभाव पक्ष गौड़ होता है। ये थोड़ा सा फैंटेसी को समझिए, बाकी आगे बढ़िए, इतना फैंटेसी के चक्कर में आप मत पड़िए। अरे मेरा घर बताओ यार, बताओ भाई साहब बताओ, अपना भांजे नहीं सुन रहा है। अच्छा, शमशेर बहादुर सिंह प्रेम और सौंदर्य के कवि हैं। शमशेर बहादुर सिंह की प्रमुख काव्य संग्रह देखो, शमशेर को कुछ कविताएं, कुछ और कविताएं, चुका भी नहीं हूं मैं, है ना, और बात बोलेगी काल तो उससे होड़ है, है ना, ये सब पूछी जाती हैं आपसे। अच्छा, एक तो ये समझिए किसने क्या कहा। अज्ञेय साहब ने कहा शमशेर को कवियों का कवि का है, मलयज ने मूड्स का कवि कहा है। मलयज ने किसका कवि कहा है? मूड्स का कवि कहा है। tgt pgt के लिए रामबाण है। tgt pgt वालों को चाहिए मेरे खाते में पंद्रह पंद्रह हजार डाल दे इसी क्लास को देखते हुए अनुदान, क्योंकि इतनी बढ़िया क्लास है पूछो मत। तो अज्ञेय रामविलास, अज्ञेय जो है शमशेर बहादुर, शमशेर कवियों के कवि हैं। मलयज जो है शमशेर मूड्स के कवि हैं। सचिन देखो मामा के यहाँ बहुत रोप से रहता है, सर अब बेटा पैदा करो, मतलब अब चाय बनाने के लिए मैं बेटा पैदा करूं। इनका कहने का मतलब है कि अब मैं जो है चाय बनाने के लिए बेटा पैदा करूं, नहीं, अब मुझे चाय अभी पीनी है, बेटा पैदा करने में तो समय लगता है ना, मतलब कम से कम नौ महीने तो प्रोसेस में लगता है, नौ महीने तो प्रोसेस में, नौ महीने से पहले प्रोसेस किया जाता है, प्रोसेस पहले होता है, फिर नौ महीने उसकी जांच पड़ताल चलती है डॉक्टर के यहाँ, फिर नौ महीने के बाद उसका जन्म होता है, फिर वो बड़ा होगा पांच, मतलब आप ये कहना चाहते हैं सर आपको जो चाय मिलेगी वो मिलेगी, और वो भी बेटा पता नहीं बनाएगा कि नहीं बनाएगा। जब भांजा मेरा इतना रोबदार है, पता नहीं बेटा अपनी माँ को पड़ जाए, माँ एकदम खूंखार हो तब भाई साहब हैं। तो अज्ञेय जो है शमशेर कवियों के कवि हैं, मलयज शमशेर मोड़ के कवि हैं, किसी विजन के नहीं है। अज्ञेय ने क्या कहा है? कवियों के कवि हैं, और मलयज ने क्या कहा है? शमशेर मूड्स के कवि हैं, हैं, ठीक है।
और आप आगे बढ़िए। उसके बाद देखिए मुक्तिबोध। अगर मैं बात करूं मुक्तिबोध की, तो शमशेर की आत्मा ने अपनी अभिव्यक्ति की एक प्रभावशाली, मुक्तिबोध ने कहा कि शमशेर की आत्मा ने अपनी अभिव्यक्ति के एक प्रभावशाली भवन अपने हाथों तैयार किया और उस भवन से जाने से डर लगता है। अब मुक्तिबोध की रचना अंधेरे में है, अंधेरे में जाने से डर लगता है, तो वही चीज यहाँ पे भी आप कर लीजिए, वही चीज आप यहाँ पे भी कर लेंगे। क्या कर लेंगे बताइए? वही चीज मुक्तिबोध क्या है कि कहते हैं अभिव्यक्ति की एक प्रभावशाली भवन है और उसमें जाने से डर लगता है। और इधर इन्होंने क्या कहा, अज्ञेय ने क्या कहा, कवियों के कवि हैं। मलयज ने क्या कहा, मूड्स के कवि हैं, विजन के नहीं, मतलब कोई लक्ष्य नहीं, मूडी कवि हैं। और उसके बाद मुक्तिबोध ने दूसरा क्या कहा, मूल मनोवृत्ति एक इंप्रेशनिस्ट चित्रकार की है इनकी, इंप्रेशनिस्ट मतलब इंप्रेशन डालने वाला चित्रकार। और मुक्तिबोध ने प्रणय जीवन का प्रसंगवादी रसवादी भी कहा है। विष्णु खरे ने शमशेर की शमशेरियत कहा है। रामचंद्र तिवारी शमशेर का गद्य हिंदी का जाति गद्य है। अब रामचंद्र तिवारी ने गद्य का इतिहास लिखा है, हिंदी गद्य साहित्य, तो गद्य वाला इनका याद कर लो, शमशेर का गद्य हिंदी का जाति गद्य है, बात खत्म। देखो कितना बढ़िया याद हो रहा है, है नहीं? हाँ या ना? तनुप्रिया <laughs> आज वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों बातें क्लास में चल रही मुझे लग रहा है, है कि नहीं? आज मुझे लगता है वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन दोनों क्लासें चल रही है, दोनों बातें चल रही क्लास में। देख रहा हूँ लड़के भटक गए, रात का मौसम में मुझे लगता है माहौल गर्म हो गया है। एकदम चुप हो जाओ, राम राम जपो, है ना, एकदम चुप हो जाओ, एकदम हनुमान जी को मन में याद करो। ये क्या तुम लोग गंदी गंदी बातें कर रहे हो? हाँ चलिए, तो रामचंद्र तिवारी देखिए शमशेर का जो गद्य है वो हिंदी का जाति गद्य है। राम स्वरूप चतुर्वेदी कहते हैं भाषा में बोलचाल के गद्य का लहजा और लय में संगीत का चरम अमूर्तमन अमूर्तन, इन दो परस्पर प्रतिरोधी मन स्थितियों को कला साधती है। तो रामस्वरूप चतुर्वेदी आप देखिए शमशेर का गद्य साहित्य है या नहीं है? हाँ या ना? तुमको भेज दिया जगह के, मैं तो उससे मांगा था, है मम्मी? तुमको जगह भेज दिया?
खुद ही खुद ही लेके आई।
खुद ही लेके नहीं है मम्मी, जगह एक नहीं आपको जगह है, हैं? मम्मी मैं तो नहीं बुलाए मम्मी।
नहीं बस मैं बोला मामा दूध मांगने में ऐसा बोला पूछो ये बोला मैं। तो खुद ही बोली ठीक है चलो।
<laughs> बंद कर दोगे। हमारे विद्यार्थी कुछ भी कर सकते हैं, आप लोग गलत ले रहे हैं, उन्होंने सही बोला होगा, आप लोग गलत ले रहे हैं।
है ना। हो सकता है आपने गलत लिया हो, हर चीज का गलत अर्थ नहीं लिया जाता है कि नहीं। हो सकता है उन्होंने सही बोला हो, आप लोग गलत सोच रहे हो, छोड़ो। चलिए, भवानी प्रसाद मिश्र को सहजता का कवि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सहजता का कवि कहा जाता है। और भवानी प्रसाद मिश्र की जो कविताएं हैं वो आप सतपुड़ा के जंगल जो आपके सिलेबस में है ये पूछी जाती हैं, और गीत और फरोज पूछी जाती हैं। नरेश मेहता के बारे में देखिए, नरेश मेहता का बनपाखी सुनो, बोलने दो चीड़ को, ये भी पूछी जाती है। मेरा एकांत समर्पित एकांत, संशय की एक रात कई बार पूछी गई है। प्रबंध काव्य है महाप्रस्थान, है ना, ये प्रबंध काव्य है, संशय की एक रात, महाप्रस्थान, ठीक है जी। समय देवता शीर्षक इनकी लंबी कविता है जिसमें धरती के विभिन्न भागों की सांस्कृतिक राजनीतिक स्थिति का वर्णन है, समय देवता। थोड़ी देर बैठ जाऊं, निधि नींद आ रही तो सो जाओ, मैं एक मिनट बैठ के, है ना, बस एक मिनट बैठ जाता हूँ, थोड़ा सा रेस्ट कर लेता हूँ, फिर आगे चलता हूँ। हम्म बताओ भाई। हम्म स्टूडियो में रहूंगा, लड़का झूठ नहीं बोल सकता है दीपक। अरे यार इसको चैनल को थोड़ा सा बढ़वाओ, आप लोग बढ़वा ही नहीं रहे हो, बढ़वा ही नहीं रहे हो। हम्म बताओ, हाँ या ना? <laughs> चलें, भागना मत, भागने लगे, बस एक मिनट में चलता हूं, एक मिनट में। हम्म बस एक मिनट में चलता हूं, स्टार्ट करता हूं।
बस तुरंत चलता हूँ। हाँ बिल्कुल देवयानी, बिल्कुल होगा। हरप्रिया कैसी हो आप? चलें थोड़ी देर जग लो, एक एक दिन की बात है ना, दो रातें बची हैं, एक कल और एक आज ना। <clears throat> सुबह बता रहा हूं, सुबह छह बजे क्लास होगी, सुबह छह बजे से क्लास होगी, सुबह छह बजे से क्लास होगी, है ना, सुबह छह बजे से क्लास होगी। इस पे आ जाओ धर्मवीर भारती पे। और अगर मैं धर्मवीर भारती की बात करूं तो ये प्रेम के कवि हैं, ठंडा लोहा कई बार पूछी गई है, अंधा युग तो पूछी ही जाती रहती है, आपके सिलेबस में है। कनुप्रिया भी सात गीत वर्ष है ना, तो कनुप्रिया में राधा और कृष्ण के प्रेम का वर्णन है। देशांतर में विदेशी कविताओं का संग्रह है। प्रेमत्व गाथा लंबी कविता है। प्रेमत्व जो है ना एक यूनानी पौराणिक पुरुष है, मदन वात्स्यायन का, मदन वात्स्यायन छोड़ो, ये हो गया काव्य कंप्लीट। अब आइए गद्य पे चलते हैं। किस पर चलते हैं? अब आइए गद्य पे चलते हैं। इसमें कुछ और था लेकिन इन लोगों ने छोड़ दिया है ना, फोटो खींचने में छोड़ दिया इन लोगों ने, इसमें कुछ और था। अब आइए गद्य पे चलते हैं। कहाँ चलते हैं? गद्य पे चलते हैं, ठीक है। अब गद्य पे चलते हैं, ठीक है जी, गद्य पे चलते हैं। तो ठीक हो सब लोग ना, स्टार्ट किया जाए गद्य को। अब हम लोग गद्य से शुरुआत करेंगे नाटक से। अभी हमको नाटक पढ़ना है, उपन्यास पढ़ना है, कहानी पढ़ना है, निबंध पढ़ना है, आलोचना पढ़ना है। गद्य बड़ा कठिन और गद्य बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। गद्य से बहुत सारे प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे। एसी चलाना चाह रहा हूं, गर्मी लग रही है, है ना। सचिन एक मिनट रुक जाओ, तो गर्मी लग रही है यार, पता नहीं दूध पी लिए गर्मी लग रही है। बेटा एसी वाली रिमोट दे दो और उसमें सेल लगा दो, देखो कोई इधर उधर लगा के देखो। ये तो उधर वाली है, ये तो उ-, मेरे रूम वाली है ना।
हाँ यही है। हाँ हाँ वो भी है।
पंखा फुल कर दो।
हम्म अच्छा पंखा थोड़ा और तेज कर दो। चलो वगैरह है कि नहीं? चला ही नहीं यार, चलो पंखा और तेज कर दो।
दूसरे वाले से ले दूसरे वाले से
हम्म उसमें भी सेल नहीं, दोनों एसी का सेल निकाल के इसमें लगा लिया तो मैं पढ़ाने वाले में माइक में बंद कर दो। हम्म चलिए आइए शुरुआत करता हूँ भाई। <clears throat> आइए शुरुआत। गद्दा भी करा देता हूँ, क्या करोगे सुबह? अभी करा देता हूँ, है ना, अभी करा देता हूँ। आप लोग भी मूड में हैं, हम भी मूड में हैं। सबसे पहले भारतेंदु की मौलिक नाटक देखिए। अब देखो दो तरीके से प्रश्न पूछेगा नाटक से, एक तो भारतेंदु के नाटक का क्रम पूछेगा, दूसरा मौलिक या अनुदित पूछ सकता है, दूसरा मौलिक पूछ सकता है या अनुदित पूछ सकता है, मौलिक या अनुदित पूछ सकता है, पूछ सकता है कि नहीं पूछ सकता बताइए। दोनों तरीके से प्रश्न आपसे पूछ सकता है, मौलिक या अनुदित पूछ सकता है, दूसरा क्या पूछ सकता है, क्रम पूछ सकता है। तो एक बार जल्दी से आप लोग आ जाओ, मैं आपको समझाता हूं, <clears throat> है ना। चलिए अली बताओ, सबसे पहले मैंने आपको मौलिक नाटक में क्या बताया था? ये मौलिक नाटक है। मौलिक नाटक में क्या बताया था भाई? मौलिक नाटक में क्या बताया था? मौलिक नाटक में क्या बताया था? <clears throat> मौलिक नाटक क्या बताया था? बीबी प्रेमचंद की। मैंने आपको मौलिक नाटक बताया था बीबी प्रेमचंद की। क्या बताया था मैंने? मौलिक नाटक बताया था बीबी प्रेमचंद्र की। बीबी किसकी? बीबी प्रेमचंद्र की। बीबी प्रेमचंद की भारत की दुर्दशा देखकर, भारत की दुर्दशा देखकर कहां जाती? नील देवी के पास जाती है, नील देवी के पास जाती है और वहां और देखते कि यहाँ भी और अंधेर नगरी मची हुई है, और फिर वो सती हो जाती है। क्या हो जाती है? सती। यानी बीबी यानी वैदिक हिंसा, हिंसा न भवत और विशेष विस्मोद्यम। बीबी का मतलब ये हो गया प्रेमचंद्र की, यानी प्रेम जोगनी, चंद्र मतलब चंद्रावली। तो भारत की दुर्दशा देखकर नील देवी के पास जाती हैं, वहां अंधेर नगरी देखकर सती हो जाती हैं, सती प्रताप। क्या हो जाती है? सती प्रताप। यही तो बताया था, यही तो बताया था ना। तो बीबी प्रेमचंद की, बीबी प्रेमचंद की भारत की दुर्दशा देखकर कहां जाती हैं? नील देवी के पास जाती हैं, अंधेर नगरी देखती है, वहां सती हो जाती हैं। अब दूसरा मैंने अनुदित बताया था, अनुदित मैंने आपको बताया था ram sir की बीपी, मुझे थोड़ी बीपी की प्रॉब्लम है ही, तो ram sir की बीपी, ram sir की बीपी डायरेक्ट मेंटेन नहीं होगी, दबा कर खाते हैं। क्या खाते हैं? दबा कर खाते हैं, है ना, दबा कर खाते हैं। दबाकर मतलब कुछ भी दबाकर खाते हैं, दबाकर खाते हैं, यही तो आपको बताया था। तो ram sir की बीपी यानी रत्नावली, सर का मतलब रत्नावली, ram sir की बीपी यानी विद्या सुंदर, ram sir मतलब राम अकेली, ram sir की बीपी, बीपी मतलब विद्या सुंदर, पी मतलब पाखंड विडंबन, रत्नावली विद्या सुंदर पाखंड विडंबन डायरेक्ट मेंटेन नहीं होगी। धनंजय विजय मेंटेन मतलब मुद्रा राक्षस, दबा कर खाते हैं। दुर्लभ बंधु, कर मतलब कर्पूर मंजरी, सत्य हरिश्चंद्र और भारत जननी, यही तो बताया था निधि, हाँ या ना? देखो क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी लोग जरूर शेयर कर देना प्लीज। हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूं, एक लाख फोन हो जाएगा, हमको बटन मिल जाएगी, बहुत अच्छा लगेगा। सभी लोग शेयर कर देना प्लीज प्लीज प्लीज, और कर देना भैया सब्सक्राइब भी कर लो, तुमको यहाँ ज्ञान ही मिलेगा, है कि नहीं। आपको लगातार फ्री क्लासेस देता रहता हूँ, साढ़े बारह बजे, साढ़े बारह और रात के नौ बजे फ्री क्लासेस चलती हैं, वो चलती रहेंगी। एक लाख होने में तीन चार हजार कम है, पांच छह हजार ऐसे ही कम है। आप लोग थोड़ा सा जोर लगा दोगे तो हो जाएगा, मजा आ जाएगा। फिर वो बटन देते हैं यार, बटन मिल जाएगी, है कि नहीं। अनअकैडमी की बटन मेरी मिलियन वॉचिंग की रखी हुई है, इसकी नहीं है, तो मुझे कभी कभी वो होता है, आपको दिखा दूं अनअकैडमी पे आ, हिंदी में मुझे मिला हुआ है, है ना, हाँ मुझे ही मिला हुआ था, दिखा देता हूँ, बड़ा अच्छा लगता है, ऊर्जा आ जाती है। कई लोगों ने देखा होगा, कई लोगों ने नहीं। हिंदी में मुझे ही मिली थी ये, है ना। मैंने अनअकैडमी पर बहुत काम किया, शुरुआत से लेके बहुत मेहनत की। ऐसा नहीं कि और एजुकेटर नहीं मेहनत की, लेकिन शुरुआत से मैंने सबसे अत्यधिक मेहनत की। ये देखो, ये ये आप देख रहे हो, ये बटन मिला, लेकिन मेरे राही का बटन नहीं मिला है। अब मुझे शौक है कि राही का बटन मिले, इसे खोल के आपको दिखाता हूं, और ये बहुत ही प्यारा है, है ना। इसे खोल के आपको दिखाता हूं, बहुत ही प्यारा है ये, बहुत ही यूनिक है ये। ये देखो, आप देख रहे हो, आप इतना बढ़िया ना, ram kumar mishra मिलियन, तो इसका मिला हुआ है, बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन राही का नहीं मिला हुआ है अभी तक, है ना। तो ये बहुत ही प्यारा है, इसको मैं बाहर नहीं लगाया हूँ अभी तो, लेकिन राही का नहीं मिला हुआ है, तो राही वाला भी मिल जाएगा आप लोग चाहेंगे तो, है ना, राही वाला मिल जाएगा आप लोग चाहेंगे तो। एक लाख होने पर एक बटन मिलती है, तो ये मिल जाएगी, है ना। तो थोड़ा सा कोशिश कर देना आप लोग, हो जाएगी। आगे बढ़ूं। हम्म Monika thank you so much. और आप आगे बढ़िए। <clears throat> अच्छा, आस्था पांडे। उसके बाद आप और आगे बढ़ेंगे तो आप आइए जयशंकर प्रसाद पर। किस पे आएंगे? जयशंकर प्रसाद पे। तो जयशंकर प्रसाद का मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी और बहुत अच्छी ट्रिक थी वो। जयशंकर प्रसाद, ये आना ही आना है, ये आना ही आना है। मैंने आपसे पहले कहा था कि सज्जन थे। हमारी माता जी कहती हैं पहले लड़कियों बहुत अच्छे रहते हैं और जब उनकी बड़ी मम्मी आ जाती हैं, बड़ी मम्मी आप लोग समझते ही नहीं, कहते पहले लड़कियों अपने माई बाप को बहुत सेवा करते हैं, बहुत अच्छे रहते हैं, और जब बड़ी मम्मी आ जाती है तो लड़कियों बड़ी मम्मी की सेवा करने लगते हैं। तो बड़ी मम्मी का मतलब आप समझते हैं सबसे पहले सज्जन थे, तो सज्जन थे, एकदम लड़का सज्जन ही रहता है, लेकिन संजोग से उसकी शादी हो जाती है, यानी कल्याणी से क्या हो जाता है, परिणय हो जाता है। और जब कल्याणी से परिणय हो जाता है तो फिर क्या होता है बताओ? फिर बाद में करुणा आ जाती है इनके अंदर, करुणालय, भाई साहब नाहक शादी किए, करुणालय, प्रायश्चित करते हैं, क्यों फंस गए, क्या करते हैं, प्रायश्चित करते हैं। तभी क्या होता है, अचानक इनको राज्य मिल जाता है। क्या मिल जाता है? राज्य मिल जाता है। और आप बताइए किसी को राज्य मिले यानी संपत्ति मिले तो उसकी साख बढ़ जाती है। क्या बढ़ जाती है? साख बढ़ जाती है, विशाख। और जैसे तुम्हारी साख बढ़ेगी वैसे तुम्हारे शत्रु भी बढ़ेंगे। अजात शत्रु क्या हो जाएगा? अजात शत्रु। शत्रु के नाश के लिए जन्मेजय का नागयज्ञ कराते हैं, जन्मेजय का नागयज्ञ, नागयज्ञ में कामना करते हैं, है ना, कामना करते हैं नागयज्ञ में। कामना के बाद क्या करते हैं? स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त का जन्म होता है। स्कंदगुप्त को एक घूंट पिलाते हैं, एक घूंट के बाद चंद्रगुप्त का जन्म होता है। चंद्रगुप्त ध्रुव स्वामी को पटा लेते हैं। उसके बाद क्या हो जाता है बताओ? खत्म कहानी। हाँ, बड़ी मम्मी आ जाती है। बड़ी मम्मी मतलब यस, है कि नहीं? किसकी किसकी बड़ी मम्मी आ चुकी है और कौन कौन खुद बड़ी मम्मी है, एक बार मैसेज करके बताइए किसकी किसकी बड़ी मम्मी आ चुकी है और कौन खुद बड़ी मम्मी है, है ना, एक बार जरा बताइए। गाली दिए तुम, अच्छा ठीक है। अब आप आगे बढ़िए। याद हुआ कि नहीं याद हुआ? अम्मा यार याद हो गया। देखो मैं तुमको ऐसे आंखें बंद करके बताता हूं। सज्जन, कल्याणी परिणय, करुणालय, प्रायश्चित, राजश्री, विशाख, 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 अजात शत्रु, जन्मेजय नागयज्ञ, कामना, स्कंदगुप्त, एक घूट, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामी। समय आप देखिए, समय देखेंगे आप 1910, 12 की करुणालय, 13 में प्रायश्चित, 15 में राज मिलता है, साग बढ़ती 6 साल में, शत्रु 1 साल में ही आ जाते हैं, यह कि 26 में, कामना 27 में, स्कंदगुप्त 28 में, एक घूट 30 में, चंद्रगुप्त 31 में, ध्रुव स्वामी 33 में। जब बड़ी मम्मी हो आप, अरे मैं कुछ नहीं हूं, मैं तो कुछ भी नहीं हूं। तो अच्छा होना चाहते हैं। अच्छा कौन कौन जल्दी से बड़ी मम्मी होना चाहते हैं ये भी बता दीजिए। निशा चौहान, <clears throat> तुम्हारे लिए वर्क खोजूं। अब आप आइए मोहन राकेश आधुनिकता बोध के। अच्छा मोहन राकेश की बात करता हूं तो मोहन राकेश का अलाप, मोहन राकेश का क्या करना है, अलाप। अलाप का मतलब आषाढ़ के एक दिन, लहरों के राजहंस आधे अधूरे और लहर वो आ, अलाप का क्या हुआ, लाप आ का मतलब आधे अधूरे, पैरों तले जमीन अधूरा है, पैरों तले जमीन है ना। अलाप मतलब आषाढ़ के एक दिन, लहरों के राजहंस आधे अधूरे, पैरों तले जमीन, पूछा जाएगा उन्नीस सौ अट्ठावन, तिरसठ और उनहत्तर। क्लियर ना? अगर मैं और आगे बढ़ूं, अगर मैं और आगे बढ़ूं और आपको ले चलूं भीष्म साहनी के अन्य नाटक, भीष्म साहनी के अन्य नाटक, <clears throat> भीष्म साहनी के अन्य नाटक, चले एक बार ग्रुप में शेयर कर दो, कहाँ गए सब लोग। चलिए हाँ <clears throat> तो अब देखो भीष्म साहनी का मैंने एक बात बताई थी, भीष्म साहनी, तो भीष्म के साथ एक घटना घटती है, घटना का नाम है हानूस, घटना का नाम है हानूस, और घटना क्या नाम है, हानूस। ये जो हानूस घटना घटती है इसके चक्कर में जो भीष्म हैं वो कहाँ खड़े हो जाते हैं, बाजार में, यानी कबीरा खड़ा बाजार में। कहाँ कबीरा खड़ा बाजार में। तो फिर क्या कहते हैं, भैया माधवी को मुआवजा दो, अगर नहीं दिए तो रंग दे बसंती चोला कर दूंगा आलमगीर, यानी हानूस है ना, हानूस एक घटना घटती है, हानूस कबीरा खड़ा बाजार में, माधवी मुआवजे और रंग दे बसंती चोला आलमगीर, छह नाटक इनका याद रखना। और लास्ट में देखो आलमगीर उन्नीस सौ निन्यानवे का है और रंग दे बसंती चोला अट्ठानवे। आगे देखो जगदीश चंद्र का, जगदीश चंद्र का जगदीश यानी जगत की ईश, ये नाम क्या है, जगदीश। जगदीश का मतलब होता है जगत के ईश यानी भगवान, भगवान होता है ना, तो भगवान कहाँ रहते, कोणार्क के मंदिर में शारदिया के साथ, वो पहला राजा है, रघुकुल रीति हैं, दशरथ नंदन यानी भगवान राम।
मोनिका बिल्कुल पास हो जाओगे, आप लोग लगे रहो। हाँ या ना? हाँ या ना? अगर मैं और आगे बढ़ूं, लक्ष्मी नारायण लाल की प्रमुख रचनाएं, तो लक्ष्मी नारायण लाल का देखो मैंने कैसे याद कराया था। लक्ष्मी नारायण लाल अंधा कुआं है, अंधा कुआं कौन रहता है? मादा कैक्टस रहती है, उसके साथ तीन आंखों वाली मछली है, उसमें पानी नहीं है, सूखा सरोवर है। सब लोग नाटक बहुरंगी खेलते हैं, नाटक तोता मैना रात रानी। हाँ या ना? लक्ष्मी नारायण लाल रात रानी खेलते हैं, तभी क्या हो जाता है, खेल खेल में रक्तमाल हो जाता है, है ना। सूर्यमुख फिर कलंकी। कलंक क्यों लगता है? क्योंकि मिस्टर अभिमन्यु को सब लोग कर्फ्यू में घेर के मार दिए थे। वह बेचारा दूसरे दरवाजे से भागना चाहता था, लेकिन अब्दुल्ला दीवाना की तरह उसे निपटा दिए। और फिर अर्जुन आते हैं, व्यक्तिगत प्रश्न पूछते हैं अपने गुरु से, जिसको कहते हैं यक्ष प्रश्न। क्या कहते हैं? यक्ष प्रश्न। यक्ष प्रश्न पूछते हैं, कहते हैं सत्य बताना मेरा बेटा कैसे मारा गया। सब लोगों का मोह भंग हो गया था। और फिर वहीं से राम की लड़ाई, बलराम की तीर्थ यात्रा, कजरी वन और बस खत्म। यानी लक्ष्मी नारायण के अंधा कुआं, मादा कैक्टस, तीन आंखों वाली मछली, सूखा सरोवर, नाटक बहुरंगी, नाटक तोता मैना, रात रानी, रक्तमाल। फिर क्या हो जाता है? अभिमन्यु की हत्या हो जाती, मतलब फिर चालू क्या होता है? कलंक। कलंक क्यों लगता है? कलंकी मिस्टर अभिमन्यु, है ना, कर्फ्यू, दूसरा दरवाजा, अब्दुल्ला दीवाना, यक्ष प्रश्न, एक सत्य हरिश्चंद्र, है ना। तो राम की लड़ाई, बलराम की तीर्थ यात्रा, कजरीवन। बताइए, हाँ है ना। क्लास चलती रहेगी, पता नहीं कब तक चलेगी, जब तक आप लोग पढ़ना चाहोगे। नींद आ रही क्या? किसको किसको नींद आ रही बताओ? क्लास बंद कर दिया जाए? क्लास बंद कर दिया जाए क्या? सुबह स्टार्ट करूं? सुबह स्टार्ट करूं क्लास को, है ना? ये क्लास सुबह साढ़े बारह बजे स्टार्ट करूं फिर साढ़े बारह। और आप आगे बढ़िए, थोड़ा सा इसको पढ़ लीजिए यार, मुझे लगता है पढ़ लेना चाहिए ना, पढ़ लेना चाहिए। आ जाओ पढ़ लेते हैं। सुरेंद्र वर्मा ने निम्नलिखित में क्या किए? द्रौपदी। सुरेंद्र वर्मा का नाटक है सुरेंद्र वर्मा, सुरेंद्र वर्मा का नाटक है द्रौपदी। क्या है द्रौपदी? तो जो द्रौपदी थी वो सेतुबंध थी, यानी कौरव और पांडवों के बीच सेतुबंध थी। नारियां सेतुबंध होती हैं, सेतुबंध थी, लेकिन जब उनका चीरहरण होता है तो वो नायक खलनायक विदूषक बन जाती हैं और कहती रे दुर्योधन तुझे सूर्य की अंतिम किरण से पहली किरण याद। द्रौपदी सेतुबंध, नायक खलनायक विदूषक, सूर्य की अंतिम किरण से पहली किरण तक। फिर उसके बाद क्या होता है भैया, और आगे बढ़िए, फिर कहती है अब चालू होगा आठवां सर्ग, और छोटे सैयद बड़े सैयद दुर्योधन और दुशासन कोई नहीं बचोगे। छोटे सैयद बड़े सैयद एक एक करके सबको मरवा दूंगी, एक दूनी एक, और शकुंतला की अंगूठी और कैदे हयात। यानी द्रौपदी क्या है जी? द्रौपदी और सेतुबंध, नायक खलनायक विदूषक, सूर्य की अंतिम किरण से पहली किरण तक। उसके बाद क्या होता है बताओ? सूर्य की अंतिम किरण से पहली किरण तक, छोटे सैयद बड़े सैयद, एक दूनी एक, सबको निपटा दूंगी ना, यही तो था आठवां सर्ग। छोटे सैयद बड़े सैयद, एक दूनी एक, शकुंतला की अंगूठी और क्या है कैदे हयात।
हाँ या ना? क्लास में नहीं हो क्या गोपी? गोपी हमको मैसेज कर रहे हैं, हैं? हम्म ठीक है, हाँ चलिए, याद हो गया। अब आप आइए प्रेमचंद पे। अब हम किस पे आते हैं? प्रेमचंद पे आते हैं। किस पे आते हैं? प्रेमचंद पे। जिसको ज्यादा नींद आ रही सो जाओ, मैं इसे पूरा करा देता हूं जिससे कल दिन में सुबह उठ के आप लोग कर सकें, है ना। जिनको नींद आ रही है सो सकते हैं, और जिससे क्या है कि सो जाइए, कोई बात नहीं, मैं पढ़ा लूंगा। जिनको जगना है जगिए, क्योंकि मैं ये चाहता हूं कि कल का दिन पूरा सेपरेट है जिसे आप इसे रिवीजन कर सकें, है ना, जिसे आप इसका रिवीजन कर सकें। अच्छा, अब आप आइए प्रेमचंद पे। तो प्रेमचंद सबसे पहले हिंदी रूपांतरण, असरारे मुआविद, आस लेके कहाँ जाते हो? देवस्थान, है ना, कि भर दे झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली, भर दे झोली मेरी या मोहम्मद, मतलब आस लेके देवस्थान। हम खुरमा व हम सबा प्रेम पाने के बाद, है ना, किसना किसना गमन कर लेते थे, गमन किसना पहले था। जलवा कब होता है? जब आपको वरदान मिलता है। बाजारे हुस्न, बाजार में हुस्न की क्या लेने जाते थे? सेवा लेने जाते थे, नृत्य देखते थे या उनसे शारीरिक संबंध बनाने जाते थे। गोसे आफियत, जान आफत पड़ती जब तुमको प्रेम हो जाता है। और चौगाने हस्ती, हस्ती तब दिखती जब आप रंगभूमि में आते हैं। तो आपको सारा याद करा दिया, याद करा दिया कि नहीं याद करा दिया? याद करा दिया ना, ठीक है, चलें। हम्म चलिए आगे बढ़ता हूं। उसके बाद देखो हिंदी उपन्यास, तो सबसे पहले देवस्थान है और प्रेमा है। देवस्थान कब का है? पांच का, प्रेमा सात का। अब मैंने इसे ऐसे याद किया था, सेवा करते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं? सेवा करते हैं। तो सेवा में इनको वरदान मिलता है, वरदान में प्रेम मिलता है, है ना। प्रेम के बाद रंगभूमि में चले जाते हैं, सेवा की ये वरदान मिला, वरदान में प्रेम मिल गया। प्रेम मिलने के बाद जान आफत पड़ जाती है। अगर आप बता दो हमको प्रेम हो गया, ब्याह करने चाहिए, देखो कितना बवाल होता है रंगभूमि में। प्रेम के बाद रंगभूमि में आदमी आ जाता है, मारपीट भी होती है, कायाकल्प हो जाती है, नीली पीली हो जाती है। कायाकल्प होने के बाद क्या होता है जी, है ना, बताइए, ये तो वो छूट गया। कायाकल्प के बाद आगे वाला कहाँ गया? निर्मला, है ना। फिर कायाकल्प होती, फिर निर्मला के लिए गमन कर लेते हैं, फिर कर्मभूमि, फिर गोदान, फिर मंगलसूत्र। मैंने ऐसे याद किया था, आंखें बंद करके तुमको बता देता हूँ। सबसे पहले जो ऊपर किसना उसना वाला प्रेम स्थान छोड़ दीजिए, सेवा सदन, सेवा करते हैं, सेवा में इनको प्रेम मिलता है।
है ना। प्रेमाश्रम, प्रेमाश्रम के बाद ये बेचारे रंगभूमि में चले जाते हैं, रंगभूमि में कायाकल्प हो जाती है। बताओ, कायाकल्प के बाद फिर क्या करते हैं, निर्मला, निर्मला के बाद गबन, गबन के बाद कर्मभूमि, कर्मभूमि के बाद आपका गोदान आ जाएगा। निर्मला गबन, कर्मभूमि, गोदान। मंगलसूत्र तो अधूरा है क्योंकि हमको चुम्मा ना दे रहा। कौन तुमको चुम्मा नहीं दे रहा? इतना जूता मारूंगा ना अभी अभी, है? बताओ भाई साहब, ये क्या बात है, हैं? ठोक दूंगा अभी, क्या समझे हो तुम, बड़ी मार मारूंगा। है, इतनी मेहनत से क्लास हो रही है, इनको पता नहीं कौन चुम्मा नहीं दे रहा है। बेटा पटक पटक के मारूंगा, बुलडोजर चला दूंगा खोपड़ी तुम्हारे, हमारी क्लास में ऐसी बात करो, भाग दुष्ट कहीं का है, गंदी गंदी बात कर रहा है जी हमारी क्लास में, पक उठा के फेंक दूंगा तुमको। विश्वम्भर नाथ, विश्वम्भर नाथ कौन है जी? अरे बाप रे बाप, विश्वम्भर नाथ का। अच्छा, विश्वम्भर का मतलब विश्व का भार, विश्वम्भर का मतलब विश्व का, यानी विश्व का भार उठाने वाला, विश्व का भार उठाने वाली माँ होती ना, यानी माँ भिखारी और संघर्ष, माँ भिखारी बनकर भी संघर्ष करके भी अपने बेटों का जीवन चला लेती, माँ भिखारी और संघर्ष। और मैं आगे बढ़ता हूं, और मैं आगे बढ़ता हूं। पांडे बेचन शर्मा उग्र के निम्नलिखित उपन्यासों के, उग्र, उग्र तो है ही उग्र, उग्र कैसे हैं? उग्र तो उग्र ही हैं। तो फिर क्या होता है, चंद हसीनों के खतूत, चंद हसीनों के खतूत, हसीनों के साथ खतूत कर लेते हैं। दिल्ली के दलाल, बुधुआ की बेटी, शराबी, सरकार तुम्हारी आंखों में चॉकलेट, जी जी जी, फागुन के दिन चार जुहू, ये भी पूछी जाएगी आपसे। चले भाई, और आप आगे बढ़िए। जयशंकर प्रसाद का तीनों पूछा जाता है, कंकाल, तितली, इरावती, उन्नीस सौ उनतीस, चौंतीस और छत्तीस। चतुरसेन शास्त्री का देखो, चतुर आदमी क्या करता है, वो परखना चाहता है। मैंने आपको एक गाना सुनाया था, वो गाना आपको वैसे भी बड़ा अच्छा लगता है कि मैं तेरे इश्क में मर ना जाऊं कहीं, तू मुझे आजमाने की कोशिश न कर, मैं तेरे इश्क में मर ना जाऊं कहीं, तू मुझे आजमाने की कोशिश न कर, मैं तेरे इश्क में। अब देखो, मैं आपको एक गाना सुनाया और उसी गाने से मैं आपको हम्म हाँ तो ये होता क्या है कि ये हृदय की परख, चतुर आदमी है, चतुर आदमी क्या चाहता है, परखना चाहता है, तो हृदय की परख करते हैं। हृदय की परखने में क्या करते हैं पता है क्या करते हैं? हृदय की परख में आप क्या करते हैं, हृदय की प्यास, हृदय की प्यास से पहले आप देखोगे 1924 में व्यभिचार, हृदय परखते परखते क्या कर लेते हैं, व्यभिचार कर लेते हैं, अपने हृदय की प्यास बुझाने लगते हैं, अमर अभिलाषा, यानी हृदय की परख में व्यभिचार कर लेते हैं। परखते परखते तो हमारे लिए क्या कर सकती हो, तन मन धन सब दे सकती हो नहीं, घटना कर देते हैं, कांड कर देते हैं। तो हृदय की परख, हृदय की परख में व्यभिचार कर लेते हैं, है ना, हृदय की प्यास बुझाते हैं, अपने अंदर की आग बुझाते हैं, अमर अभिलाषा। फिर वो बेचारी आत्मदाह करने की धमकी देती, आत्मदाह कर लूंगी मैं। फिर क्या होता है आगे, हम्म बताओ। और आगे इसमें था लेकिन कट गया है, है ना। तो वैशाली की नगर वधु एवं रक्षामा सोना और खून, चलो छोड़ दो। अरे भाई साहब, शुक्र मनाओ अर्चना त्रिपाठी नहीं है अभी। हमारी एक स्टूडेंट है अर्चना त्रिपाठी, अगर अर्चना होती तो तुमको बताती अभी। हाँ ठीक है, चलिए अब देखो जैनेन्द्र कुमार, जैनेन्द्र कुमार का देखो परखते हैं, किसके परखते हैं, सुनीता को परखते हैं, सुनीता को त्याग देते कल्याणी को, यानी परखते हैं सुनीता को फिर त्याग देते हैं, कल्याणी के साथ सुख के साथ बिताते हैं अपना जीवन, यानी परखते हैं सुनीता को, त्याग देते हैं कल्याणी को, फिर सुखदा के साथ विवर्त व्यतीत करते हैं अपना जीवन, है ना। फिर मुक्ति पाने के लिए अनंतर अनाम स्वामी के पास जाते हैं, वहां दशार्क में मिल जाते हैं, दशार्क में मिल जाते हैं, है ना। दशार्क में क्या कर जाते हैं, मिल जाते हैं। गंदी गंदी बातें करते बताओ तुम लोग हमारी क्लास में हैं, बताओ भाई साहब। अर्चना त्रिपाठी नहीं नहीं तुमको बताती है अभी। अब इलाचंद्र जोशी, अगर इलाचंद्र जोशी मनोविश्लेषणवादी हैं, अगर इनको याद करना तो कैसे याद करोगे? ये मनोविश्लेषणवादी हैं, ये क्या करते हैं पता है, घृणा हो जाती है इनको, घृणा, घृणा का नाम ही क्या है, लज्जा, है ना। तो इनको घृणा हो जाती है एक सन्यासी से। क्यों घृणा हो जाती है? क्योंकि सन्यासी इनको पर्दे की रानी बनाना चाहता था अपने, है ना, चुपके चुपके उसके साथ संबंध बनाए। तो प्रेम और छाया, उसे प्रेम दिखाकर छाया में लाना चाहता था, और ये निर्वासित हो जाती, वहां से भाग जाती हैं मुक्ति पथ के लिए। किसके लिए? मुक्ति के लिए। फिर सुबह के भूले, सुबह तक भटकती रहती हैं, फिर इनको एक जिप्सी मिलती है, उस पर जहाज के पंछी की तरह उड़ के बैठ लेती हैं। ऋतुचक्र भूत का भविष्य कवि की प्रेयसी। मैंने बढ़िया एकदम ट्रिक बता रहा हूं आपको। अब क्लास में कितनी गंदी गंदी बातें करें बताओ।
छी छी छी। अर्चना देखो कोई कुछ बोल रहा है उसको समझाओ तो मैं पढ़ाता हूं तब तक, तुम देखो। ये याद हुआ कि नहीं याद हुआ? पक्का याद हो गया ना? इलाचंद जोशी क्या है? घृणा, सन्यासी, पर्दे की रानी, प्रेत और छाया, निर्वासित, मुक्तिपथ, सुबह के भूले, जिप्सी, जहाज का पंछी, ऋतुचक्र, कवि की प्रेयसी। हाँ या ना, याद हो गया ना? अब आप आइए, आप उपन्यास शेखर एक जीवनी, भाग एक भाग दो चालीस, अपने अपने अजनबी उन्नीस सौ इकसठ और नदी के द्वीप, ये तीनों उपन्यास इनका पूछा जाएगा। शेखर एक जीवनी, अपने अपने अजनबी। डॉक्टर देवराज को मैंने आपको बताया था, डॉक्टर देवराज को कैसे याद करना है। डॉक्टर प्रशांत, अगर आपने पढ़ा होगा, अगर आपने एक अगर आपने एक वो पढ़ा होगा, पीडीएफ अभी सेंड कर देता हूँ, मीनू मीनू भाटी, अगर आपने पढ़ा होगा एक टॉपिक, और वो टॉपिक है आ, मैला आंचल। तो मैला आंचल में जो डॉक्टर प्रशांत थे उनको प्रेम हो जाता है कमली से, और पापा भी बन जाते बिना शादी के। तो उसी से लिंक करके मैंने इसे, अरे लिंक तो आप खोजो, इतनी जगह भेजो, बस करूं, उसी में लिंक करके क्या होता है, पथ की खोज। डॉक्टर देवराज है वो पथ की खोज करते हैं, और कोई भी पथ की खोज करेगा यानी कोई रिसर्च की खोज करेगा तो उसे बाहर भीतर जाना पड़ता है। बाहर भीतर मतलब यहाँ वहां, उसे तमाम रोड़े पत्थर मिलते हैं, और उस रोड़े पत्थर को अजय की डायरी में लिख लेता है, और तभी मुलाकात हो जाती मैं वे और आप से। और जब मैं वे और आप हो जाते, दोहरी आग की लपट, दोनों तरफ से आग लगती है प्रेम में, दोहरी आग की लपट, तब वहीं से दूसरा सूत्र चालू होता है, क्योंकि प्रेम के बाद बेबी पैदा हो जाता है, शादी हुई नहीं थी। तो यानी बताइए, पथ की खोज, बाहर भीतर, रोड़े पत्थर, अजय की डायरी, मैं वे और आप, दोहरी दोहरी आग और दूसरा सत्य, दोहरी आग की लपट। बस करूं क्या? और आप आगे बढ़िए। भगवती चरण वर्मा, भगवती चरण वर्मा पे आप देखेंगे तो पतन हो जाता है। भगवती चरण वर्मा अपना, हाँ, भगवती चरण वर्मा का क्या हो जाता है, भगवती चरण वर्मा अगर आप देखोगे तो ये अपनी कहानी बताते हैं, फ्लैशबैक, पतन हो जाता है। क्या हो जाता है? पतन। तो पतन क्यों होता है? क्योंकि चित्रलेखा के साथ प्रेम कर बैठे थे। तीन वर्ष जब तक बीए कर रहे थे उन्हीं के साथ घूम रहे थे, समोसा खा रहे हैं, पार्क में बैठ रहे हैं, झाड़ी में बैठ रहे हैं अपना, है कि नहीं? बहुत टेढ़े मेढ़े रास्ते देखे इन्होंने उस तीन साल में। फिर अपना आखिरी दांव चलते हैं जब शादी की बात आती है तो कुछ नहीं इनके हाथ आता, अपने खिलौने आते हैं, तब इनको भूले बिसरे चित्र याद आने लगते हैं। यानी पतन, चित्रलेखा, तीन वर्ष, टेढ़े मेढ़े रास्ते, आखिरी दांव, अपने खिलौने, भूले बिसरे चित्र। और भूले बिसरे चित्र जब याद आते हैं तो कहते हैं वह फिर नहीं आई। क्यों नहीं आई? उसके अंदर सामर्थ्य नहीं था, उसके पांव थके थे। फिर कहते हैं सीधी सच्ची बातें, सीधी सच्ची बातें में समय नचावत राम गोसाई और प्रश्न और मरीचिका। आंखें बंद करके अगर याद करना हो तो ऐसे मैं बता सकता हूं, पतन, चित्रलेखा, तीन वर्ष, टेढ़े मेढ़े रास्ते, आखिरी दांव, अपने खिलौने, है ना, आखिरी दांव अपने खिलौने, और उसके बाद फिर भैया वह फिर नहीं आई, सामर्थ्य और सीमा, और थके पांव हो गया, सामर्थ्य और सीमा, सबई नचावत राम गोसाई, प्रश्न और मरीचिका, हुआ कि नहीं? हाँ बस कर दूं अब, और आप आगे बढ़िए। उसके बाद चतुरसेन शास्त्री का वही आगे वाला आगे जो वहां छूटा था ना, देखो वैशालिक नगर बधु रक्त की प्यास आलमगीर वयम रक्षामा सोमनाथ, वही जो वहां आया था ना कि क्या होता है हृदय की परख, फिर व्यभिचार, हृदय की प्यास, अमर अभिलाषा, वही था ना। तो उसी का आगे ये है वैशालिक नगर वधु रक्त की प्यास आलमगीर वयम रक्षामा सोमनाथ, गोली सोना और खून, याद कर लेना इसे। और रांगे राघव का यह है पूछा जाता है, मुर्दों का टीला, प्रतिदान, चीवर, अंधेरे जुगनू, पक्षी और आकाश, राह न रुकी, इसमें चीवर सबसे ज्यादा पूछा जाता है। अमृतलाल नागर का, तो अमृतलाल नागर, अमृत किसको, अमृतलाल नागर यानी अमृत है ना, अमृतलाल नागर। अब कल, अच्छा चलो कल सुबह पढ़ाऊंगा, चलो कल सुबह पढ़ाऊंगा है ना। तो सुबह मैं मिलता हूं आप सभी से, सुबह की क्लास में ग्रुप में शेयर कर देता हूं, सुबह की क्लास में ग्रुप में शेयर कर देता हूं। और कल आपको एक तो साढ़े बारह बजे, कल आपको बहुत सारी चीजें पढ़ाऊंगा मैं, ध्यान से समझिए क्या क्या। एक तो आपको मैं पढ़ाऊंगा यूनिट सात, यूनिट सात के प्रश्न कराऊंगा और यूनिट दस के प्रश्न कराऊंगा। ये सात और दस के क्वेश्चन होंगे, प्लस यूनिट दो वाला जो बचा है इसकी क्लासेस। तो एक तो मैं सुबह छह बजे क्लास रख देता हूँ, छह बजे आपको उठ जाना मेरे साथ, छह बजे आपको मेरे साथ उठ जाना। उठ जाओगे आप? बताइए, आप उठ जाएंगे छह बजे या नहीं उठ पाएंगे? बताइए, छह बजे उठ जाएंगे? छह बजे उठ जाएंगे ना। पहली बात तो क्लास शेयर कर देना, दूसरी बात एक काम करता हूँ, छह बजे क्लास रख देता हूँ, छह बजे उठना है कि नहीं उठना है, स्पेशल क्लास रख देता हूँ टेस्ट वाली, एक पी वाई क्यू कर लेंगे। ऐसा करता हूँ मैं अभी शेड्यूल लगाते तो छह बजे का है ना, तो छह बजे से आठ बजे तक हम लोग पी वाई क्यू कर लेंगे एप्लीकेशन पर, पी वाई क्यू कर लेते हैं अकेडमी के ऐप पर, है ना, एप्लीकेशन पर। और इसके बाद हम लोग दस बजे से क्लास करेंगे, दस बजे से नहीं, साढ़े दस बजे से। ऐसा करते हैं छह से आठ नहीं, छह से नौ कर लेते हैं ना, छह से नौ कर लेते हैं। चलो छह से नौ हम लोग पी वाई क्यू कर लेते हैं, छह से नौ पी वाई क्यू कर लेते हैं सुबह सुबह। और उसके बाद फिर साढ़े दस बजे से बारह बजे तक प्लस में, साढ़े दस से बारह प्लस में, प्लस का मतलब जिनका एडमिशन है, ये क्लासेस फ्री हैं। तो एक काम करते हैं, छह से नौ स्पेशल पी वाई क्यू कर लेते हैं ना, बहुत जरूरी है। छह से नौ पी वाई क्यू कर लेते हैं, साढ़े दस से बारह, फिर साढ़े बारह बजे से लेके ये क्लास चलेगी कल कितने बजे तक, चार बजे तक। कितने बजे तक? चार बजे तक। तो साढ़े बारह से चार का मतलब ये है साढ़े बारह एक दो, दो बजे तक ये जो टॉपिक बचा है, और दो से चार सौ प्रश्न और कर लेंगे, यानी डेढ़ घंटे में जो इसमें बचा है वो खत्म कर लेंगे, और दो घंटे में हम लोग उसे कंप्लीट कर लेंगे। किसे? यूनिट सात, यूनिट दस और यूनिट दो के मिक्स प्रश्न। ये इतना बचा हुआ है ना, क्योंकि शेड्यूल में साढ़े बारह कल क्या है, है ना। पीडीएफ अभी सेंड कर देता हूँ, सुबह लग, लगा दूं क्लास ना, उपन्यास खत्म कर लो, हाँ उपन्यास खत्म कर लो, ये भी बात सही है, उपन्यास खत्म कर देता हूँ, उपन्यास के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट खत्म कर देता हूँ। ये ये सही बोले रजनी, सही बोल रहे हो आप, उपन्यास खत्म कर लेता हूँ। तो उपन्यास में अगर आप देखोगे, उपन्यास में देखोगे आप तो ये अमृतलाल नागर के प्रसिद्ध उपन्यास। तो अमृतलाल नागर को क्या किया गया भैया कि महाकाल को यानी भगवान शंकर को बांके लाल बनाकर बूंद और समुद्र यानी समुद्र से निकले बूंद को विष को पिला दिया गया, उनको शतरंज का मोहरा बनाया गया। आखिर वो भी किसी सुहाग के नुपुर थे, अमृत बताकर विष पिला दिया गया, है ना। लोग घूंघट वाला मुखड़ा बना के अपना उनके साथ छल किए। एकदा नेमिसा रड़े मानस खंस नाचो बहुत गोपाल खंजन बिखरे तिनके अग्निगर्भा करवट और पीढ़ियां। ये क्रम भी पूछा जाएगा और ये भी पूछा जाएगा। छह से आठ ठीक है, चलो, या सात बजे से, है ना। चलिए और आप आगे बढ़िए। देखो मैं पढ़ा दूंगा, मेरी हैबिट पड़ गई है, मुझसे तो पूरी रात पढ़ लोगे, मैं पूरी रात पढ़ा दूंगा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब मैं तीन चार घंटे पढ़ा लेता हूँ ना, मेरा जो शरीर है ना वो शून्य हो जाता है, फिर मैं पढ़ाता ही रहता हूँ, पढ़ाता ही रहता हूँ, है ना। तो बस एक काम याद रखना, एक बात याद रखना, मैंने नेट जेआरएफ वाले विद्यार्थियों के लिए बहुत कुछ किया है, लेकिन बीते दिनों में मैंने कुछ चीज़ें भी देखी हैं, मतलब लोगों को बदलते हुए देखा है, है ना। तो बदलिए मत आप, बदलना नहीं चाहिए, है ना। तो बस मैं आपको एक चीज़ याद रखता हूँ कि जो आपके लिए किया है आप उसके प्रति कृतज्ञ रहिए, है ना। कोई अगर आपको बहुत आगे लोग मिल जाते हैं, है ना, पीछे को कभी भूलना नहीं चाहिए, है ना। मैंने बहुत लोगों को बदलते देखा है, जिन लोग, जो लोग मुझसे जुड़े रहे, जो मुझसे सीखे, जो मुझसे सीख कर एक योद्धा बने। आप और आगे बढ़िए, मुझे अच्छा लगेगा, लेकिन आपको कभी उनका वो नहीं करना चाहिए, उनको नहीं भूलना चाहिए जिस जिस सीढ़ी से आप चढ़े हैं, क्योंकि प्रारंभिक सीढ़ी जो होती है जो आपको वहां तक पहुंचाया हुआ है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मैंने अपने कई विद्यार्थियों को देखा जिनको बदलते देखा, और बदलने के लिए कोई कोई लॉजिक नहीं, बदलने का कोई लॉजिक होता है, बिना बिना लॉजिक ही बदल गए। बिना लॉजिक का मतलब ये होता है ना, आप बात समझ रहे कि नहीं, मतलब छोड़ो जाने दो, बस ये है कि मतलब कृतज्ञता आपके अंदर होनी चाहिए। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी पूछा जाता है बाणभट्ट की आत्मकथा। अगर कोई आत्मकथा लिखता है तो उसको लेख लिखना पड़ता है, उसे नया बनाता है, फिर अनामदास का पोथा। उसे याद रखना कि मैं इतना कर्तव्यशील आदमी हूं कि कल भी किया था, आज भी करूंगा और कल भी करूंगा। जरूरत आपको मेरी पड़ेगी, इस बात को याद रखना। किसी न किसी मोड़ पे मैं आपको फायदा ही पहुंचाऊंगा, घाटा कभी नहीं पहुंचाऊंगा। मैं कभी घाटा नहीं पहुंचाऊंगा, मैं कभी घाटा नहीं, मैं फायदा ही पहुंचाऊंगा। मेरा अपना एक स्टैंडर्ड है, अपना एक नाम है, मार्केट में वैल्यू है। मेरे साथ जुड़े रहोगे, मुझसे फायदा, मैं आपसे कुछ नहीं लूंगा, आप मुझे क्या देंगे? आप मेरे विद्यार्थी हैं, आपके प्रेम से मुझे बहुत कुछ मिला है, है ना। ram mishra का नाम ही काफी है, है ना, एक पहचान है हमारी। मैं आपको दूंगा, आपसे लूंगा नहीं कभी। लेकिन तुम छोटी सी चीज के लिए जब बदल जाते हो ना, तो मन में तकलीफ होती है। मैंने बहुत लोग, और मैं क्या करता हूँ, एक प्रतिकार करता हूँ, मैं उनका नंबर डिलीट कर देता हूँ, बस उनसे मैं कांटेक्ट नहीं करना चाहता।
बस इतना ही करता हूँ बागवान की तरफ, मैं उन्हें इग्नोर कर देता हूँ। हम्म तो ये आपका हो गया ना बाण की प्रतीकात्मकता छियालीस तिरसठ तिहत्तर। मैं बस यही करता हूँ, मैं कुछ बोलता नहीं क्योंकि बच्चे तो हमारे ही हो ना तुम लोग। हाँ, और आप आगे बढ़िए। फणीश्वरनाथ रेणु का मैला, फणीश्वरनाथ रेणु को देखोगे तो मैला आंचल, मैला आंचल, तो जो मैला आंचल है ना, हम्म जो मैला आंचल है, जो मैला आंचल है, मैला आंचल, तो मैला आंचल में आप देखोगे तो मैला आंचल, मैला आंचल में परती परिकथा है, मतलब बहुत कथाएं एक साथ चल रही हैं, दो सौ छप्पन तो पात्र हैं, दीर्घ तपा बहुत दूर तक घटना जाती है, जुलूस भी निकलता है, जुलूस चौराहे पर निकलता है, पलटू बाबू रोड पर। राम रतन राय कहते हैं आग देखी है धुआं देखा है, आग देखी है धुआं देखा है दोस्तों हमने जहां देखा है, आग देखी है धुआं देखा है दोस्तों हमने जहां देखा है, पासा पलटे तो पलट जाते हैं लोग, पासा पलटे तो पलट जाते हैं लोग, कौन कब कहां देखा है। तो चीजें वही होती ना। हाँ, श्रीलाल शुक्ल, श्रीलाल शुक्ल का देखो सूनी घाटी का सूरज भी इंपॉर्टेंट है, अज्ञातवास है, राग दरबारी, सीमाएं टूटती हैं, मकान, पहला पड़ाव, विश्रामपुर का संत, ये क्रम भी पूछा जाएगा। मैं जितना आपको बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत। राही मासूम रजा को मैंने खुद से बताया था, राही मतलब मैं खुद, जब मैं गांव जाता हूँ तो टोपी लगा लेता हूँ, क्या लगा लेता हूँ, टोपी लगा लेता हूँ, है ना। टोपी लगा के आपको दिखा देता हूँ, नहीं तो आप कहोगे सर झूठ मूठ का बोल रहे हैं, टोपी लगा देता हूँ, यही टोपी होगी कहीं। ये सब क्रियाएं ऐसा करता हूँ जिससे तुमको याद रहे, अट्रैक्शन बढ़ता है। आपने टीचिंग वगैरह में पढ़ा होगा। टोपी यहाँ नहीं है, टोपी मैं लगा नहीं सकता क्योंकि टोपी यहाँ नहीं है। तो अब आप देखिए, जब मैं आदमी गाँव हो जाता है तो हीरो बन के जाता है, टोपी वोपी लगा के, चश्मा वश्मा लगा के। मैंने इसको खुद से याद करा दिया था आपको, मैंने इसको खुद से याद करा दिया था। मुझे एक एक लोगों का नाम पता है, कितने लोग जो मेरे करीबी थे जो अभी अपना रूप रंग दिखा रहे हैं। देखो रूप रंग का मतलब ये होता है ना कि जैसे जैसे देखो गांव में होता है, पार्टी होती है, देखो दो तरीके के लोग होते हैं, दो तरीके के मतलब जैसे होते हैं वो भैया ना काहोस दोस्ती ना काहोस प्रीत, सबके साथ रहे। कुछ लोग होते हैं जैसे अगर ये चुनाव जीत रहे हैं, मान लीजिए समय इनसे इनका फायदा है तो उनसे सटे रहेंगे, फिर इधर सटे रहेंगे, फिर उधर सटे रहेंगे। ऐसे लोगों से मुझे सख्त नफरत।
आपका जहां काम है आप काम करिए, है कि नहीं, काम जहां है वहां करिए, लेकिन ये अच्छी नहीं लगती। कभी जरूरत थी तो उनसे सटे हो, जब जरूरत है उनसे सटे रहोगे, ऐसा नहीं चाहिए। ये चीजें नहीं अच्छी लगती थोड़ी सी, बाकी ठीक है, अपना अपना मन है। तो राही मासूम रजा का उपन्यास देखोगे, आधा गांव, मैं जब जाता हूं तो सबसे पहले शुरू में आधा गांव, मैं सबसे पहले आधा गांव घूमता हूं, तो आधा गांव, आधा गांव घूमता हूं टोपी लगाकर, आधा गांव टोपी शुक्ला, हिम्मत बहादुर जौनपुरी, हिम्मत के यहाँ जाता हूँ, कहता हूँ यार तुम्हारे यहाँ आते आते ओस पड़ने लगी, यानी शाम हो गई। तो कहते हैं का यार तुम्हारा दिल एक सादा कागज क्या भीग जाएगा उससे, हैं दिल सादा कागज क्या सीन हो जाएगा, सीन मतलब गीला हो जाएगा, है ना। कटरा भी आरजू, ये क्रम याद रखना, समय भी याद रखना। और उसके बाद आप देखोगे प्रमुख उपन्यास किसका, आ, इनका है यशपाल का है, किसका है, यशपाल का। तो यशपाल का भी उपन्यास आपसे पूछा जाता है, यशपाल का आपसे पूछा जाता है, यशपाल का पूछा जाता है। तो यशपाल में देखोगे आप दादा कामरेड, कौन है, दादा कामरेड। तो दादा कामरेड, दादा कामरेड के पास जाते हैं, वहां दादा कहते हैं यार तुम देशद्रोही हो। तब दिव्या के पास आते हैं, पार्टी बना लेते हैं, पार्टी कामरेड। पार्टी बनाने पर इनको मनुष्य के रूप दिखने लगते हैं, यानी सब अपना अपना हित चाहने लगते हैं। तब अमिता के पास जाते हैं, अमिता ने इनसे झूठा सच बोल दिया, है ना, तो ये उसको बारह घंटे खड़े करते रखते हैं, कहते हैं जाओ तुमको अप्सरा का श्राप मिलेगा। तो फिर सोचते हैं बेचारे क्यों फंसे तेरी मेरी उसकी बात, क्यों फंसे तेरी मेरी उसकी बात। यानी अगर नहीं याद हुआ तो इसको लिख लीजिए। सबसे पहले क्या है, दादा कामरेड, दादा कामरेड के पास देशद्रोही, देशद्रोही के बाद पार्टी कामरेड, पार्टी काम दिव्या, दिव्या के पास जाते हैं, फिर क्या बनाते हैं, पार्टी कामरेड। पार्टी बनाने के बाद मनुष्य के रूप, मनुष्य के रूप के बाद बताओ झूठा सच, झूठा सच कौन, अमिता। उसके बाद क्या है, बारह घंटे, अप्सरा का साप, फिर क्यों फंसे तेरी मेरी उसकी बात। हम्म तो आग देखी है धुआं देखा है दोस्तों, हमने जहां देखा है। पासा पलटे तो पलट जाते हैं लोग, कौन कब कहाँ देखा है। आय हाय, भीष्म साहनी पा जाओ, ये उपन्यास खत्म कर लो, भीष्म साहनी। तो भीष्म साहनी क्या है, भीष्म साहनी आप देखोगे तो झरोखा, और आप सभी लोग जानते हैं, गाना सुने होंगे, अखियों के झरोखे से तुझे देखा जो सांवरे, दूर नजर आए बड़ी दूर न... ऐसे था ना। तो यानी झरोखा, झरोखे से कड़ियां मिला रहे थे, और झरोखे झरोखे से कड़ियां किसी ने देख लिया, तमाशा हो गया। किसके साथ तमाशा हुआ, बसंती के साथ हुआ। फिर क्या होता है, मैया दास की माड़ी जाती हैं, वहां कुंतो नीलिमा नीलो नीलोफर के साथ जय हिंद की सेना बनाती है, खत्म। अब आप आइए बदी उज्जमा, एक चूहे की मौत, छाकों की वापसी, छठा तंत्र, सभा पर बहुत इंपॉर्टेंट है। गाना आता था ना, अखियों के झरोखे से तुझे, देखा जो सांवरे। धर्मवीर भारती के उपन्यास देखो, गुनाहों का देवता, सूरज का सातवां घोड़ा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे पढ़ लीजिए आप। इसके बाद कृष्णा सोबती पाएंगे, मित्रों मरजानी, सूरजमुखी अंधेरे के, जिंदगी नामा, दिलोदानी, समय सरगम। बहुत अच्छे तरीके से याद कराया था, बहुत अच्छे तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से याद कराया था कृष्णा, यानी कृष्णा के बिना क्या बताओ, कृष्णा के लिए मित्रों मर जाने, यानी कृष्णा के लिए उनके मित्र यानी गोपियां जान देने को तैयार रहती हैं। सूरजमुखी के अंधेरे में भी छुप छुप कर मिलती हैं, कहती हमने तुमको जिंदगी दे दी, हमने आपको दिल दे दिया, और हर समय मैं तुम्हारे ही सरगम में डूबी रहती हूँ। हाँ या ना? यानी मित्रों मरजानी, सूरजमुखी अंधेरे के, जिंदगी नामा, दिलो दानिश और समय सरगम। तो बस मैं यही चाहता हूं आप लोग खूब मेहनत करें, मेहनत ही है जो आपको आगे ले जाती है, है ना, मेहनत ही आपको आगे ले जाएगी। सोचो थोड़ी देर में आप सिलेक्ट हो जाएंगे। और इस बार मैं इतना बेहतरीन बैच स्टार्ट कर रहा हूँ ना, मैं पूरी जान लगा दूंगा, या तो मर जाऊंगा या तो एकदम इस बार पूरा वो कर दूंगा। पढ़ाता मैं हर बार हूँ, लेकिन कुछ जिम्मेदारियां, कुछ इधर व्यस्तता बढ़ गई थी, लेकिन इस बार मैं पूरे फुल मूड में हूँ। इस बार मैं आपको चार तरीके से पढ़ाऊंगा, दो क्लासेज आपकी प्लस की रहेंगी, दो आपकी प्रैक्टिस की, चार क्लासेज। जून वाले एग्जाम में फिर हर बार तांडव करता हूं, इस बार भी तांडव करूंगा आपके एग्जाम में। सर्वाधिक रिजल्ट का एग्जाम हर बार टूटना चाहिए और इस बार भी टूटेगा, खूब बढ़िया पार्टी करेंगे, है ना। हाँ बस आप लोग मेहनत करना। और इस बार ना ये नया बैच आपका आ रहा है, पता है कब आ रहा है? ये छह मार्च से आ रहा है, तो आप जिनको आगे जुड़ना होगा जुड़ जाना। नंबर मेरा लिख लो, नंबर मत भूलना, है ना, नंबर मत भूलना, seven nine eight two eight triple six four zero, ठीक है। चलिए देखो आपको एक बात और बता रहा हूं, एक दो चार क्लास देना ना, कोई भी खूब बढ़िया तैयार करके आए करके दे दे, जिसको बहुत क्लास देनी हो ना मेरी तरह, उससे पूछो तब पता चलेगा। मैं इतना क्लास दे देता हूं, उतना मैटर बनाना ही लोगों के बस की बात नहीं है। समझ गए कि नहीं समझ गए, है ना। दो चार छह फ्री क्लास दे के आदमी ये दिखा देता है कि मैं बहुत बढ़िया पढ़ा रहा हूँ, पूरे मैटर पे काम करके बताओ, पूरे मैटर, तो उतना मेहनत कराना वो बहुत मुश्किल हो जाता है, फिर वो कोई नहीं करेगा, फिर वो मैं ही करूंगा, याद रखना। दो चार हजार में आपको कोई क्या दे सकता है, कोर्स दे देगा, जो आपको क्लास दे देगा, वीडियो देखते रहो, तुम्हारा मन करेगा देखोगे, नहीं मन करेगा नहीं देखोगे। लाइव पढ़ाता हूँ सारी क्लासेस, चार चार क्लासेस दूंगा, तो पैसा मत बचाना, आप लोग मेरे साथ जुड़े रहना, नहीं पैसा है स्पेशल जुड़े रहो। मन्नू भंडारी आपका बंटी महाबोध थोड़ा सा ही और बचा है, I think ये देखता हूँ कितना बचा हुआ है, खत्म होने वाला है। अच्छा और टॉपिक यार, ये तो बहुत टॉपिक है, चलो इसे खत्म कर लेता हूं बस। मृदुला गर्ग, मृदुला गर्ग उसके हिस्से की धूप, वंशज चितकोबरा, अनित मैं और मैं कठगुला, पूछा जाता है ये, है ना, कई बार पूछा जाता है। नासिरा शर्मा का सात नदियां एक समंदर, मतलब नासिरा समझ लो बाहर से आई थी और इनकी शादी यहाँ हुई थी, सात नदी समंदर पार करके शालमली, ठीकरे की मगनी अपनी मगनी करने, लोग इनको जिंदा मुहावरे कहते थे, है ना। अक्षय वट कुइया जान जीरो रोड, है ना। नासिरा शर्मा का लेख मैंने पढ़ा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं कहानी, कहानी पढ़ते हैं कल। चले भाई। हम्म, अरे मर जाना मतलब मेहनत करना जी, मरना मतलब मेहनत करना, है ना। हाँ, करो या मरो, मर जाना मतलब मेहनत करना जी, मर जाना मतलब मेहनत करना। अरे वो वाला नहीं जी, पक्षी। Thank you so much. Class कैसी लगी जरूर बताना, क्लास कैसी लगी जरूर बताना। और जाते जाते वक्त आने पर बता देंगे तुझे ओ आसमां, हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है। एक पंक्तियां, वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुलित यशक्रेता कौन हुआ, नवधर्म प्रणेता कौन हुआ, जिसने न कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर काम किया। जब विघ्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं, तन को मरोड़ते हैं पल पल, मन को झकोरते हैं पल पल, सतपथ की ओर लगा कर ही जाते हैं हमें जगा कर ही। कंकड़ियां जिनकी सेज सुगर छाया देता, केवल अंबर विपदाएं दूध पिलाती हैं, लोरी आंधियां सुनाती हैं, जो लाक्षा गृह में तपते हैं वो ही सुरमा निकलते हैं, जो लाक्षागृह में जलते हैं वो ही सुरमा निकलते हैं। है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके आदमी के मग में, खम ठोक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पांव उखड़, मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो, पत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वा पाता है। Thank you so much. Comment करना, सुबह की क्लास <coughs> सात बजे लगा देता हूँ, सात बजे अभी क्लास शेयर करता हूँ, ये पीडीएफ भी शेयर कर देता हूँ, क्लास भी सात बजे से, सात एम से सात बजे क्लास लगा के भेजता हूँ ग्रुप में, तब सोऊंगा मैं, ठीक है। सभी लोग कमेंट करके बताना, सभी लोग कमेंट करके बताना क्लास कैसी लगी। शुक्रिया सभी का, थैंक यू सो मच। अपना अपना ख्याल रखें, मस्त रहें, खुश रहें।